जैसा कि आप सभी लोगों की मांग थी कि अब हमें नई लूसेंट को कवर करना चाहिए, जो लेटेस्ट न्यू आपकी लूसेंट मार्केट में आई हुई है उसके बारे में हमें बात करनी चाहिए, और आपकी मांग को ठुकराया कैसे जा सकता था। तो हम लोग नई लूसेंट लेकर आप लोगों के लिए आए हुए हैं और इसमें आप देखिए एक बड़ा हिस्सा हम लोग कवर भी कर चुके हैं। और मुझे लगता है कि अब बताने की भी ज़रूरत नहीं बची है कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, आप फिर चाहे स्टेट लेवल यानी कि राज्य में जो आपके गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, सरकारी नौकरी की जो तैयारी होती है, या आप सेंट्रल यानी कि केंद्र सरकार के जो अंडर में आप देखते हैं गवर्नमेंट तैयारी के लिए आप लोग करते हैं, एग्जाम फॉर्म डालते हैं, तो उनके किसी भी पेपर को आप लोग उठा के देख लीजिए, gk जीएस आपका पूछा जाता है और अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस आते हैं। और मैं इसीलिए हर बार आपसे बोलता भी हूँ कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, उनका मूल्यांकन कीजिए और आप उसमें आप देखिए किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर स्कोर कर पाएंगे। और अभी तक आप देखिए लूसेंट में हम लोगों ने आपका भारत का इतिहास भी कवर कर चुके हैं, विश्व का इतिहास भी कवर कर चुके हैं, भूगोल भी कवर कर चुके हैं, भारत का भूगोल भी कवर कर चुके हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था भी कवर कर चुके हैं, भारतीय संविधान को भी देख चुके हैं। और आज हम लोग बात करेंगे जो आपका भौतिक विज्ञान है, physics. और आप सभी जानते हैं कि physics से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं। और मैंने तो यहां तक देखा है कि SSC Bank Railway वालों को छोड़िए, ये लोग तो लूसेंट के लिए पढ़ते ही हैं। दरोगा हो गया, एसआई हो गया, पुलिस हो गया, शिक्षक भर्ती हो गया, या फिर आप लोग पोस्ट ऑफिस का देखते होंगे, पटवारी का देखते होंगे। जब आप लोग स्टेट PCS देने जाते हैं प्रीलिम्स और आपके पास कम टाइम बचता है, चाहे सिविल सर्विस का प्रीलिम्स देख लीजिए, उस समय रिवीजन के पॉइंट व्यू से लूसेंट को पढ़ा जाता है, कई लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो भौतिक विज्ञान में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे, और याद रखिए लूसेंट के लिए इन सभी क्लासें आपको एक ही जगह मिल जाएंगी, जो आपका lucentbook रिव्यू के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसी में रहेंगी सब, ठीक है। इसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आपका मात्रक देखेंगे, गति देखेंगे, कार्य ऊर्जा शक्ति को भी देखेंगे, गुरुत्वाकर्षण को देखेंगे, दाब देखेंगे, प्लवन देखेंगे, पृष्ठ तनाव देखेंगे, श्यानता देखेंगे, प्रत्यास्थता देखेंगे, सरल आवर्त गति देखेंगे, तरंग देखेंगे, ध्वनि तरंग, ऊष्मा, प्रकाश, स्थिर विद्युत, विद्युत धारा, चुंबकत्व, परमाणु भौतिकी, रेडियो सक्रियता, नाभिकीय विखंडन और संलयन, ब्रह्मांड, और फिर विविध में आप वैज्ञानिक उपकरण जो हैं, भौतिक संबंधित महत्वपूर्ण जो खोजें हुई, मात्रकों का एक पद्धति से दूसरी पद्धति में परिवर्तन, मापतौल के विभिन्न मात्रक, विभिन्न यंत्रों और उनके उपकरणों की जो खोज करता रहे हैं उन पर भी बात कर लेंगे, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आपके आते हैं। क्या आते हैं? आते हैं। और आप लोग बताया करिएगा कि आप लोग किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और कभी आप लोगों ने पेपर दिया है, आप लोग नीचे बताइए आप लोग, यही आज आपसे सवाल है। अब बात करते हैं हम लोग भौतिक विज्ञान। तो भौतिकी प्राकृतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें द्रव, मैटर और ऊर्जा, एनर्जी और उसकी परस्पर क्रियाओं का अध्ययन होता है। और भौतिकी भौतिकी प्राकृतिक जगत का मूल विज्ञान है, क्योंकि विज्ञान की अन्य शाखाओं का विकास भौतिकी के ज्ञान पर बहुत हद तक निर्भर करता है। मात्रक की अगर हम लोग बात करें तो देखिए, किसी राशि के मापन के निर्देश मानक को मात्रक कहते हैं। क्या कहते हैं? मात्रक कहते हैं। मात्रक दो तरह के होते हैं, एक तो मूल मात्रक, एक व्युत्पन्न मात्रक। एसआई पद्धति में मूल मात्रक की संख्या सात है और जो आप नीचे देख रहे होंगे, इसमें लंबाई का अगर आप लोग भौतिक राशि यहाँ हो गई, ये एसआई के मात्रक हो गए और संकेत हो गए। लंबाई की देखें तो मीटर हो गया और एम से इसे आप लोग संकेत देते हैं, संकेत इसका एम है। द्रव्यमान का किलोग्राम है, केजी में इसका संकेत है। समय का सेकंड है, आप लोग एस से इसे व्यक्त करते हैं संकेत। ताप इसका केल्विन है, के इसका संकेत है। विद्युत धारा एम्पियर, ए इसका संकेत है। ज्योति तीव्रता कैंडेला इसका क्या है मात्रक, एसआई मात्रक, सी डी कैंड इसका क्या है संकेत है। पदार्थों का परिमाण मोल और एम ओ एल इसका संकेत है। एसआई के संपूरक मूल मात्रक हैं समतल कोण, रेडियम इसका एसआई के मूल मात्रक हो गए और रेड इसका क्या हो गया संकेत। घन कोण स्टेरेडियम और एसआर इसका संकेत। एसआई के कुछ मात, पुराने मात्राओं के, के नए नाम और संकेत हैं। ताप हो गया जिसके डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री का पुराना नाम डिग्री सेल्सियस, डिग्री नया एक तरह से। आवृत्ति कंपन प्रति सेकंड, सी एफ एस पुराना है, ए हर्ट्ज, एच जेड नया, ठीक है। ज्योति ज्योति तीव्रता कैंडल शक्ति, सी पी पुराना है और कैंडला सी डी नया है, ठीक है। वे सभी मात्रक जो मूल मात्रकों की सहायता सहायता से व्यक्त किए जाते हैं व्युत्पन्न मात्रक कहे जाते हैं। क्या कहते हैं इन्हें? व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। और बहुत लंबी दूरियों को मापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है और आप लोग कहते हैं ना कि चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी क्या है, और प्रकाश वर्ष में ही तो मापते हैं इसे। एक प्रकाश वर्ष आप देखेंगे तो बराबर होता है नौ दशमलव छियालीस इंटू दस की पावर पंद्रह मीटर। और दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पारसेक है। एक पारसेक बराबर तीन दशमलव छब्बीस प्रकाश वर्ष और बराबर में से आप निकालें तो तीन दशमलव जीरो आठ इंटू दस की पावर सोलह मीटर। और बल्कि सी एस ए सी जी एस पद्धति में मात्रक डाइन है और एस आई पद्धति में इसका मात्रक न्यूटन है। किसका? बल का। एक न्यूटन बराबर आप देखेंगे दस की पा, पावर पांच डाइन। और कार्य की सी जी एस पद्धति में मात्रक अर्ग है और एस आई पद्धति में इसका मात्रक जूल है। एक जूल बराबर दस की पावर सात अर्ग होता है। दस, दस की विभिन्न घातों के प्रतीक भौतिकी में बहुत छोटी और बहुत बड़ी राशियों के मानों को दस का घात के रूप में व्यक्त किया जाता है और दस का कुछ घातों का वो विशेष नाम और संकेत दिए जाते हैं, जैसे नीचे दी गई सारणी में दिए गए। अब आप सोचिए कि इनकी अगर निकालेंगे आपका पूरा लिखते तो बड़ा एक तरह से आप सोचिए कि जगह चाहिए होती है, और वैसे आप लोग निकालना चाहें तो इसका आप लोग निकाल सकते हैं दस का ऊपर सेवन, ठीक है, दस की पावर सेवन, इन्हें भी आप लोग निकालते रहिए। यहाँ कुछ आपको दिए गए, जैसे जैसे दस का घात हो गया, पूर्व प्रत्यय हो गया, प्रतीक हो गया, ठीक है, जैसे दस की पावर अठा अठारह एक्सा ई इसका प्रतीक है, दस की पावर पंद्रह पेटा एस पी इसके संकेत है, दस की पावर बारह टेरा टी इसका संकेत है, दस की पावर नौ गीगा जी इसका संकेत है, दस की पावर छः मेगा एम इसकी क्या है प्रतीक है, दस की पावर तीन किलो के इसका संकेत है, दस की पावर दो हेक्ट्रो एच इसका संकेत है, दस की पावर एक डेका डी ए इसका संकेत है, दस की पावर माइनस अठारह एटो ए इसका संकेत है, प्रतीक है, दस की पावर पंद्रह फेमटो ए आप देखेंगे इसका एफ इसका एक तरह से संकेत है, दस की पावर माइनस बारह पीको पी इसका संकेत है, दस की power minus nine nano N इसका संकेत है, दस की पावर माइनस छह माइक्रो और आप देखेंगे म्यूटाई और दस की पावर तीन मिली एम इसका संकेत है, दस की पावर दो माइनस दो सेफ्टी सी इसका है, दस की पावर माइनस वन डीसी और डी इसका मात्रक है। गति की बात करें तो आदिश राशियां, सदिश राशियों पर भी आप लोग बात करते रहते हैं। अदिश राशि वैसी राशियां, भौतिक राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, उसे आप लोग अदिश राशि कहते हैं। इसमें परिमाण तो आपको देखने को मिलेगा लेकिन दिशा नहीं देखने को मिलेगी। जैसे आपका द्रव्यमान हो गया, चाल हो गया, आयतन हो गया, कार्य हो गया, शक्ति हो गया, माफ करिए द्रव्यमान, चाल, आयतन, कार्य, समय, ऊर्जा, ये सभी अभी आपकी अदिश राशियां हैं। विद्युत धारा, ताप और दाब, ये सभी भी अदिश राशियां हैं। सदिश राशि क्या होती है? तो वैसी भौतिक राशि जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी रहती है और जो योग के निश्चित नियम के अनुसार जोड़ी जाती हैं उन्हें सदिश राशियां कहते हैं। वेग, विस्थापन, बल, त्वरण। अब आप लोग कहते हैं कि दूरी इतनी है, डिस्टेंस क्या होता है?
किसी दिए गए समयांतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग की लंबाई को दूरी कहते हैं। यह एक अदिश राशि है और सदैव धनात्मक होती है, प्लस भी, ठीक है। विस्थापन क्या होता है? एक निश्चित दिशा में दो बिंदुओं के बीच की लंबवत यानी कि न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं और यह सदिश राशि है, इसका एसआई मात्रक क्या है? मीटर है, ठीक है। और विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य भी हो सकता है। चाल क्या होता है? स्पीड क्या होती है? किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड तय की गई दूरी को चाल कहते हैं, अर्थात चाल बराबर दूरी अपॉन समय, यह एक अदिश राशि है। इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड है। वेग क्या होता है? किसी वस्तु के विस्थापन की दर को या एक निश्चित दिशा में प्रति सेकंड वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को वेग कहते हैं। यह एक सदिश राशि है। इसका मात्रक एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड है। त्वरण क्या होता है? किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। यह एक सदिश राशि है। इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है। और यदि सरकार समय के साथ वस्तु का वेग घटता है तो त्वरण ऋणात्मक होता है, जिसे मंदन कहते हैं आप लोग। प्रक्षेप गति क्या होती है? जब कोई पिंड ऐसे नियत त्वरण के अंतर्गत गति करता है जिसकी दिशा पिंड के वेग की दिशा से भिन्न होती है, तो पिंड के वेग का परिमाण एवं दिशा दोनों समय के साथ बदलते रहते हैं। इसके कारण पिंड एक समतल वक्र पथ पर गति करता है और इस गति को प्रक्षेप गति कहते हैं और वक्र पथ को प्रक्षेप पथ कहते हैं। यह सदैव परबला वलयाकार होता है। धनुष से छूटा बाण, हवाई जहाज से गिराया गया बम, तोप से छूटा गोला आदि का मार्ग पर वलयाकार होता है और ये सभी प्रक्षेप गति के उदाहरण माने जाते हैं। प्रक्षेप गति के उदाहरण माने जाते हैं। प्रक्षेप गति एक द्विविमीय गति है और एक समतल, एक समतल में गति है। और प्रक्षेप को अधिकतम दूरी तय तक फेंकने के लिए उसे क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर ऊपर की ओर प्रक्षेपित करना चाहिए। प्रक्षेपण कोण आप देखेंगे इस तरह से 90, ये आप देखेंगे प्रक्षेपण कोण थीटा और एवं 90 माइनस थीटा दोनों के लिए क्षैतिज पराज, परा, परास समान होता है। क्या होता है? समान होता है। विक्षेप पथ के उच्चतम बिंदु पर वेग और त्वरण के बीच 90 डिग्री का कोण बनता है। कितना? 90 डिग्री का। फिर आपसे पूछे कि वृत्तीय गति क्या होती है, तो जब आप लोग देखें को, कोई जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर गति करती है तो उसकी गति को आप लोग वृत्तीय गति कहते हैं। यदि वह एक समान चाल से गति करती है तो उससे की उस गति को एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। क्या कहते हैं? एक समान वृत्तीय गति। और वृत्तीय गति एक त्वरित गति होती है क्योंकि वेग की दिशा प्रत्येक बिंदु पर बदल जाती है। डोरी से बंधे हुए एक पत्थर को तेजी से वृत्त में घुमाया जाता है और घुमाने के समय डोरी टूट जाने पर पत्थर स्पर्श रेख रेखी करता उड़ जाता है। कोणीय वेग क्या होता है? क्या कोणीय वेग क्या होता है?
तो आप देखेंगे कि कोणीय वेग वृत्ताकार मार्ग पर गतिशील गतिशील कण को वृत्त के केंद्र से मिलाने वाली रेखा एक सेकंड एक सेकंड में जितने कोण में घूमती है ना, उसे ही आप लोग क्या कह देते हैं, कोण से जितने में घूम से जाती है उसे उस कण का कोणीय वेग कहते हैं। इसे प्राय ओमेगा से प्रकट करते हैं, अर्थात ओमेगा बराबर आप देखें थीटा अपॉन टी। और यदि कण एक सेकंड में एन चक्कर लगाता है तो डब्ल्यू यानी कि ओमेगा बराबर टू पाई एन, ठीक है। और एक चक्कर में कण टू पाई तीन सौ साठ डिग्री रेडियम से घूम जाता है। यदि अब यदि वृत्ताकार मार्ग का मार्ग की त्रिज्या आर और कण एक सेकंड में एन चक्कर लगाता है तो उसके द्वारा एक सेकंड में चली गई दूरी बराबर वृत्त की परिधि में इंटू एन बराबर टू पाई आर एन, यही उसकी रेखीय चाल होगी। यहाँ भी आप समझ सकते हैं रेखीय चाल बराबर कोणीय चाल इंटू त्रिज्या। पाई के मान की गणना सबसे पहले आर्यभट्ट ने की थी, ये लाइन भी याद रखिएगा, हो सकता है कि आपसे क्वेश्चंस बन जाए। न्यूटन का गति का नियम भी आप लोग सुनते रहते हैं, न्यूटन के गति का नियम सुने हैं? क्या होता है, क्या होता है? भौतिकी के पिता किन्हें मानते हैं? न्यूटन ने सन सोलह सौ सड़सठ में अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में सबसे पहले गति के नियम को प्रतिपादित किया था। न्यूटन की गति का प्रथम नियम अगर आप देखें तो यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में तो वह विराम अवस्था में रहेगी यदि उस पर एक समान चाल से सीधी रेखा में चल रही है तो वैसे ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल लगा के उसकी वर्तमान अवस्था में परिवर्तन ना किया जाए। प्रथम नियम को आप लोग गैलीलियो का नियम भी कहते हैं या जड़त्व का नियम भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। न्यूटन के पहले नियम को आप लोग गैलीलियो का नियम भी कहते हैं और जड़त्व का नियम भी कहते हैं। बाह्य बल, बाह्य बल के अभाव में किसी वस्तु की अपनी विरामावस्था या समान गति की अवस्था को बनाए रखने की प्रवृत्ति को जड़त्व कहते हैं। प्रथम नियम से बल की परिभाषा मिलती है। क्या मिलती है? बल की परिभाषा मिलती है। और बल की परिभाषा की बात करें तो बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की प्रारंभिक अवस्था में परिवर्तन करता है या परिवर्तन करने की चेष्टा करता है। बल एक सदिश राशि है, इसका एसआई मात्रक न्यूटन है। जड़त्व के कुछ उदाहरण भी हैं। ठहरी हुई मोटर या रेलगाड़ी के अचानक चल पड़ने पर उसमें बैठे यात्री के पीछे की ओर मुड़ जाते हैं और चलती हुई मोटर कार के अचानक रुकने पर उसके बै, उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल के कण झड़कर गिर जाते हैं। देखिए क्या रहता है कि आपसे पूछ लेगा, आपको ये दे देगा कथन में और पूछेगा ये किसका उदाहरण है, और नीचे आपसे ऑप्शन देगा जड़त्व के उदाहरण है, तो आप लोग वहां इन्हें जरूर याद रखिएगा, ठीक है। इनसे भी क्वेश्चंस किसी भी तरह का पूछा जा सकता है, सीधी सी बातें है।
फिर आप देखेंगे कि संवेग, किसी वस्तु के द्रव्यमान व वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं। संवेग बराबर आप देखेंगे वेग इंटू द्रव्यमान, और एक सदिश राशि है, इसका मात्रक ऐसा ही मात्रक देखेंगे आप लोग कितना है, किलोग्राम इंटू मीटर प्रति सेकंड है। न्यूटन का द्वितीय नियम अगर आप देखें तो किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है और वह संवेग परिवर्तन बल की दिशा में होता है। यदि अब यदि आरोपित बल F बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण A और वस्तु का द्रव्यमान m हो तो न्यूटन की गति के दूसरे नियम से F बराबर ma अर्थात न्यूटन के दूसरे नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है। प्रथम नियम दूसरे नियम का ही अंग है। फिर आप देखेंगे न्यूटन के तृतीय नियम का, और प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। इसमें उदाहरण आप लोग बंदूक से गोली चलाने पर चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना, नाव से किनारे पर कूदने पर नाव को पीछे की ओर हट जाना, रॉकेट को उड़ाने में, ठीक है, ये सभी आपके न्यूटन के तृतीय गति के नियम हैं। वही हाल है कि आप सोचिए कि आप किसी के गाल पर दे रहे हैं और लौट कर वो भी दे दें तो ये गति का तृतीय नियम हो गया, समझ रहे हो। संवेग संरक्षण का सिद्धांत, यदि कणों के किसी समूह या निकाय पर कोई बाह्य बल नहीं लग रहा हो तो उस निकाय का कुछ संवेग नियत रहता है, अर्थात टक्कर के पहले और बाद का संवेग बराबर होता है। आवेग क्या होता है? जब कोई बड़ा बल किसी वस्तु पर थोड़े समय के लिए कार्य करता है तो बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को उस बल का आवेग कहते हैं। आवेग बराबर बल इंटू समय अंतराल बराबर संवेग में परिवर्तन, इसका सूत्र हो गया एक तरह से। आवेग आप सभी को यह मालूम होना चाहिए कि सदिश राशि है जिसका मात्रक न्यूटन सेकंड है और इसकी दिशा वही होती है जो बल की दिशा होती है। अभिकेंद्रीय बल, जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर चलती है तो उस पर एक बल वृत्त के केंद्र की ओर कार्य करता है, इस बल को ही अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। इस बल के अभाव में वस्तु वृत्ताकार मार्ग पर नहीं चल सकती और यदि एम कोई एम द्रव्यमान का पिंड भी चाल से आर त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग पर चल रहा है तो उस पर कार्यकारी वृत्त वृत्त के केंद्र की ओर आवश्यक अभिकेंद्रीय बल F बराबर M V square in upon R होता है। अभिकेंद्रीय बल हो गया। अपकेंद्रीय बल भी आप लोगों ने सुना होगा। आजड़ आजड़त्वीय फ्रेम में न्यूटन के नियमों को लागू करने के लिए कुछ ऐसे बलों की कल्पना करनी होती है जिन्हें परिवेश में किसी पिंड से संबंधित नहीं किया जा सकता है। ये बल छद्म बल या जड़त्वीय बल कहलाते हैं। अपकेंद्रीय बल एक ऐसा ही जड़त्वीय बल या छद्म बल है, इसकी दिशा अभिकेंद्रीय बल के विपरीत दिशा में होती है। कपड़ा सुखाने की मशीन हो गई, दूध से मक्खन निकालने की मशीन आदि अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। वित्तीय पथ पर गतिमान वस्तु पर कार्य करने वाले अभिकेंद्रीय बल की प्रतिक्रिया होती है। जैसे आप देखिए मौत के कुएं में कुएं की दीवार पर मोटरसाइकिल पर अंदर की ओर क्रिया बल लगाती है, जबकि इसकी प्रतिक्रिया बल मोटरसाइकिल द्वारा कुएं की दीवार पर बाहर की ओर कार्य करता है। कभी-कभी बाहर की ओर कार्य करने वाले इस प्रतिक्रिया बल को भ्रमवश अपकेंद्रीय बल कह दिया जाता है, जो कि बिल्कुल गलत है। एक आप लोगों ने सुना होगा बल आघूर्ण।
बल द्वारा एक पिंड को एक अक्ष के परितः घुमाने के लिए प्रवृत्ति को बल आघूर्ण कहते हैं। किसी अक्ष के परितः एक बल का बल आघूर्ण उस बल के परिमाण और तथा बल अक्ष से बल की क्रिया रेखा के बीच की लंबवत दूरी के गुणनफल के बराबर होता है। बल आघूर्ण बराबर आप देखेंगे बल इंटू आघूर्ण भुजा, यह एक सदिश राशि है, इसका मात्रक न्यूटन मीटर है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। सरल मशीन, क्या सरल मशीन? यह बल आघूर्ण के सिद्धांत पर कार्य करती है और सरल मशीन एक ऐसी युक्ति है जिसकी किसी सुविधाजनक बिंदु पर बल लगाकर किसी अन्य बिंदु पर रखे हुए भार को उठाया जाता है, जैसे उत्तो, उत्तोलक, घिनी, आनत तल, स्क्रू, जैक। ठीक है, फिर आप लोगों ने उत्तोलक सुना होगा। उत्तोलक एक सीधी या टेढ़ी दृढ़ छड़ छड़ होती है जो किसी निश्चित बिंदु के चारों ओर स्वतंत्रतापूर्वक घूम सकती है। और उत्तोलक में तीन बिंदु होते हैं। एक आप देखेंगे आलंब, जिस निश्चित बिंदु के चारों ओर उत्तोलक की छड़ स्वतंत्रतापूर्वक घूम सकती है उसे आलंब कहते हैं। आयास, उत्तोलक को उपयोग में लाने के लिए उस पर जो बल लगाया जाता है उसे आयास कहते हैं। भार, उत्तोलक के द्वारा जो बोझ उठाया जाता है अथवा रुकावट हटाई जाती है उसे भार कहते हैं। उत्तोलक के प्रकारों की बात करें तो तीन तरह के होते हैं। प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, इस वर्ग में उत्तोलक में आलंब एफ और आयास ई तथा भार डब्ल्यू के बीच में स्थित होता है। इस प्रकार के उत्तोलकों में यांत्रिक लाभ एक से अधिक और एक के बराबर तथा एक से कम भी हो सकता है। इसके लिए उदाहरण कैंची, पिलास, संडासी, कील उखाड़ने की मशीन, शीश झूला, साइकिल का ब्रेक, हैंड पंप। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में आप देखेंगे इस वर्ग के उत्तोलक में आलंब एफ व आयास ई के बीच का भार डब्ल्यू होता है। इस प्रकार के उत्तोलक में यांत्रिक लाभ सदैव एक से अधिक होता है। इसके उदाहरण सरौता, नींबू निचोड़ने की मशीन, एक पहिए के कूड़ा ढोने की गाड़ी। तृतीय क्षेत्र का उत्तोलक, इस वर्ग में के उत्तोलक में आप देखें आलंब एफ भार डब्ल्यू के बीच में आयास ई होता है। इसका यांत्रिक लाभ सदैव से एक कम हो, होता है। चिमटा, मनुष्य का हाथ। गुरुत्वीय केंद्र भी आप लोगों ने सुना होगा। किसी वस्तु का गुरुत्व केंद्र वह बिंदु है जहां वस्तु का समस्त भार कार्य करता है, चाहे वस्तु की स्थिति में जिस स्थिति में रखी जाए। वस्तु का भार गुरुत्व केंद्र से ठीक नीचे की ओर कार्य करता है और अतः गुरुत्व केंद्र पर वस्तु के भार के बराबर ऊपरी मुखी बल लगाकर हम वस्तु की को संतुलित रख सकते हैं। संतुलन के प्रकार, संतुलन तीन प्रकार के होते हैं, स्थायी, अस्थायी, उदासीन। स्थायी, अस्थायी, उदासीन। स्थायी संतुलन की बात करें तो यदि किसी वस्तु को उसकी संतुलन की स्थिति से थोड़ा विस्थापित किया जाए और बल हटाने की पुनः वह पूर्व स्थिति में आ जाए तो ऐसी संतुलन को स्थायी संतुलन कहते हैं। अस्थायी संतुलन यदि किसी वस्तु को उसकी संतुलन अवस्था से थोड़ा सा विस्थापित करके छोड़ छोड़ने पर वह पुनः संतुलन की अवस्था में ना आए तो उसे अस्थायी संतुलन कहते हैं। उदासीन संतुलन, यदि वस्तु को संतुलन की स्थिति से थोड़ा सा विस्थापित करने पर उसका गुरुत्व केंद्र उसी ऊंचाई पर बना रहता है तथा छोड़ देने पर वस्तु अपनी नई स्थिति में संतुलित हो जाती है तो उसका संतुलन उदासीन कहलाता है।
और स्थायी संतुलन की, की, की शर्तें, किसी वस्तु के स्थायी संतुलन के लिए दो शर्तों का पूरा होना आवश्यक है। वस्तु का गुरुत्व केंद्र आधिकारिक नीचे होना चाहिए, गुरुत्व केंद्र से होकर जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा वस्तु के आधार से गुजरनी चाहिए। ये आप देखेंगे कि इसके लिए आवश्यक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ऊर्जा, कार्य ऊर्जा और शक्ति। कार्य, कार्य की माप लगाए गए बल और बल की दिशा में वस्तु के विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। कार्य एक अदिश राशि, इसका मात्रक जूल है। कार्य बराबर बल इंटू विस्थापन। यदि बल एफ और विस्थापन एस के मध्य थीटा कोण बनाता है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कॉस थीटा। ऊर्जा, किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा एक अदिश राशि, इसका मात्रक जूल है। कार्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा कहलाती है, जो इस प्रकार है: गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा किसी वस्तु में उसकी गति के कारण कार्य करने की जो क्षमता आ जाती है ना, उसे उस वस्तु की गतिज ऊर्जा कहते हैं। यदि एम द्रव्यमान की वस्तु वी वेग से चल रही है तो गतिज ऊर्जा आप देखेंगे के ई होगा, के ई बराबर one upon two M V square है, ठीक है। स्थितिज ऊर्जा की बात करें तो जब किसी वस्तु में विशेष अवस्था या स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता आ जाती है तो उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। जैसे बांध बनाकर इकट्ठा किए गए पानी की ऊर्जा, घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा, तनी हुई स्प्रिंग या कमानी की ऊर्जा, गुरुत्व बल के विरुद्ध संचित स्थितिक ऊर्जा का व्यंजक है पी बराबर एम जी एच, जहां एम द्रव्यमान हो गया, जी गुरुत्व जनित त्वरण हो गया, एच आपकी ऊंचाई हो गया। ऊर्जा संरक्षण का नियम भी आप लोगों ने सुना होगा। ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है ना ही नष्ट की जा सकती है। ऊर्जा का केवल एक ही रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो सकता है। जब भी ऊर्जा किसी रूप में लुप्त होती है तो वह ठीक उतनी ही ऊर्जा अन्य रूप में प्रकट हो जाती है। अतः विश्व की संपूर्ण ऊर्जा का परिमाण स्थिर है। यह ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहलाता है। ऊर्जा रूपांतरित करने वाले कुछ उपकरण हैं, जैसे डायनेमो आपका उपकरण हो गया ऊर्जा का रूपांतरण। डायनेमो क्या करता है? डायनेमो का क्या करता है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। किसे? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। मोमबत्ती ये रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश और ऊर्जा, ऊष्मा ऊर्जा में। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में। सोलर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। विद्युत बल्ब विद्युत ऊर्जा को प्रकाश और एवं ऊष्मा ऊर्जा में। विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। सितार ये आप देखेंगे यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में। ये भी आप लोग याद रखिएगा। संवेग और गतिज ऊर्जा में संबंध, तो एक ही बराबर आप देखेंगे P square upon two M, P संवेग हो गया, एम बराबर एम बी, अर्थात संवेग को दुगना करने पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। कितनी? चार गुनी हो जाएगी। अब शक्ति की अगर हम लोग बात करें कि पावर यानी कि शक्ति क्या होती है, और आजकल आप देख रहे हैं कि हर कोई पावर की ओर देख रहा है। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। यदि कर, किसी कर्ता द्वारा डब्ल्यू कार्य टी समय में किया जाता है तो उसे आप देखें तो कर्ता की शक्ति डब्ल्यू अपॉन टी होगी। और शक्ति का ऐसा ही मात्रक देखें तो वाट है, और जिसे वैज्ञानिक जेम्स वाट के सम्मान में इसके इसे रखा गया है। शक्ति बराबर आप देखेंगे कार्य अपॉन कार्य बटे समय बराबर जूल बटे सेकंड बराबर वाट बराबर दस की पावर सेवन अर्ग प्रति सेकंड, ठीक है। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। शक्ति की एक और मात्रक अश्व शक्ति है। अश्व शक्ति इकाई जेम्स वाट के द्वारा किया गया था। एक अश्व शक्ति आप देखेंगे 746 वाट, ठीक है। तो इस तरह से इसे भी याद रखिएगा अगर पूछे तो। वाट सेकेंड क्या होता है? वाट सेकेंड तो वाट, एक वाट सेकेंड बराबर आप देखेंगे one watt into one second बराबर वन जूल। वन आठ वन वाट घंटा बराबर छत्तीस सौ जूल। एक किलो वाट बराबर आप देखेंगे एक हजार वाट घंटा बराबर three point three point six into ten की पावर सिक्स जूल, यानी कि तीन दशमलव छः गुणे आप देखेंगे फिर दस की पावर छः joule. W, K W, M W, M W तथा एच पी शक्ति के मात्रक हैं। W S, W H, K W H एक कार्य तथा ऊर्जा के मात्रक हैं। एक आप लोग गुरुत्वाकर्षण के बारे में काफ़ी सुनते होंगे, न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम भी आप लोगों ने सुना होगा। किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाले आकर्षण बल को पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और उनके बीच की दूरी की वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। माना दो पिंड जिनके द्रव्यमान एम वन एम टू हैं और एक दूसरे से आर दूरी पर हैं, तो न्यूटन के नियम के अनुसार उनके बीच लगने वाला आकर्षण बल एफ बराबर आप देखें G M one M two upon R square, और जहां जी एक नियतांक है जिसे सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं, और जिसका मान आप देखेंगे तो छह दशमलव सड़सठ गुणे दस की पावर माइनस ग्यारह N M square upon K G K G square, ठीक है, पावर दो। और सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का प्रायोगिक मान सबसे पहले हेनरी कैवेंडिश ने 1788 में दिया था। गुरुत्व क्या होता है? ग्रेविटी। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के अनुसार दो पिंडों के बीच एक आकर्षण बल कार्य करता है। यदि इनमें से एक पृथ्वी को इस आकर्षण बल के को गुरुत्व कहते हैं, और अर्थात गुरुत्वाकर्षण गुरुत्व वह आकर्षण बल है जिससे पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है। इस बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसे गुरुत्वीय जनित त्वरण जी इसे व्यक्त करते हैं, कहते हैं, जिसका मान आप देखेंगे तो 9.8 प्रति मीटर सेकंड स्क्वायर, ठीक है।
गुरुत्व जनित त्वरण की बात करें जी, वस्तु के रूप में आकार, द्रव्यमान आदि पर निर्भर नहीं करता है। और जी के मान अगर आप देखें तो पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान घटता है। पृथ्वी के ध्रुव पर जी का मान महत्व महत्तम होता है और विषुवत रेखा पर आप जी का मान न्यूनतम होता है। जी पृथ्वी के घूर्णन गति बढ़ने पर जी का मान कम हो जाता है, पृथ्वी के घूर्णन गति घटने पर जी का मान बढ़ जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, याद रखिएगा या नहीं रखिएगा, रखना चाहिए मुझे तो लगता है आप लोगों को, ठीक है। यदि पृथ्वी अपनी अपनी वर्तमान कोणीय चाल से सत्रह गुनी अधिक चाल से घूमने लगे तो भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, यानी वहां भारहीनता की स्थिति हो जाएगी। लेकिन ध्रुव पर जी का जी के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। ऐसी स्थिति में दिन की अवधि 24 घंटे से घटाकर 1.4 घंटे यानी कि चौसा चौरासी मिनट की हो जाएगी। और यदि पृथ्वी अपने अक्ष के परिधि घूमना बंद कर दे तो जी के मान में ध्रुवों को छोड़कर शेष सभी स्थानों पर वृद्धि हो जाएगी। लिफ्ट में पिंड का भार, लिफ्ट में पिंड का भार, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार बढ़ा हुआ प्रतीत होता है। जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार घटा हुआ प्रतीत होता है। जब लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर या नीचे गति करती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड के भार में कोई परिवर्तन नहीं प्रतीत होता है। यदि नीचे उतरते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो वह मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है। ऐसी स्थिति में लिफ्ट में स्थित पिंड का भार शून्य होता है और यही भारहीनता की स्थिति होती है। यदि लिफ्ट के नीचे उतरते समय लिफ्ट का त्वरण गुरुत्वीय त्वरण से अधिक हो तो लिफ्ट में स्थित पिंड उसके उसकी फर्श से उठकर छत में जा लगेगा। ग्रहों के नियम, ग्रहों की गति से संबंधित केपलर के नियम, इन्हें भी देख लीजिए। प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में परिक्रमा करता है तथा सूर्य ग्रह की कक्षा के एक फोकस बिंदु पर स्थित होता है। प्रत्येक ग्रह का क्षेत्रीय वेग नियत रहता है। इसका प्रभाव यह होता है कि जब ग्रह सूर्य के निकट होता है तो उसका वेग बढ़ जाता है और जब वह दूर होता है तो आप देखेंगे उसका वेग कम हो जाता है। सूर्य के चारों ओर ग्रह एक चक्कर जितने समय में लगाता है उस समय उसे उस का परिक्रमण काल कहते हैं, जिसे टी से आप लोग व्यक्त करते हैं। परिक्रमण काल का वर्ग ग्रह की सूर्य से औसत दूरी आर के घन आर क्यू के अनुक्रमानुपाती होता है। इस तरह से आप देख सकते हैं टी का वर्ग और अनुक्रमानुपाती आर का घन, ठीक है। अर्थात सूर्य से अधिक दूरी के ग्रहों ग्रहों का परिक्रमण काल भी अधिक होता है। उदाहरण के लिए सूर्य के निकट ग्रह आप सभी जानते हैं बुध का परिक्रमण काल सबसे कम है अठासी दिन का, जबकि दूरस्थ सबसे दूर वरुण ग्रह का परिक्रमण काल एक सौ पैंसठ साल का है। समझ रहे? तो ये भी याद रखिएगा। आई ए यू ने यम को ग्रह श्रेणी से निकालकर इसे दूरस्थ ग्रह वरुण, अब दूरस्थ ग्रह क्या है? वरुण है, ठीक है। यम को यहाँ इसमें से ग्रह में से किस श्रेणी से निकाल दिया गया।
उपग्रह सैटेलाइट के बारे में सुने होंगे। किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले पिंडों को उस ग्रह का उपग्रह कहते हैं। जैसे चंद्रमा पृथ्वी का एक उपग्रह है, चंद्रमा पृथ्वी का एक उपग्रह है। उपग्रह का कक्षीय चाल की बात करें तो उपग्रह की कक्षीय चाल उसकी पृथ्वी तल से ऊंचाई पर निर्भर करती है और उपग्रह पृथ्वी तल से जितना अधिक दूर होगा उतनी ही उसकी चाल कम होगी। उपग्रह की कक्षीय चाल के उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है। एक ही त्रिज्या की कक्षा में भिन्न भिन्न द्रव्यमानों के उपग्रहों की चाल समान होगी। पृथ्वी तल के तल के अति निकट चक्कर लगाने वाले उपग्रह की कक्षीय चाल लगभग आठ किलोमीटर प्रति सेकंड होगी। उपग्रह का परिक्रमण काल, उपग्रह अपनी कक्षा में पृथ्वी का एक चक्कर जितने समय में लगाता है ना, तो उसे उसका परिक्रमण काल कहते हैं। और परिक्रमण काल आप देखेंगे तो कक्षा की परिधि अपॉन कक्षीय चाल, तो इन्हें भी याद रखिए। उपग्रह का परिक्रमण काल काल भी केवल उसकी पृथ्वी तल से ऊंचाई पर निर्भर करता है और उपग्रह जितना अधिक दूर होता है उतना ही अधिक उसका परिक्रमण काल होता है। उपग्रह का परिक्रमण काल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। किस पर? द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। पृथ्वी के अति निकट चक्कर लगाने वाले उपग्रह का परिक्रमण काल एक घंटा चौबीस मिनट होता है। भूस्थायी उपग्रह के बारे में सुने होंगे आप लोग। ऐसा उपग्रह जो पृथ्वी के अक्ष के लंबवत तल में पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी की परिक्रमा करता है, जिसका परिक्रमण काल पृथ्वी के परिक्रमण काल 24 घंटा के बराबर होता है, उसे भूस्थायी उपग्रह कहलाता है। और यह उपग्रह पृथ्वी तल से लगभग आप देखेंगे छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर रहकर पृथ्वी की परिक्रमण, एक तरह से पृथ्वी का परिक्रमण करता है। और भूतुल्यकालिक कक्षा में संचार संचार उपग्रह स्थापित करने की संभावना सबसे पहले आर्थर सी क्लार्क द्वारा व्यक्त की गई थी। पलायन वेग के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। पलायन वेग वह न्यूनतम वेग है जिससे किसी पिंड को पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर फेंके जाने पर वह गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाता है, पृथ्वी पर वापस नहीं आता है। और पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान आप देखेंगे ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड है। और आप देखेंगे अर्थात पृथ्वी तल से किसी वस्तु को ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड या इससे अधिक वेग से ऊपर किसी दिशा में फेंक दिया जाए तो वस्तु फिर पृथ्वी तल पर वापस नहीं आएगी। यानी कि कहने का मतलब आप समझ रहे हैं, मान लीजिए आप लोग कोई गेंद लीजिए, उसे इतनी रफ्तार से फेंकिए कि ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड, एक सेकंड में आप देखिए कि वो ग्यारह किलोमीटर प्लस कर जाए, समझ रहे हैं आप लोग, इतनी गति से जाए तो वो अब वापस नहीं आएगी। ठीक है, अभी आप लोग ऊपर गेंद फेंकते होंगे वो वापस आ जाती होगी। उपग्रह के कक्षीय वेग अगर आप देखें तो A under root G R E पृथ्वी तल के से आप देखें तो पलायन वेग इसका two under root two G R E, ठीक है, और अतः भी ए वेग आप देखेंगे तो अंडर रूट टू भी वेग, अर्थात पलायन वेग कक्षा वेग का अंडर रूट दो गुना होता है। इसलिए यदि किसी उपग्रह का कक्षीय वेग दो गुना है तो अर्थात इकतालीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो वह उपग्रह अपनी कक्षा को छोड़कर पलायन कर जाएगा। तो ये भी याद रखिएगा। अब बात करते हैं दाब की। किसकी? दाब की, प्रेशर की। किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल लगने वाले बल को आप लोग दाब कहते हैं। दाब बराबर आप देखेंगे एफ अपॉन ए, पृष्ठ के लंबवत बल और अपॉन पृष्ठ का क्षेत्रफल। दाब का एसआई मात्रक एन अपॉन एम स्क्वायर होता है, जिसे पास्कल भी कहते हैं। दाब एक अदिश राशि है। कैसी है? अदिश राशि है। अगर हम लोग वायुमंडलीय दाब की बात करें, किसकी? वायुमंडलीय दाब की, तो सामान्यतः वायुमंडलीय दाब वह दाब होता है जो पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर लंबे कॉलम के द्वारा जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर 45 डिग्री अक्षांश पर समुद्र तल पर लगाया जाता है। यही एक वर्ग सेंटीमीटर अनुप्रस्थ कार्ड वाले पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर लंबे कॉलम के भार के बराबर होता है। और वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक बार होता है। एक बार आप बराबर आप देखें तो दस की पावर पाँच एन एम प्रति एम स्क्वायर, ठीक है। और वायुमंडलीय दाब दस की पावर पाँच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर अर्थात एक बार के बराबर, ठीक है। पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब कम होता जाता है, जिसका, जिसके कारण आप देखेंगे पहाड़ों पर खाना बनाने में कठिनाई होती है और वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही रस जाती है, इसी का उदाहरण है। वायुमंडल दाब को आप सभी जानते हैं कि बैरोमीटर से मापते हैं। इसकी सहायता से मौसम संबंधी पूर्वानुमान भी लगाया जा सकता है। और एक क्वेश्चन भी कई बार आप देखते हैं वनडे एग्जाम में खासकर पूछता है कि वायुमंडलीय दाब को किससे मापते हैं, तो बैरोमीटर से। बैरोमीटर एक का पाठ्य पाठ्यांक जब एकाएक नीचे गिरता है तो आंधी आने की संभावना होती है, और बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे नीचे गिरता है तो वर्षा होने की संभावना होती है, और बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है तो दिन साफ रहने की संभावना रहती है। और इसी से आप देखेंगे कि पूर्वानुमान लगाया जाता है मौसम का कि आज कैसा मौसम रहने वाला है। आप लोग रेडियो टीवी चैनल पर देखते रहते होंगे, वो बताते रहते हैं। द्रव में दाब, द्रव के अणुओं द्वारा बर्तन की दीवार अथवा तले के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को द्रव का दाब कहते हैं। और द्रव के अंदर किसी वस्तु पर द्रव के कारण दाब, दाब द्रव की सतह से उस बिंदु की गहराई एच, द्रव के घनत्व डी और गुरुत्वीय त्वरण जी के गुणनफल के बराबर होता है। यहाँ आप देख सकते हैं दाब बराबर H into D into G. द्रवों में दाब के नियम की बात करें तो स्थिर द्रव में एक ही क्षैतिज तल में स्थित सभी बिंदुओं पर दाब समान होता है। स्थिर द्रव के भीतर किसी बिंदु पर दाब प्रत्येक दिशा में बराबर होता है। द्रव के भीतर किसी बिंदु पर दाब स्वतंत्र तल से बिंदु की गहराई के अनुक्रमानुपाती होता है। किसी बिंदु पर द्रव का दाब द्रव के घनत्व पर निर्भर करता है। घनत्व अधिक होने पर दाब भी अधिक होता है।
ठीक है, द्रव दाब संबंधी पास्कल का नियम। ए पास्कल के नियम का प्रथम कथन, यदि गुरुत्वीय प्रभाव को नगण्य माना जाए तो संतुलन की अवस्था में द्रव के भीतर प्रत्येक बिंदु पर दबाव समान होता है। पास्कल के नियम का द्वितीय कथन, किसी बर्तन में बंद द्रव के किसी भाग पर आरोपित बल द्रव द्वारा सभी दिशाओं में समान परिमाण, परिणाम, परिमाण में संचरित कर दिया जाता है। पास्कल के नियम पर आधारित कुछ यंत्र है, hydraulic lift, hydraulic press, hydraulic brake. द्रव का दाब उस पात्र के आकार या फिर आकृति पर निर्भर नहीं करता जिसमें द्रव रखा जाता है। गलनांक और क्वथनांक भी का पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है उन्हें भी देख लीजिए। गलनांक पर आप देखेंगे तो गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन बढ़ता है, दाब बढ़ाने पर उनका गलनांक भी बढ़ जाता है, जैसे मोम, घी आदि। गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन घटता जाए, दाब बढ़ाने पर उनका क्वथनांक भी कम हो जाता है, जैसे बर्फ देख लीजिए। क्वथनांक पर प्रभाव, सभी द्रवों का क्वथनांक दाब बढ़ाने पर बढ़ता है। फिर आप लोगों ने सुना होगा प्लवन और उत्प्लावक बल। द्रव वह गुण जिसके कारण वह वस्तुओं पर ऊपर की ओर एक बल लगाता है, उसे उत्पेक्ष, उत्क्षेप या उत्प्लावक बल कहते हैं। यह बल वस्तुओं द्वारा हटाए गए द्रव के गुरुत्वीय केंद्र पर कार्य करता है, जिसे उत्प्लावन केंद्र कहते हैं। इसका अध्ययन सर्वप्रथम आर्किमिडीज ने किया था। उत्प्लावक बल द्रव में डूबी पिंड के आयतन एवं द्रव के घनत्व पर निर्भर करता है। पिंड जब द्रव में पूर्णतः डूब कर डूब जाता है तो उत्प्लावक बल का मान अधिकतम हो जाता है और उत्प्लावक बल का मान ठोस वस्तु की प्रकृति एवं भार पर निर्भर नहीं करता। आर्किमिडीज का सिद्धांत, जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी या आंशिक रूप से डुबोई जाती है तो उसके भार में कमी या आभास होता है। भार में आभासी कमी वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। ठीक है, प्लवन का नियम, संतुलित अवस्था में तैरने पर वस्तु अपने भार के बराबर द्रव विस्थापित करती है। ठोस का गुरुत्वीय केंद्र तथा हटाए गए द्रव का गुरुत्वीय केंद्र दोनों एक ही ऊर्ध्वाधर रेखा में होने चाहिए। होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? होने चाहिए। और यहाँ कुछ पॉइंट दिए गए हैं। घनत्व, घनत्व बराबर डेंसिटी, घनत्व बराबर द्रव्यमान अपॉन आयतन, इसका एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर माइनस क्यू ए घन है। ठीक है, और आपेक्षित घनत्व या विशिष्ट गुरुत्व, आपेक्षित घनत्व बराबर आप देखेंगे वस्तु का घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व। जल का महत्तम घनत्व आप देखेंगे चार डिग्री सेंटीग्रेड या फिर आप लोग फॉरेनहाइट में माने मापेंगे तो उनतालीस दशमलव दो डिग्री। ठीक है, आपेक्षित घनत्व एक अनुपात है और इसका कोई मात्रक नहीं होता है। मात्रक की सभी प्रणाली में इसका नाम मान समान होता है। और आपेक्षित घनत्व को हाइड्रोमीटर से मापते हैं। किससे मापते हैं? हाइड्रोमीटर से मापते हैं।
ये भी याद रखिएगा। और सामान्य जल की अपेक्षा समुद्री जल का घनत्व अधिक होता है, इसलिए इसमें उसमें तैरना आसान होता है। और जब बर्फ समुद्र में के पानी में तैरती है तो उसके आयतन का वन अपॉइंट टेन भाग पानी के ऊपर रहता है। और किसी बर्तन में पानी भरा है और उस पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूरी तरह पिघल जाएगी तो पात्र में पानी का तल बढ़ता नहीं है, पहले के समान ही रहता है। नमक के घोल का घनत्व अंडे के घनत्व से अधिक होता है और इसलिए नमक के घोल में अंडा तैरता है। दूध की शुद्धता दुग्ध मापी से मापी जाती है। किससे? दुग्ध मापी से मापी जाती है। मित केंद्र, तैरती हुई वस्तु द्वारा विस्थापित द्रव के गुरुत्व केंद्र को उत्प्लावन केंद्र कहते हैं। उत्प्लावन केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्व रेखा जिस बिंदु पर वस्तु के गुरुत्वीय केंद्र से जाने वाली प्रारंभिक ऊर्ध्व रेखा को काटती है उसे मित केंद्र कहते हैं। तैरने वाली वस्तु के स्थायी संतुलन के लिए शर्तें हैं। मित केंद्र गुरुत्व केंद्र के ऊपर होना चाहिए। वस्तु का गुरुत्व केंद्र तथा हटाए गए द्रव का गुरुत्व केंद्र अर्थात उत्प्लावन केंद्र दोनों ओर एक ही ऊर्ध्वाधर रेखा में होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं पृष्ठ तनाव की। ससंजक बल, एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को ससंजक बल कहते हैं। ठोसों में ससंजक बल का मान अधिक होता है, फलस्वरूप उनके आकार निश्चित होते हैं। गैसों में ससंजक बल का मान नगण्य होता है। फिर आप लोगों ने असंजक बल सुना होगा। दो भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल को आसंजक बल कहते हैं। आसंजक बल के कारण ही एक वस्तु दूसरे से चिपकती है। पृष्ठ तनाव के बारे में भी सुने होंगे आप लोग। द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ में कम पृष्ठ में कम से कम क्षेत्रफल प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है और जिसके कारण उसका पृष्ठ सदैव पृष्ठ सदैव तनाव की स्थिति में रहती है। इसे ही पृष्ठ तनाव कहते हैं। किसी द्रव का पृष्ठ तनाव वह बल है जो द्रव के पृष्ठ पर खींची गई काल्पनिक रेखा की इकाई के इकाई लंबाई पर रेखा के लंबवत कार्य करता है। या यदि रेखा की लंबाई आई पर एफ बल कार्य कर रहा हो तो इस तरह से पृष्ठ तनाव निकाल सकते हैं आप लोग। टी बराबर एफ अपॉन एल, माफ करिए एल है, ठीक है, लंबाई। पृष्ठ तनाव का ऐसा ही मात्रक न्यूटन प्रति सेकंड है। क्या है? न्यूटन प्रति सेकंड है। और द्रव के पृष्ठ के क्षेत्रफल में एकांक वृद्धि करने के लिए किया गया कार्य द्रव के पृष्ठ तनाव के बराबर होता है। इसके अनुसार पृष्ठ तनाव का मात्रक जूल प्रति मीटर स्क्वायर। और द्रव का दाब बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, क्रांतिक ताप का पर यह शून्य होता है। आप देखिए, घुलनशील नमक मिलाने पर जल का पृष्ठ तनाव बढ़ता है। घुलनशील नमक मिलाने पर जल का पृष्ठ तनाव कैसा होता है? बढ़ता है, ऐसा होता है, बढ़ जाता है। तो इसे भी याद रखिएगा।
केशिकत्व के बारे में सुने होंगे। केश नली एक ऐसी खोखली नली जिसकी त्रिज्या बहुत कम और तथा एक समान होती है, केश नली कहलाती है। केश नली में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे दबने की घटना को केशकत्व कहते हैं। द्रव के केश नली में ऊपर चढ़ने अथवा नीचे गिरने का कारण द्रव का पृष्ठ तनाव है और किस सीमा तक द्रव केश नली में चढ़ता या उतरता है यह केश नली की त्रिज्या पर निर्भर करता है। संकीर्ण नली में द्रव का चढ़ाव अधिक तथा चौड़ी नदी में नली में द्रव का चढ़ाव कम होता है। तो सामान्यतः जो द्रव कांच को भिगोता है वह केश नली में ऊपर चढ़ जाता है, जो द्रव कांच को नहीं भिगोता है वह नीचे दब जाता है। जैसे जब केश नली को पानी में डुबाया जाता है तो पानी ऊपर चढ़ जाता है और पानी की सतह केश नली के अंदर धंसा हुआ कर रहता है, इसलिए इसके लिए स्पर्श कोण न्यून कोण होता है। इसके विपरीत जब केश नली केश नली को पारे में डुबाया जाता है तो पारा केश नली में बर्तन में रखे पारे की सतह से नीचे ही रहता है और केश नली में पारा की सतह उभर सतह उभरा हुआ रहता है, इसके लिए स्पर्श कोण का मान अधिक कोण होता है। तो ये भी याद रखिए। केशकत्व के उदाहरण जैसे ब्लोटिंग पेपर, ब्लोटिंग पेपर स्याही को शीघ्र सोख लेता है क्योंकि इसमें बने छोटे छोटे छिद्र केश नली की जगह कार्य करते हैं। लालटेन या लैंप की बत्ती में केशिकत्व के कारण ही तेल ऊपर चढ़ता है। आप लोग लालटेन और आप लोगों ने लैंप देखा होगा। पेड़ पौधों की शाखाओं, तनों एवं पत्तियों तक जल और आवश्यक लवण केशिकत्व की क्रिया के द्वारा ही पहुंचता है। किंतु उपग्रह के अंदर भारहीनता की अवस्था, यदि किसी किस नली को जल में खड़ा किया जाए तो नली में जल वाला वाले जल का कैसा चढ़ने वाले जल स्तंभ का प्रभाव भार शून्य होने के कारण जल नली के दूसरे सिरे तक पहुंच जाएगा, चाहे केस नली कितनी भी लंबी क्यों ना हो। वर्षा के बाद किसान अपने खेतों की जुताई कर देते हैं ताकि मिट्टी में बनी केस नलियां टूट जाएं और पानी ऊपर ना आ सके और वह मिट्टी में नमी बनी रहे। और पेन का निब बीच से घिरा होता है जिसमें इसमें छोटी सी बारीक केस नली बन जाती है। केस नली द्वारा स्याही निब की नोक तक चढ़ जाती है। और कोशिकत्व की क्रिया के कारण ही कॉफ़ी पाउडर जल में बहुत ही शीघ्र घुल जाता है। तो ये सभी आप देखिए कैसे कत्ती के ही उदाहरण है। पतली सुई पृष्ठ तनाव के कारण ही पानी पर तैराई जा सकती है। साबुन, डिटर्जेंट आदि जल पृष्ठ तनाव कम कर देते हैं और वे मैल में गहराई तक चले जाते हैं जिससे कपड़ा साफ हो जाता है। साबुन के घोल के बुलबुले बड़े इसलिए बनते हैं कि जल में साबुन घोलने पर उसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। पानी पर मगर मच्छरों के लावा तैरते रहते हैं, परंतु पानी में अगर आप लोग मिट्टी का तेल छिड़क दें तो उसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, जिससे लावा पानी में डूबकर मर जाता है। गर्म सूप स्वादिष्ट लगता है क्योंकि गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होता है, वह जीभ के ऊपर सभी भागों में अच्छी तरह से फैल जाता है। तो ये सभी याद रखिए, पूछा जा सकता है कि ये किसका उदाहरण है, ठीक है। तो ये जरूर आपसे क्वेश्चन पूछेगा। श्यानता, ऐसे भी आप लोग पढ़ते रहते होंगे। श्यानता क्या होती है बताइए?
श्यानता बल की बात करें तो किसी द्रव या फिर किसी गैस की दो क्रमागत परतों के बीच उनकी अपेक्षित गति का विरोध करने वाले घर्षण बल को श्यान बल कहते हैं। क्या कहते हैं? श्यान बल कहते हैं। श्यानता किसे कहते हैं? तरल का वह गुण जिसके कारण तरल की विभिन्न परतों के मध्य अपेक्षित गति का विरोध होता है, उसे आप लोग श्यानता कहते हैं। क्या कहते हैं? श्यानता कहते हैं। श्यानता केवल द्रवों तथा गुणों, गैसों का गुण है। किनका? द्रवों और गैसों का गुण है। द्रवों में श्यानता अणुओं के मध्य लगने वाले संजक बलों के कारण होती है। गैसों में श्यानता इसकी एक परत से दूसरी परत में अणुओं के स्थानांतरण के कारण होती है। गैसों में श्यानता द्रव की तुलना में बहुत अधिक कम, बहुत कम होती है और ठोसों में श्यानता नहीं होती है। एक आदर्श तल की श्यानता शून्य होती है और ताप बढ़ने पर द्रवों की श्यानता घट जाती है, परंतु गैसों की बढ़ जाती है। किसी तरल की श्यानता को श्यानता गुणांक द्वारा मापा जाता है। इसका एसआई मात्रक डेका पोआइज या फिर पोआइजली पीआई या पास्कल सेकंड है और इसे फिर या नीटा, किसकी? नीटा द्वारा सूचित किया जाता है। इनके या बारे में थोड़ा थोड़ा जानकारी याद रखा गई, कई बार इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। सीमांत वेग, जब कोई वस्तु किसी श्यान वे श्यान द्रव में गिरती है तो प्रारंभ में उसका वेग बढ़ता जाता है और किंतु कुछ समय के पश्चात वह नियत वेग से गिरने लगती है। इस नियत वेग को ही वस्तु का सीमांत वेग कहते हैं। इस अवस्था में वस्तु का भार श्यान बल और उत्प्लावन बल के योग के बराबर होते हैं, अर्थात वस्तु पर कार्य करने वाले सभी बलों का योग शून्य होता है। सीमांत वेग वस्तु की त्रिज्या के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात बड़ी वस्तु अधिक वेग से और छोटी वस्तु कम वेग से गिरती है। धारा रेखीय प्रवाह, द्रव का ऐसा प्रवाह जिसमें द्रव का प्रत्येक कण उसी बिंदु से गुजरता है जिससे पहले उसने का पहले वाला कण गुजरा था, और धारा रेखीय प्रवाह कहलाता है। इसमें किसी नियत बिंदु पर प्रवाह की चाल व उसकी दिशा निश्चित बनी रहती है। क्रांतिक वेग, क्रांतिक वेग की बात करें तो धारा रेखीय प्रवाह के महत्तम वेग को क्रांतिक वेग कहते हैं और धारा रेखीय प्रवाह की वह उच्च सीमा जिसके बाद द्रव का प्रवाह धारा रेखीय ना होकर विशुद्ध हो जाता हो जाए, वह वेग क्रांतिक वेग कहलाता है। और यदि द्रव प्रवाह का वेग क्रांतिक वेग से कम होता है तो उसका प्रभाव उसकी श्यानता पर निर्भर करता है, और यदि द्रव प्रवाह का वेग उसके क्रांतिक वेग से अधिक होता है तो उसका प्रभाव मुख्यतः उसके घनत्व पर निर्भर करता है। जैसे ज्वालामुखी से निकलने वाला लावा बहुत अधिक गाढ़ा होने पर भी तेजी से बढ़ता है क्योंकि उसका घनत्व अपेक्षाकृत कम होता है और घनत्व ही उसके वेग की को निर्धारित करता है। क्या करता है? निर्धारित करता है। बर्नौली का प्रमेय भी आप लोगों ने सुना होगा। और जब कोई आदर्श द्रव किसी नली में धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो उसका उसके मार्ग के प्रत्येक बिंदु पर उसके एकांक आयतन की कुल ऊर्जा, दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा का योग नियत होता है। और इस प्रमेय पर आधारित वेंटोमीटर से नली में द्रव के प्रवाह की दर ज्ञात की जाती है।
और फिर आप देखेंगे प्रत्यास्थता। प्रत्यास्थता क्या होती है? प्रत्यास्थता पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वस्तु उस पर लगाए गए बाह्य बल से उत्पन्न किसी भी प्रकार के परिवर्तन का विरोध करती है तथा जैसे ही बल हटा लिया जाता है तो वह अपने पूर्व अवस्था में वापस आ जाती है। प्रत्यास्थता की सीमा देख लीजिए। विरूपण बल के परिमाण की वह सीमा जिसके कम, जिससे कम बल लगाने पर पदार्थ में प्रत्यास्थता का गुण बना रहता है और जिससे अधिक बल लगाने पर पदार्थ का प्रत्यास्थता का गुण समाप्त हो जाता है, प्रत्यास्थता की सीमा कहलाती है। तो ये भी याद रखिएगा, आप लोगों को याद रख लेना चाहिए। विकृति, किसी तार पर विरूपक बल लगाने पर उसकी प्रारंभिक लंबाई एल में वृद्धि स्मॉल एल होती है, तो आप देखेंगे स्मॉल एल अपॉन एल को विकृति कहते हैं। पिति बल, पिति एकांक क्षेत्रफल लगने लगाए गए बल को पिति बल कहते हैं। प्रत्यास्थता का यंग मापांक, पिति बल और विकृति के अनुपात को तार के पदार्थ की प्रत्यास्थता का यंग माप, मापांक कहते हैं। हुक का नियम भी आप लोगों ने सुना होगा। प्रत्यास्थता की सीमा में किसी वस्तु में उत्पन्न विकृति पर लगाए गए पिति बल के अनुक्रमानुपाती होता है। इस तरह से आप देखिए पिति बल अनुक्रमा अनुक्रमानुपाती विकृति या पिति बल अपॉन विकृति बराबर ई एक नियतांक है। ठीक है, प्रत्यास्थता का गुणांक। प्रत्यास्थता गुणांक का मान भिन्न भिन्न पदार्थों के लिए भिन्न भिन्न होता है। इसका एसआई मात्रक newton metre minus metre minus two होगा। ठीक है, और जिसमें पास्कल कहते हैं, जिसे पास्कल कहते हैं। यंग का प्रत्यास्थता गुणांक बाई, यदि विकृति अनुदैर्ध्य है तो प्रत्यास्थता गुणांक को यंग प्रत्यास्थता गुणांक कहते हैं। बाई बराबर आप देखें तो अनुदैर्ध्य प्रतिबल अपॉन अनुदैर्ध्य विकृति। यदि किसी आयतन में, यदि विकृति आयतन में हो तो उसे आयतन प्रत्यास्थता गुणांक के कहते हैं। अपूर्व अब अपरूपण विकृति के लिए इसे दृढ़ता गुणांक कहते हैं। ठीक है, सरल आवर्त गति, इन्हें भी देख लीजिए। आवर्त गति, एक निश्चित पथ पर गति करती हुई वस्तु जब एक निश्चित समय अंतराल के पश्चात बार बार अपनी पूर्व गति को दोहराती है तो इस प्रकार की गति को आवर्त गति कहते हैं। दोलन गति, किसी पिंड की साम्य स्थिति को कि इधर उधर गति करने को दोलन या कांपनिक गति कहते हैं। एक दोलन एक कंपन, दोलन करने वाले कण का अपना अपनी साम्य स्थिति के एक ओर जाना, फिर साम्य स्थिति में आकर दूसरी ओर जाना और पुनः साम्य स्थिति में वापस लौटना एक दोलन या कंपन कहलाता है। आवर्तकाल, आवर्तकाल की बात करें तो एक दोलन पूरा करते करने के समय को आवर्तकाल कहते हैं। आवृत्ति, कंपन करने वाली वस्तु की ये वस्तु एक सेकंड में जितना कंपन करती है उसे उसकी आवृत्ति कहते हैं। इसका ऐसा ही मात्रा खर्च होता है। यदि आवृत्ति एन और आवर्तकाल टी हो तो आप देखेंगे एन बराबर वन अपॉइंट टी होगा। सरल आवर्त गति भी आप लोगों ने सुना होगा।
यदि कोई वस्तु एक सरल रेखा पर मध्यमान स्थिति के इधर उधर इस प्रकार की गति करे कि वस्तु का त्वरण मध्यमान स्थिति से वस्तु के विस्थापन के अनुक्रमानुपाती हो तथा त्वरण की दिशा मध्यमान स्थिति की ओर हो, तो उसी की गति सरल आवर्त गति कहलाती है। सरल आवर्त गति की विशेषता। सरल आवर्त गति करने वाला कण जब अपनी मध्यमान स्थिति से गुजरता है तो उस पर कोई बल कार्य नहीं करता है, उसका त्वरण शून्य होता है, वेग अधिकतम होता है, गतिज ऊर्जा अधिकतम होती है, स्थितिक ऊर्जा शून्य होती है। तो सरल आवर्त गति की विशेषताएं हो गई है। सरल आवर्त गति करने वाला कण जब अपनी गति के अंत बिंदुओं से गुजरता है तो उसका त्वरण अधिकतम होता है, उस पर कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल अधिकतम होता है, गतिज ऊर्जा शून्य होती है, स्थितिक ऊर्जा अधिकतम होती है, वेग शून्य होता है। फिर आप लोगों ने सरल लोलक के बारे में भी सुना होगा। यदि एक भारहीन व लंबाई में ना बढ़ने वाली डोरी के निचले सिरे से पदार्थ के किसी पदार्थ के किसी गोल वस्तु भारी कण को लटकाकर डोरी को किसी दृढ़ आधार से लटका दें तो इस समायोजन को सरल लोलक कहते हैं। यदि लोलक को साम्य स्थिति में से थोड़ा विस्थापित कर छोड़ दें तो इसकी गति सरल आवर्त गति कहलाती है। इस तरह से आप देख सकते हैं टी बराबर two pi under root one upon eight, जहां एल आपकी एल है, माफ करिए, डोरी की प्रभावी लंबाई हो गया, जी आपका गुरुत्वीय त्वरण हो गया। तो ये भी आप देखिएगा, टी अनु अनुक्रमानुपाती एल अंडर रूट एल, लंबाई बढ़ने पर टी बढ़ जाता है जाएगा। यही कारण है कि यदि कोई लड़की झूला झूलती झूलते झूलते खड़ी हो जाती है तो उसका गुरुत्व केंद्र ऊपर उठ जाएगा और प्रभावी जो लंबाई घट जाएगी, जिससे झूले का आवर्तकाल घट जाएगा, झूला जल्द ही जल्द दोलन करेगा, जल्दी जल्दी, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। आवर्त काल लोलक के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, अतः झूलने वाली लड़की की बगल में कोई दूसरी लड़की आकर बैठ जाए तो आवर्तकाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। टी अनुक्रमानुपाती और आप देखेंगे under root L upon G, यानी किसी लोलक घड़ी को पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे ले जाए तो घड़ी का आवर्तकाल टी बढ़ जाता है और अर्थात घड़ी सुस्त हो जाती है क्योंकि पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान कम हो जाता है। यदि लोलक घड़ी के उपग्रह पर ले जाए तो वहां भारहीनता के कारण जी बराबर जीरो, अतः घड़ी का आवर्तकाल टी अनंत हो जाएगा और उपग्रह को लोलक घड़ी काम नहीं करेगी। गर्मियों में लोलक की लंबाई एल बढ़ जाएगी, उसका आवर्तकाल टी भी बढ़ जाएगा और घड़ी सुस्त हो जाएगी। सर्दियों में आप देखेंगे एल लंबाई कम हो जाने पर टी भी कम, टी भी समय भी कम हो जाएगा, लोलक घड़ी तेज चलने लगेगी। चंद्रमा पर लोलक घड़ी को ले जाने पर उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा क्योंकि चंद्रमा पर आप देखेंगे जी का मान पृथ्वी के जी के मान का एक अपॉन छः गुना होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं तरंग के बारे में। आखिर तरंग क्या होती है?
तरंग, तो तरंगों को आप लोग दो भागों में बांटा जाता है, एक तो यांत्रिक तरंग या एक है आपकी अयांत्रिक तरंग। ठीक है, यांत्रिक तरंग की बात करें तो वे तरंगें जो किसी पदार्थिक माध्यम ठोस, द्रव या फिर गैस में संचरित होती हैं, यांत्रिक तरंगें कहलाती हैं। यांत्रिक तरंगों को मुख्यतः दो भागों में बांटते हैं। देखिए तरंगें भी दो तरह की होती हैं, फिर आप देखेंगे यांत्रिक तरंगें भी दो तरह की होती हैं। एक तो आपका अनुदैर्ध्य तरंग है, एक अनुप्रस्थ तरंग है। अगर इसमें अनुदैर्ध्य तरंग की बात करें तो जब तरंग की तरंग गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के अनुदिश या समानांतर होती है तो ऐसी तरंगों को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण है। किसका? ध्वनि देखते हैं ना जो आप लोग, अनुदैर्ध्य तरंगों का है। अनुदैर्ध्य तरंगों का ध्रुवण नहीं होता है। अनुप्रस्थ तरंगों की बात करें तो जब तरंग गति की दिशा के माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के लंबवत होती है तो इस तरह की, इस प्रकार की तरंगों को अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं या अयांत्रिक तरंग या फिर विद्युत चुंबकीय तरंग कैसे कहते हैं? वैसी तरंगें जिनके संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, अर्थात तरंगें निर्वात में भी संच-, संचरित हो सकती हैं, उन्हें विद्युत चुंबकीय या अयांत्रिक तरंग कहते हैं। सभी विद्युत चुंबकीय तरंगों का तरंगें एक ही चाल से चलती हैं तो प्रकाश को चाल के बराबर होती हैं। सभी विद्युत चुंबकीय तरंगें फोटोन की बनी होती हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों का तरंग दैर्ध्य परस, परस परिसर 10 की पावर माइनस चौदह मीटर से लेकर 10 की पावर 4 मीटर तक होता है। विद्युत चुंबकीय तरंगों के गुण की बात करें तो ये उदासीन होती हैं या अनुप्रस्थ होती हैं या प्रकाश के वेग से गमन करती हैं। इसके पास ऊर्जा और संवेग होता है और इसकी अवधारणा मैक्सवेल द्वारा के द्वारा प्रतिपादित किया गया। किसके? मैक्सवेल के। फिर आती है तरंग गति। किसी कारक द्वारा उत्पन्न विक्षोभ के आगे बढ़ने की क्रिया को, प्रक्रिया को तरंग गति कहते हैं। कंपन की कला। आवर्त गति में कंपन करते हुए किसी कण के किसी क्षण पर स्थिति तथा गति की दिशा को जिस राशि द्वारा निरूपित किया जाता है उसे उस क्षण पर कंपन की कला कहते हैं। और विद्युत चुंबकीय प्रमुख विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। ये विद्युत चुंबकीय तरंगे हो गए, इनकी खोजकर्ता हो गए तरंग दैर्ध्य परिचय में, आवृत्ति परिचय में, एच जेड के और उपयोग इनका। जैसे गामा किरणों की बात करें तो इसके खोजकर्ता रहे हैं पॉल विल, विलार्ड और इसकी तरंग दैर्ध्य परिचय में देखें तो 10 की पावर माइनस चौदह मीटर से आप देखें दस की पावर माइनस दस मीटर। और आवृत्ति परिचय में एच जेड हर्ट्ज में तो दस की पावर बीस से दस की पावर अठारह। और इसकी वेधन क्षमता अत्यधिक होती है, इसका उपयोग नाभिकीय अभिक्रिया या कृत्रिम रेडियोधर्मिता में किया जाता है। ये उदाहरण कई बार पूछ लेता है इनका उपयोग। एक्स किरणें, इसके एक्स किरण के खोज करता रहे रॉन्टजन, और दस की पावर माइनस दस से दस की पावर माइनस आठ मीटर तक इनकी तरंग दैर्ध्य परिचय में रहती है। और आवृत्ति परिचय एच जेड में आप देखेंगे दस की पावर अठारह से दस की पावर सोलह तक। और चिकित्सा औद्योगिक क्षेत्र में इसका उपयोग किया जाता है एक्स किरणों का। पराबैंगनी किरणें रिटर इसकी खोज करता थे दस की पावर माइनस आठ से दस की पावर माइनस सात तक। और आवृत्ति परिचय में अगर आप देखें तो हर्ट्ज में तो दस की पावर सोलह से दस की पावर चौदह तक। सिकाई करने, विकास विद्युत प्रभाव को उत्पन्न करने, बैक्टीरिया को नष्ट करने में पराबैंगनी किरणों का उपयोग होता है। फिर आप देखेंगे दृश्य विकिरण, ये इसकी खोज न्यूटन ने की थी। और इसमें अगर तरंग दैर्ध्य परिचय में देखें तो तीन दशमलव नौ इंटू दस की पावर माइनस सात मीटर से सात दशमलव आठ इंटू दस की पावर माइनस सात मीटर तक। और आवृत्ति परीक्षण एच जे जेड में देखें तो दस की पावर चौदह से दस की पावर बारह तक। इससे हमें वस्तुएं दिखलाई पड़ती हैं। आवृत विकिरण की बात करें तो हार्सेल ने इसकी खोज की थी दशमलव सात दशमलव आठ इंटू दस की पावर माइनस सात से दस की पावर माइनस तीन तक। और आवृत्ति परीक्षण में देखें तो दस की पावर बारह से दस की पावर दस तक। एक किरणें ऊष्मीय विकिरणें हैं, ये जिस वस्तु पर पड़ती हैं उसका ताप बढ़ जाता है। इसका उपयोग कुहरे में फोटोग्राफी करने एवं रोगियों की सिकाई करने में किया जाता है। लघु रेडियो तरंगे या फिर इन्हें आप लोग हर्ट्जियन तरंगे कहते हैं, हेनरिक हर्ट्ज ने इसकी खोज की थी। दस की पावर माइनस तीन एम से आप देखें एक एम तक। और आवृत्ति परिषद में देखें तो दस की पावर दस से दस की पावर आठ तक। रेडियो, टेलीविजन, टेलीफोन में इसका उपयोग किया जाता है। दीर्घ रेडियो तरंगें, इसकी खोज मार्कोनी ने की थी, एक एम से दस की पावर चार एम तक। और इसमें आवृत्ति परिषद में देखें तो दस की पावर छः से दस की पावर चार तक। रेडियो टेलीविजन में उपयोग होता है इनका। गामा किरणों का नामकरण रदरफोर्ड ने किया था और दस की पावर माइनस तीन मीटर से दस की पावर माइनस टू दो पावर माइनस टू की तरंगें सूक्ष्म तरंगें कहलाती हैं। तो इन्हें भी इनके उपयोग खासकर याद रखिए और इनका खोज करता कौन रहा है इस पर भी आप लोगों को थोड़ा याद रखना होगा, क्योंकि इन्हीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। निम्न तरंगें विद्युत चुंबकीय नहीं है, जैसे कैथोड कैथोड किरणें, कैनाल किरणें, अल्फ अल्फा किरणें, बीटा किरणें, ध्वनि तरंगें, पराश्रव्य तरंगें। आयाम क्या होता है? दोलन करने वाली वस्तु अपनी साम्य स्थिति की किसी भी ओर जितनी अधिक से अधिक दूरी तक जाती है तो उस दूरी को दोलन का आयाम कहते हैं। तरंग दैर्ध्य, तरंग गति में समान कला में उत्पन्न करने वाले दो क्रमागत कणों के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं। इसे ग्रीक अक्षर लैम्डा से व्यक्त किया जाता है और अनुप्रस्थ तरंगों में दो पास-पास की तरंगों अथवा गर्तों के बीच की दूरी तथा अनुदैर्ध्य तरंगों में क्रमागत दो संपीड़नों या विरलनों के बीच की दूरी को दूरी तरंग दैर्ध्य कहलाती है। सभी प्रकार की तरंगों में तरल की चाल, तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति के बीच निम्न संबंध होता है। तरंग चाल आवृत्ति इंटू तरंग दैर्ध्य, ठीक है, इस तरह से आप लोग याद रखिएगा। फिर ध्वनि तरंगें, ये क्या होती है? ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगें होती हैं। ध्वनि तरंगों की आवृत्ति परिचय की बात करें तो अवश्रव्य तरंगें 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली तरंगें ध्वनि तरंगों को अवश्रव्य तरंगें कहते हैं। इसे हमारा कान सुन नहीं सकता है। इस प्रकार की तरंगों को बहुत बड़े आकार के स्रोतों से उत्पन्न किया जा सकता है। श्रव्य तरंगें ये 20 हर्ट्ज से आप देखेंगे 20,000 हर्ट्ज तक के बीच की आवृत्ति तरंगों को श्रव्य तरंगें कहते हैं। इन्हें, इन तरंगों को हमारा कान सुन सकता है। एक क्वेश्चन पूछ लिया एक बार, कई बार, कई परीक्षाओं में। पराश्रव्य तरंगें 20,000 से हर्ट्ज से ऊपर आप जाइए कि आवृत्ति वाली तरंगों को पराश्रव्य तरंगें कहते हैं। मनुष्य के कान से नहीं सुन सकते हैं, परंतु कुछ जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ आदि से सुन सकते हैं। इन तरंगों को गाल्टन की सीटी के द्वारा तथा दाब विद्युत प्रभाव की विधि द्वारा क्वार्ट्ज के क्रिस्टल के कंपनों से उत्पन्न करते हैं। और इन तरंगों की आवृत्ति बहुत ऊंची होने के कारण इनसे बहुत अधिक ऊर्जा होती है। साथ ही इनका तरंग दैर्ध्य छोटी होने तरंग दैर्ध्य छोटी होने के कारण इन्हें एक पतले किरण पुंज के रूप में बहुत दूर तक भेजा जा सकता है। अगर पराश्रव्य तरंगों के उपयोग की बात करें, संकेत भेजने में इनका उपयोग होता है, समुद्र की गहराई का पता लगाने में, कीमती कपड़ों, वायुयान, घड़ियों के पुर्जों को साफ करने में, कल कारखानों की चिमनियों से कलिक हटाने में, दूध के अंदर के हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करने में, गठिया रोग के उपचार और मस्तिष्क के ट्यूमर का पता लगाने में पराश्रव्य तरंगों का उपयोग होता है। पूछ लेगा आपसे कि समुद्र की गहराई का पता लगाने के लिए कौन सी तरंगों का उपयोग होता है, तो पराश्रव्य तरंगों का, इनके उपयोग जरूर याद रखिएगा। फिर आता है आपका ध्वनि की चाल। ये ध्वनि क्रिकेटर की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल भिन्न भिन्न होती है, अलग अलग होती है। किसी माध्यम में ध्वनि की चाल मुख्यतः माध्यम की प्रत्यास्थता और घनत्व पर निर्भर करती है। ध्वनि की चाल सबसे अधिक ठोस में होती है, उसके बाद द्रव में होती है, उसके बाद गैस में होती है। तो अगर आपसे पूछे कि ध्वनि की चाल सबसे अधिक काहे में होती है, तो याद रखिए ठोस में होती है, उसके बाद द्रव में होती है। और वायु में ध्वनि की चाल देखें तो 332 मीटर प्रति सेकंड, जल में ध्वनि की चाल चौदह सौ तिरासी मीटर प्रति सेकंड, लोहे में ध्वनि की चाल आप देखेंगे 5130 मीटर प्रति सेकंड। देख रहे हैं ठोस में सबसे ज्यादा दिखाई दे रही है। जब ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो ध्वनि की चाल और तरंग दैर्ध्य बदल जाती है, जबकि आवृत्ति नहीं बदलती। किसी माध्यम में ध्वनि की चाल आवृत्ति पर निर्भर नहीं करती है। किस पर? आवृत्ति पर निर्भर नहीं करती है ये।
ध्वनि की चाल पर दाब का प्रभाव, ध्वनि की चाल पर दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, अर्थात दाब घटाने या बढ़ाने पर ध्वनि की चाल अपरिवर्तित रहती है। ध्वनि की चाल पर ताप के प्रभाव की बात करें तो माध्यम का ताप बढ़ाने पर इसकी ध्वनि की चाल बढ़ जाती है। वायु में प्रति एक डिग्री सेंटीग्रेड ताप बढ़ाने पर आप देखेंगे ध्वनि की चाल जीरो दशमलव इकसठ मीटर प्रति सेकंड बढ़ जाएगी। ध्वनि की चाल पर आर्द्रता का प्रभाव, नमी युक्त वायु का घनत्व शुष्क वायु के घनत्व से कम होता है, अतः शुष्क वायु की अपेक्षा नमी युक्त वायु में ध्वनि की चाल अधिक होती है। ये आप देखिए विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल की बात हो रही, माध्यम हो गया, ध्वनि की चाल मीटर प्रति सेकंड में हो रही है, ठीक है। जैसे वायु में तीन सौ बत्तीस, हाइड्रोजन में बारह सौ उन्यासी, कार्बन डाइऑक्साइड में दो सौ साठ, भाप में सौ डिग्री सेल्सियस में चार सौ चार, अल्कोहल में बारह सौ तेरह और जल में चौदह सौ तिरासी, समुद्र जल में पंद्रह सौ तैंतीस, पारा में चौदह सौ पचास, कांच में पाँच हज़ार छः सौ चालीस, एल्यूमिनियम में छः हज़ार चार सौ बीस, लोहा में पाँच हज़ार एक सौ तीस। एल्यूमिनियम में सबसे ज़्यादा है, देख रहे हैं। कांच में फिर आप देखिए लोहा में, अगर इनमें आपका उदाहरण आ जाए पूछ ले क्वेश्चन कि कांच, एल्यूमिनियम और लोहा में सबसे ज़्यादा ध्वनि की चाल किसमें होती है, तो आपको बता दूँ है एल्यूमिनियम में, फिर उसके बाद आपकी कांच में, फिर लोहा में, ठीक है। ध्वनि के लक्षण की बात करें अगर इसके, तो आप देखें कि ध्वनि के मुख्यतः तीन तरह के लक्षण, प्रबलता, तारत्व, गुणता। प्रबलता की बात करें तो प्रबलता ध्वनि का अभिलक्षण है, जिसके कारण कोई ध्वनि तेज या मंद सुनाई देती है। ध्वनि की प्रबलता स्तर व्यक्त करने का मात्रक फोन है। तारत्व की बात करें तो तारत्व ध्वनि का वह लक्षण है जिसमें ध्वनि को मोटी या पतली कहा जाता है। तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। ध्वनि की आवृत्ति अधिक होने पर तारत्व अधिक होता है, ध्वनि पतली होती है। वह आवृत्ति कम होने पर तारत्व कम होता है, ध्वनि मोटी हो जाती है। गुणता, इसमें आप ध्वनि का वह लक्षण जिसके कारण हमें समान प्रबलता तथा समान तारत्व की ध्वनियों में अंतर प्रतीत होता है। ध्वनि की गुण एक तरह से गुणता कहला। ध्वनि की गुणता सना, सनादि स्वरों की संख्या, क्रम तथा अपेक्षित तीव्रता पर निर्भर करती है। ध्वनि की तीव्रता की बात करें, माध्यम के किसी बिंदु पर ध्वनि की तीव्रता उस बिंदु पर एकांक क्षेत्रफल से प्रति सेकंड तल के लंबवत गुजरने वाली ऊर्जा के बराबर होती है। और ध्वनि की तीव्रता व्यक्त करने का मात्रक बेल है। और ध्वनि की निरपेक्ष तीव्रता को वाट की पावर माइनस टू में व्यक्त करते हैं। बेल एक मात्रक है और अतः व्यवहार में इससे से छोटा मात्रक डेसिबल प्रयुक्त होता है, जो बेल का दसवां भाग होता है, बेल का दसवां भाग होता है। ध्वनि की तीव्रता स्रोत से दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, आयाम के वर्ग के अनुक्रमानुपाती, आवृत्ति वर्ग के अनुक्रमानुपाती, माध्यम के घनत्व के अनुक्रमानुपाती होती है। मनुष्य की अधिकतम श्रव्यता सीमा पंचानवे डेसिबल होती है। इससे अधिक तीव्रता की ध्वनि को मनुष्य नहीं सुन सकता है। तो ये सामान्यतः क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। प्रबलता और ध्वनि की तीव्रता में संबंध। प्रबलता आप देखेंगे व्युत्क्रमानुपाती लॉग आई, जहां आई अब ध्वनि की तीव्रता हो गया। प्रबलता और ध्वनि की तीव्रता में अंतर क्या है? ये प्रबलता हो गया, ध्वनि की तीव्रता। प्रबलता ध्वनि की वह अभिलक्षण है जिसके कारण ध्वनि तेज या मंद सुनाई देती है। ध्वनि की तीव्रता ध्वनि ऊर्जा का वह परिमाण है जो ध्वनि संचरण की दिशा के लंबवत खींची गई इकाई क्षेत्रफल से प्रति सेकंड गुजरती है। प्रबलता चेतना संबंधी है, ध्वनि की तीव्रता वस्तुनिष्ठ है। प्रबलता को मापा नहीं जा सकता है, ध्वनि की तीव्रता को मापा जा सकता है। प्रबलता सुनने वाले के कान की सुग्राहिता पर निर्भर करती है, ध्वनि की तीव्रता सुनने वाले के कानों की सुग्राहिता पर निर्भर करता है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। ध्वनि स्रोत से दूर किसी बिंदु पर ध्वनि की तीव्रता समान होती है। दूसरी ओर आप देखिए प्रबलता उस बिंदु पर अलग अलग व्यक्तियों के लिए अलग अलग होती है, क्योंकि प्रबलता व्यक्ति की कान की सुग्राहिता पर निर्भर करता है। प्रतिध्वनि, जब ध्वनि तरंगें दूर स्थित किसी दृढ़ टावर या पहाड़ से टकराकर परावर्तित होती हैं तो इस पर इस परावर्तित ध्वनि को प्रतिध्वनि कहते हैं। प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम 17 मीटर 16.6 मीटर के लगभग दूरी होनी चाहिए। कान पर ध्वनि का प्रभाव वन अपॉन दस सेकेंड तक रहता है। पृथ्वी के अपवर्तन के कारण ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में दूरी तक सुनाई देती है। आप लोग दिन के चिल्ला लीजिए, कम दूरी तक सुनाई देगा जाएगी आवाज, और रात में आप देखते हैं दूर तक जाता है। अनुनाद, जब किसी वस्तु के कंपन की स्वाभाविक स्वाभाविक आवृत्ति किसी चालक बल के कंपनों की आवृत्ति के बराबर होती है तो वस्तु वह वस्तु बहुत अधिक आयाम से कंपन करने लगती है। इस घटना को अनुपात कहते हैं। इसे कह, क्या कहते हैं? इस घटना को अनुनाद कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुनाद कहते हैं। ठीक है। और ध्वनि का व्यतिकरण, ध्वनि का व्यतिकरण, जब समान आवृत्ति या आयाम की दो ध्वनि तरंगें एक साथ किसी बिंदु पर पहुंचती हैं तो उस बिंदु पर ध्वनि ऊर्जा का पुनः वितरण हो जाता है और इस घटना को ध्वनि का व्यतिकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यतिकरण कहते हैं। और यदि दोनों तर, दोनों तरंगें उस बिंदु पर एक ही कला में पहुंचती हैं तो वहां ध्वनि की तीव्रता अधिकतम होती है, इसे संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। और यदि दोनों तरंगें विपरीत कला में पहुंचती हैं तो वहां पर तीव्रता न्यूनतम होती है, इसे विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। क्या? विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। ध्वनि का विवर्तन की बात करें तो ध्वनि का तरंग दैर्ध्य एक मीटर की कोटि का होता है और अतः जब इसी कोटि का कोई अवरोध ध्वनि के मार्ग में आता है तो ध्वनि अवरोध के किनारे से मुड़कर आगे बढ़ जाती है। इस घटना को ध्वनि का विवर्तन कहते हैं। डॉपलर प्रभाव, जब किसी ध्वनि स्रोत एवं श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो श्रोता को ध्वनि की आवृत्ति उसकी वास्तविक आवृत्ति से अलग सुनाई पड़ती है, इसे ही डॉपलर प्रभाव कहते हैं। आप देखिए मैक संख्या, किसी माध्यम में किसी पिंड की चाल तथा उसी माध्यम में चाल ताप एवं दाब की उन्हीं परिस्थितियों में ध्वनि की चाल के अनुपात को उस वस्तु की उस माध्यम में मेक मैक संख्या कहते हैं। यदि मैक संख्या एक से अधिक है तो पिंड की चाल पराध्वनिक कहलाती है। यदि मैक संख्या पाँच से अधिक है तो ध्वनि की चाल अति पराध्वनिक कहलाती है। प्रघाती तरंगें, जब पिंड की चाल पराध्वनिक हो जाती है तो वह अपने पीछे माध्यम में शंक्वाकार विक्षोभ छोड़ती है और इस विक्षोभ के संचरण को ही प्रघाती तरंगें कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रघाती तरंगें कहते हैं। ऊष्मा, अब ऊष्मा के बारे में बात कर लेते हैं। ऊष्मा क्या होता है? इसमें देखेंगे तो ऊष्मा, हीट, यह वह ऊर्जा है जो एक वस्तु से दूसरी वस्तु में केवल तापांतर के कारण स्थानांतरित होता है। किसी वस्तु किसी वस्तु में निहित ऊष्मा उस वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करती है। यदि कार्य W ऊष्मा Q में बदलता है तो W अपन Q, जहां J या W बराबर J U Q होगा, है ठीक है, जहां J आपका एक नियतांक है जिसे ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक भी कहते हैं। J का मान चार दशमलव एक सौ छियासी जूल प्रति कैलोरी होता है। इसका तात्पर्य है कि यदि चार दशमलव एक आठ छः जूल का यांत्रिक कार्य किया जाए तो ऊष्मा उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा की एक मात्रा एक कैलोरी होगी। कितनी? एक, एक कैलोरी होगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ऊष्मा के मात्रक की बात करें तो ऊष्मा का एसआई मात्रक जूल है। इसके लिए निम्न मात्रक का प्रयोग भी होता है। कैलोरी, एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को एक कैलोरी को क्या, क्या कहते हैं? कैलोरी कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कैलोरी, एक ग्राम शुद्ध जल का ताप चौदह दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से अब देखिए पंद्रह दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को एक कैलोरी कहा जाता है। ब्रिटिश थर्मल यूनिट, एक पाउंड जल का ताप एक डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर के लिए बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को एक बी ब्रिटिश थर्मल यूनिट कहते हैं। तो ये अलग अलग एक तरह से मापन हो गई इनकी। विभिन्न मात्रक में संबंध, बीटी आप देखिए ब्रिटिश जो थर्मल यूनिट है इसमें आप देखिए कैलोरी पाँच दो सौ बावन कैलोरी, एक कैलोरी बराबर आप देखेंगे चार दशमलव एक सौ छियासी जूल, एक किलो कैलोरी बराबर आप देखेंगे एक चार हज़ार एक सौ छियासी जूल बराबर एक सौ एक हज़ार कैलोरी। ठीक है, चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। ताप, टेम्परेचर आप लोग सुने हैं। ताप वह भौतिक कारक है जो वस्तु से दूसरी वस्तु में ऊष्मीय ऊर्जा के प्रवाह की दिशा निश्चित करता है, जिस कारण से ऊर्जा स्थानांतर होती है उसे ताप कहते हैं।
तापमापन, तापमापी, ताप मापने के लिए जो उपकरण प्रयोग में लाया जाता है उसे तापमापी कहते हैं। निम्न प्रकार के ताप पैमाने प्रचलित हैं। सेल्सियस पैमाना, ठीक है, सेल्सियस पैमाना, इस पैमाने का आविष्कार स्वीडन के वैज्ञानिक थे सेल्सियस ने किया था, इसी नाम पर इनका सेल्सियस नाम रख दिया गया। इस पैमाने में हिमांक को जीरो डिग्री सेल्सियस व भाप बिंदु को सौ डिग्री सेल्सियस अंकित किया जाता है और इनके बीच की दूरी को सौ बराबर भागों में बांट देते हैं। प्रत्येक भाग को एक डिग्री सेल्सियस कहते हैं। फॉरेनहाइट पैमाना, इसका आविष्कार जर्मन वैज्ञानिक फॉरेनहाइट ने किया था। इसका हिमांक बत्तीस डिग्री फॉरेनहाइट से भाप बिंदु दो सौ बारह डिग्री फॉरेनहाइट, इसके बीच की दूरी आप देखेंगे एक सौ अस्सी बराबर भागों में बांटी दी जाती है। रोमर पैमाना, इसका हिमांक आप देखेंगे जीरो डिग्री रोमर, भाप बिंदु अस्सी डिग्री रोमर आप देखेंगे इसके बीच का भाग, भाग अस्सी बराबर भागों में बांट दिया जाता है। केल्विन पैमाना, इसमें हिमांक, हिमांक दो सौ तिहत्तर के से आप देखेंगे केल्विन से भाप बिंदु दो सौ तिहत्तर है और इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी को सौ समा, सौ समान सौ भागों में विभाजित किया जाता है। चारों पैमानों में संबंध इस तरह से आप देख सकते हैं। सेल्सियस माइनस जीरो अपॉन सौ बराबर फॉरेनहाइट, एफ माइनस बत्तीस अपॉन अस्सी, आर माइनस जीरो अस्सी, इसमें के माइनस दो सौ तिहत्तर सौ, ये चारों में संबंध है, इनसे निकाल भी सकते हैं एक दूसरे का। परम शून्य क्या है? सिद्धांत रूप से अधिकतम ताप की कोई सीमा नहीं होती है, परंतु निम्नतम ताप की सीमा है। किसी भी वस्तु का ताप माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री, दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेल्सियस से कम नहीं हो सकता है और इसे परम शून्य ताप कहते हैं। केल्विन पैमाने पर यह जीरो डिग्री, माफ करिए जीरो केल्विन रख लिखते हैं और जीरो केल्विन बराबर आप देखें माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेल्सियस एवं दो सौ तिहत्तर दशमलव सोलह केल्विन बराबर जीरो डिग्री सेल्सियस। पहले सेल्सियस पैमाने को सेंटीग्रेड पैमाना कहा जाता था। आप कह सकते हैं कि जो सेल्सियस पैमाना देखते हैं ना, ऐसे ही आप लोग सेंटीग्रेड कहते थे। केल्विन में व्यक्त ताप में डिग्री नहीं लिखा जाता है, आप सभी देख रहे देख भी रहे होंगे यहाँ, देखिए यहाँ नहीं लिखा गया है। पारा माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर जमता है और अतः इससे निम्न ताप ज्ञात करने के लिए एल्कोहल तापमापी का प्रयोग किया जाता है। एल्कोहल माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर जमता है। द्रवमापी, पारा तापमापी लगभग माइनस तीस डिग्री सेल्सियस से तीन सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक के ताप मापने के लिए प्रयुक्त होता है द्रव तापमापी। पारा थर्मामीटर का आविष्कार फॉरेनहाइट ने किया था, इस आविष्कारक को भी याद रखिएगा। गैस तापमापी, इस प्रकार के तापमापियों में स्थिर आयतन हाइड्रोजन गैस तापमापी से पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक के ताप को मापा जा सकता है। हाइड्रोजन की जगह नाइट्रोजन गैस लेने पर पंद्रह हजार, माफ करिए पंद्रह सौ, एक हजार पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक के ताप का मापन किया जाता है। प्लेट निम्न प्रतिरोध तापमापी, इसके द्वारा आप देखेंगे माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से बारह सौ डिग्री सेल्सियस तक के तापमान को मापा जाता है। इन्हें जरूर याद रखिए, पूछा जा सकता है।
तापयुक्त युग्म तापमापी, इसका उपयोग माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से सोलह सौ डिग्री सेल्सियस तक के तापों को मापा जा सकता है। पूर्ण विकिरण तापमापी, इस तापमापी से दूर स्थित वस्तु के ताप को मापा जा सकता है, जैसे सूर्य का ताप। इसके द्वारा प्रायः सौ डिग्री सेल्सियस से ऊंचे ताप ही मापे जाते हैं और इससे नीच, नीचे का ताप नहीं, क्योंकि इससे इससे कम ताप की वस्तुएं ऊष्मीय विकिरण उत्सर्जित नहीं करती हैं। और यह तापमापी स्टीफन के नियम पर आधारित है, जिसके अनुसार आप देखेंगे उच्च ताप पर किसी वस्तु से उत्सर्जित विकिरण की मात्रा इसके परम ताप के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होती है। और क्लिनिकल थर्मामीटर का आविष्कार सर थॉमस क्लिफोर्ड एल्बर्ट ने किया था। सर थॉमस क्लिफोर्ड एल्बर्ट ने। विशिष्ट ऊष्मा, किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा, ऊष्मा की वह मात्रा है जो उस पदार्थ के एकांक द्रव्यमान में एकांक ताप वृद्धि उत्पन्न करती है। इसे प्रायः सी द्वारा व्यक्त किया जाता है। और विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक जूल किलोग्राम आप देखेंगे केल्विन इस तरह से आपका रहेगा। एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए एक कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अतः जल की विशिष्ट ऊष्मा धारिता एक कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस में होता है। जल की विशिष्ट ऊष्मा धारिता अन्य पदार्थों की तुलना में सबसे अधिक होती है। जैसे आप देखिए कुछ पदार्थों की विशिष्ट ऊष्मा या विशिष्ट ऊष्मा धारिता बर्फ की 2100, पारा की 140, लेड की आप देखिए 130, लोहा की 400, लोहा की कितनी 460, केरोसिन की आप देखिए 210, जल की 4200, 4200। ऊष्मीय पेशाव प्रसार, किसी वस्तु को गर्म करने पर उसकी लंबाई क्षेत्रफल आयतन में वृद्धि होती है। लंबाई में वृद्धि की माप रेखीय प्रसार गुणांक अल्फा, क्षेत्रफल में वृद्धि की माप क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बीटा, और आयतन में वृद्धि को आयतन में आप देखेंगे गामा द्वारा व्यक्त किया जाता है। अल्फा गामा बीटा में संबंध, अल्फा बीटा गामा में संबंध अगर आप देखें तो अल्फा अनुपाते बीटा अनुपाते गामा एक बराबर आप देखेंगे एक तरह से एक अनुपाते दो अनुपाते तीन, ठीक है। तो बीटा बराबर टू अल्फा ए टू अल्फा और गामा बराबर थ्री अल्फा। जल जल का असमान प्रसार, प्रयास सभी द्रव गर्म किए जाने पर आयतन में बढ़ते हैं, परंतु जल जीरो डिग्री से चार डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर आयतन में घटता है, और आप देखेंगे चार डिग्री सेल्सियस के बाद गर्म करने पर आयतन में बढ़ना शुरू कर देता है। इसका अर्थ है कि चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। ऊष्मा का संचरण, ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के को ऊष्मा का संचरण कहते हैं। इसकी तीन विधियां हैं, चालन, संवहन, विकिरण, ठीक है।
और चालन की बात करें तो चालन के द्वारा ऊष्मा पदार्थ में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पदार्थ के कणों को अपने स्थान का परिवर्तन किए बिना पहुंचाती है। ठोस में ऊष्मा का ऊष्मा का संचरण चालन विधि द्वारा होता है। संवहन, इस विधि के में ऊष्मा का संचरण पदार्थ के कणों में के स्थानांतरण के द्वारा होता है। इस प्रकार पदार्थों, पदार्थ के कणों के स्थानांतरण से धाराएं बहती हैं, जिन्हें संवहन धाराएं कहते हैं। इस विधि में ऊष्मा की हानि सबसे तेज गति से होती है। गैसों द्रवों में ऊष्मा का संचरण संवहन द्वारा होता है, द्वारा ही होता है। वायुमंडल में संवहन विधि के द्वारा ही गर्म होता है। विकिरण, इस विधि में ऊष्मा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर बिना किसी माध्यम की सहायता के तथा बिना माध्यम को गर्म किए विकास की चाल से सीधी रेखा में संचरित होती है। तो ये भी याद रखना चाहिए हमें। क्या करना चाहिए? याद रखना चाहिए। न्यूटन का शीतलन नियम, समान अवस्था रहने पर विकिरण द्वारा किसी वस्तु के ठंडे होने की दर वस्तु तथा उसके चारों ओर के माध्यम के तापांतर के अनुक्रमानुपाती होती है और अतः वस्तु जैसे जैसे ठंडी होती होती जाएगी उसके ठंडे होने की दर कम होती जाएगी। क्रिकहॉफ का नियम, इसके अनुसार अच्छे अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जक होते हैं। अंधेरे कमरे में यदि एक काली और एक सफेद वस्तु को समान ताप पर गर्म करके रखा जाए तो काली वस्तु अधिक विकिरण उत्सर्जित करेगी और काली वस्तु अंधेरे में अधिक चमकेगी। स्टीफन के नियम की बात करें तो किसी किसी वस्तु का उत्सर्जन क्षमता ई उसके परम ताप टी के चौथे घात के अनुक्रमानुपाती होता है। इस तरह से आप देख सकते हैं ई ई अनुक्रमानुपाती टी की पावर फोर या ई बराबर आप देखिए कि ये आपका नियतांक है और जिसे स्टीफन नियतांक कहते हैं आप लोग। अवस्था परिवर्तन या गुप्त ऊष्मा, निश्चित ताप पर पदार्थ का एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तित होना अवस्था परिवर्तन कहलाता है। अवस्था परिवर्तन परिवर्तन में पदार्थ का ताप नहीं बदलता। त्रिक बिंदु, वह बिंदु जिस पर तीनों अवस्थाएँ ठोस, तरल और गैस तीनों एक साथ पाई जाती हैं, उन्हें त्रिक बिंदु कहते हैं। गलनांक, निश्चित ताप पर ठोस का द्रव में बदलना, ठोस का द्रव में बदलना गलनांक कहलाता है। इससे तथा इस निश्चित ताप को ठोस का गलनांक कहते हैं। हिमांक, निश्चित ताप पर द्रव का ठोस में बदलना ही हिमीकरण कहलाता है। इस निश्चित ताप को द्रव का हिमांक कहते हैं। प्रायः गलनांक हिमांक बराबर होते हैं। और जो पदार्थ ठोस से द्रव में बदलने पर सिकुड़ते हैं, जैसे बर्फ हो गया, उनका गलनांक दाब बढ़ाने पर घटता है और जो पदार्थ ठोस से द्रव में बदलने पर फैलते हैं उनका गलनांक दाब बढ़ाने पर बढ़ता है। अशुद्धि मिलाने से, जैसे बर्फ में नमक मिलाने पर गलनांक घटता है। क्वथनांक, निश्चित ताप पर द्रव का वाष्प में बदलना वाष्पन कहलाता है और इस निश्चित ताप को द्रव का क्वथनांक कहते हैं। संघनन, निश्चित ताप पर वाष्प का द्रव में बदलना संघनन कहलाता है। प्रायः क्वथनांक और संघनन ताप समान होता है। दाब बढ़ाने पर क्वथनांक बढ़ता है और दाब घटाने पर आप देखेंगे क्वथनांक घट जाता है। इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। प्रेशर कुकर में दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, जिससे जल की गुप्त ऊष्मा का मान बढ़ जाता है, फलस्वरूप खाना जल्दी पक जाता है। इसके विपरीत पहाड़ों पर जब दाब कम होने के कारण क्वथनांक घट जाता है।
और इसलिए खाना देरी से पकता है। अशुद्धि मिलाने से भी द्रव का क्वथनांक बढ़ता है। गुप्त ऊष्मा, नियत ताप पर पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है, इसे ही आप लोग पदार्थ की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। गलन की गुप्त ऊष्मा, नियत ताप पर ठोस के एकांक द्रव्यमान को द्रव में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को ठोस की गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। बर्फ के लिए गलन की ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा का मान अस्सी अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम है। और बाष्पन की गुप्त ऊष्मा की बात करें तो नियत ताप पर द्रव के एकांक द्रव्यमान को बाष्प में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को द्रव की बाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। जल के लिए बाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मान 540 कैलोरी प्रति ग्राम है, 540, ठीक है। यदि पदार्थ की गुप्त ऊष्मा L तो पदार्थ के M द्रव्यमान की अवस्था परिवर्तन के लिए आवश्यक ऊष्मा Q बराबर ML। गुप्त ऊष्मा का एसआई मात्रक जूल प्रति किलोग्राम है। उबलते जल की अपेक्षा भाप से जलने पर अधिक कष्ट होता है, क्योंकि जल की अपेक्षा भाप की गुप्त ऊष्मा अधिक होती है। जी जीरो डिग्री सेल्सियस पर पिघलती बर्फ में कुछ नमक सोरा मिलाने से बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस से घटकर माइनस बाईस डिग्री सेल्सियस तक कम हो जाता है। और ऐसे मिश्रण को हिम मिश्रण कहते हैं। इस मिश्रण का उपयोग कुल्फी, आइसक्रीम आदि बनाने में किया जाता है। बाष्पीकरण, द्रव के खुली सतह से प्रत्येक धाप पर धीरे धीरे द्रव का अपने बाष्प में बदलना बाष्पीकरण कहलाता है। अथवा किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व उसके बाष्प में बदलने की प्रक्रिया को बाष्पीकरण कहते हैं। प्रशीतक, प्रशीतक में आप देखें तो बाष्पीकरण द्वारा ठंडक उत्पन्न होती है। तांबे की एक बाष्प कुंडली में द्रव फियोन भरा रहता है जो बाष्पीकृत होकर ठंडक उत्पन्न करता है। अपेक्षित आर्द्रता, किसी दिए हुए ताप पर वायु में किसी आयतन में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा तथा उसी ताप पर उसी आयतन की वायु की संतृप्त करने के लिए आवश्यक जल मास की जल बाष्प की मात्रा के अनुपात को अपेक्षित आर्द्रता कहते हैं। इस अनुपात को 100 से गुना करते हैं क्योंकि अपेक्षित आर्द्रता को प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है, इसकी कोई इकाई नहीं होती है। अपेक्षित आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर हाइग्रोमीटर नामक यंत्र का इस्तेमाल करते हैं। ये भी क्वेश्चन आप देखिए कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। नियत नियत जलवाष्प पर दाब बढ़ने पर अपेक्षित आर्द्रता घट जाती है। ओस बनने के लिए 100% अपेक्षित आर्द्रता होनी चाहिए। वातानुकूलन, सामान्य मनुष्य के स्वास्थ्य व अनुकूलन जलवायु के लिए निम्न परिस्थितियां होनी चाहिए। ताप 23 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस, अपेक्षित आर्द्रता 60 से 65 के बीच, वायु की गति जीरो दशमलव पचहत्तर मीटर प्रति मिनट से दो दशमलव पाँच मीटर प्रति मिनट, ठीक है। ऊष्मा गतिकी, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम मुख्यतः ऊर्जा संरक्षण को प्रदर्शित करता है। इस नियम के अनुसार किसी निकाय की दो दी जाने वाली ऊष्मा दो प्रकार दो प्रकार के कार्यों में व्यय होती है। निकाय की आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि करने में, जिससे निकाय का ताप बढ़ता है, और बाह्य कार्य करने में। समतापी प्रक्रम, जब किसी निकाय में कोई परिवर्तन किए परिवर्तन इस प्रकार हो कि निकाय का ताप पूरी क्रिया में स्थिर रहे तो उस पर उस परिवर्तन को समतापी परिवर्तन कहते हैं। रुद्धोष्म प्रक्रम, यदि किसी निकाय में कोई परिवर्तन इस प्रकार हो कि पूरी प्रक्रिया के दौरान निकाय ना तो बाहरी माध्यम को ऊष्मा दे और ना ही वो उससे कोई ऊष्मा ले तो इस परिवर्तन को रुद्धोष्म परिवर्तन कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का अचानक प्रसार होने पर वह शुष्क बर्फ के रूप में बदल जाती है। यह रुद्धोष्म परिवर्तन का उदाहरण है। ऊष्मागतिकी का दूसरा नियम, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम ऊष्मा के प्रवाहित होने की दिशा नहीं बताता। ऊष्मागतिकी का द्वितीय नियम ऊष्मा के प्रवाहित होने की दिशा को व्यक्त करता है। इस नियम को दो कथनों के रूप में व्यक्त किया जाता है जो निम्न है। केल्विन के कथन के अनुसार ऊष्मा का पूर्णतः कार्य में परिवर्तन असंभव है। क्लासियस के कथन के अनुसार ऊष्मा अपने कम ताप की वस्तु से अधिक ताप की वस्तु की ओर प्रवाहित नहीं हो सकती है। तो इसे भी याद रखिएगा। अब हम लोग क्या करते हैं कि आपका प्रकाश के बारे में बात, बात करते हैं, यानी कि कहने का मतलब है लाइट के बारे में। तो आप देखेंगे प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचारित होती है और इसका ज्ञान हमें आंखों द्वारा प्राप्त होता है। और इस, इसका तरंग दैर्ध्य अगर आप लोग देखें तो 3900 से लेकर 7800 एंगस्ट्रॉम के बीच होता है। ए पर आप लोग जिस तरह से बिंदी देख रहे हैं ना, इसे आप लोग एंगस्ट्रॉम कहते हैं, ठीक है। 1637 में दका दकार्ते ने प्रकाश की कणिका मॉडल प्रस्तुत किया और स्नेल के नियम को व्युत्पन्न किया इन्होंने। सन 1678 में डच भौतिक भौतिकी विद्वान थे क्रिस्टियान हाइगेंस ने प्रकाश के तरंग सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। और जब टॉमस यंग ने सन 1801 में अपना व्यतिकरण संबंधी प्रसिद्ध प्रयोग किया तब यह निश्चित रूप से प्रमाणित हो गया कि वास्तव में प्रकाश की प्रकृति तरंगवत है। फिर आप देखेंगे 1850 की बात है कि फूको द्वारा किए गए प्रयोग द्वारा यह दर्शाया गया कि जल में प्रकाश की चाल वायु की अगर तुलना में करें तो प्रकाश की चाल से कम होती है। इस प्रकार तरंग मॉडल की प्रायोगिकी की पुष्टि हो गई। प्रकाश तरंग निर्वात में कैसे संचारित होती है? निर्वात में भी तो एक बात उठती है ना। इसकी व्याख्या जेम्स क्लार्क मैक्सवेल स्कॉटलैंड की थी द्वारा प्रकाश संबंधी प्रसिद्ध विद्युत चुंबकीय सिद्धांत प्रस्तुत करने पर हो गई। और मैक्सवेल के अनुसार प्रकाश तरंगें परिवर्तनशील विद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्रों से समृद्ध हैं। परिवर्तनशील विद्युत क्षेत्र समय तथा द्विक स्थान या आकाश में परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है तथा परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र समय तथा द्विक स्थान में परिवर्तनशील विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है। और परिवर्तनशील विद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र निर्वात में भी विद्युत चुंबकीय तरंगों, प्रकाश तरंगों का संचरण कर सकते हैं। प्रकाश का विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत प्रकाश के केवल कुछ गुणों की व्याख्या कर पाता है, जैसे प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का सीधी रेखा में गमन, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का व्यतिकरण और प्रकाश का ध्रुवण। फिर आप देखेंगे विद्युत चुंबकीय तरंगें अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगें किस तरह की तरंगें होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगें। और प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग है और प्रकाश का ध्रुवण सिद्ध करता है कि प्रकाश तरंगें अनुप्रस्थ तरंगें हैं। प्रकाश के कुछ गुण ऐसे हैं जिनकी व्याख्या तरंग सिद्धांत नहीं कर पाता है, जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव या क्रॉम्पटन सिद्धांत। प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं क्रॉम्पटन सिद्धांत की व्याख्या आइंस्टीन द्वारा प्रतिपादित प्रकाश के फोटोन सिद्धांत द्वारा की जाती है। वास्तव में यह दोनों प्रभाव प्रकाश की कण प्रकृति को प्रकट करते हैं। प्रकाश का अगर आप लोग फोटोन सिद्धांत देखें तो इसके अनुसार प्रकाश प्रकाश ऊर्जा के छोटे-छोटे बंडलों या पैकेटों के रूप में चलता है, जिन्हें फोटोन कहते हैं। आज प्रकाश की कुछ घटनाओं में तरंगों और कुछ में कण माना जाता है। इसी को प्रकाश का दोहरी प्रकृति कहते हैं। प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले रोमर ने की थी। किसने? रोमर ने। वायु व निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक तीन इंटू यानी कि तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। और प्रकाश की चाल माध्यम के अपवर्तनांक पर निर्भर करता है, जिसके माध्यम का आप देखें तो अपर अपवर्तनांक जितना अधिक होता है और उसमें प्रकाश की चाल उतनी ही होती है। यहाँ आप देखिए माध्यम में प्रकाश की चाल हो गई, निर्वात में प्रकाश की चाल हो गई। प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक आने में औसतन आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड का समय लगता है। यानी कि आप लोग देखते हैं ना, सूर्य से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को, सूर्य की जो रोशनी है उसी को आने में कितना समय लगता है? आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड। और चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश को पृथ्वी तक आने में एक दशमलव अट्ठाईस सेकंड का समय लगता है। ये आपके कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस बन गए, तो इन दोनों को आंकड़ों को याद रखिएगा। प्रकाश के प्रति व्यवहार के आधार पर वस्तुओं को निम्न भागों में बांटा जाता है। प्रदीप्त वस्तुएं, वे वस्तुएं जो स्वयं के प्रकाश से प्रकाशित होती हैं, जैसे सूर्य हो गया, विद्युत बल्ब हो गया। आप सभी जानते हैं कि सूर्य का अपना प्रकाश है, ठीक है। अप्रदीप्त वस्तुएं वे वस्तुएं जिनका अपना स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, लेकिन उन पर प्रकाश पड़ने पर भी दिखाई देती हैं, जैसे मेज, कुर्सी, ठीक है। पारदर्शक वस्तुएं वे वस्तुएं जिनसे होकर प्रकाश की किरणें निकल जाती हैं, कांच हो गया, जल हो गया। अर्ध पारदर्शक वस्तुएं, कुछ वस्तुएं ऐसी भी होती हैं जिन पर प्रकाश की किरणें पड़ने से उनका कुछ भाग तो अवशोषित हो जाता है तथा कुछ भाग बाहर निकल जाता है। ऐसी वस्तुओं को आप लोग अर्ध पारदर्शक वस्तुएं कहते हैं, जैसे तेल लगा हुआ कागज, ठीक है। फिर आप देखेंगे अप अपारदर्शक वस्तुएं, अपारदर्शक वस्तुएं वे वस्तुएं होती हैं जिनमें होकर प्रकाश की किरणें बाहर नहीं निकल पाती हैं। जैसे धातु ले लीजिए आप लोग, यहाँ विभिन्न माध्यम में प्रकाश की चाल देख लीजिए। माध्यम हो गया प्रकाश की चाल मीटर प्रति सेकंड। निर्वात में आप देखेंगे थ्री इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। कांच में टू इंटू आप देखिए दस की टू टू इंटू टेन की पावर एट। तारपीन तेल में आप देखिए two point zero four into दस की पावर आठ। जल में देखिए दो दशमलव पच्चीस गुणे दस की पावर आठ। रॉक साल्ट में देखिए एक दशमलव छियानवे गुणे दस की पावर आठ। नाइलॉन में देखिए एक दशमलव छियानवे दस की पावर आठ। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रकाश का विवर्तन भी आप लोगों ने सुना होगा। प्रकाश को अवरोध के किनारे पर थोड़ा मुड़कर उसकी छाया में प्रवेश करने की घटना को विवर्तन कहते हैं। प्रकाश का विवर्तन, जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल तथा अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म सूक्ष्म कण होते हैं, तो इनके द्वारा प्रकाश सभी दिशाओं में प्रसारित हो जाता है और इस घटना को प्रकाश का विकिरण कहा जाता है। बैंगनी रंग के प्रकाश का विकिरण सबसे अधिक होता है और लाल रंग के प्रकाश का विकिरण सबसे कम होता है। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है कि किस रंग का विकिरण सबसे अधिक होता है प्रकाश का विकिरण, तो बैंगनी रंग का, और सबसे कम लाल रंग का। आकाश का रंग नीला प्रकाश के विकिरण के कारण ही आप देखें दे होता है। प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। परावर्तन के दो नियम हैं, आपतित किरण आपतित बिंदु, आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब व परावर्तित किरण एक ही तल में होते हैं। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, आपतन कोण परावर्तन के कोण के बराबर होता है। समतल दर्पण किसे कहते हैं बताइए? तो समतल दर्पण में किसी वस्तु किसी वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी होती है, और यह प्रतिबिंब काल्पनिक वस्तु के बराबर और पार्श्व उल्टा होता है। यदि कोई व्यक्ति भी चाल से दर्पण की ओर चलता है तो उसे दर्पण में अपना प्रतिबिंब टू भी चाल से अपनी ओर आता हुआ प्रतीत होता है दुगने। यदि आपतित किरण को नियत रखते हुए दर्पण को थीटा डिग्री कोण से घुमा दिया जाए तो परावर्तित किरण थीटा टू थीटा से डिग्री से घूम जाएगी। समतल दर्पण में वस्तु का पूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण की लंबाई वस्तु की लंबाई की कम से कम आधी होनी चाहिए। यदि दो समतल दर्पण में थीटा कोण डिग्री कोण पर झुके झुके हों तो उनके बीच रखी वस्तुओं के प्रतिबिंब की संख्या की गणना निम्न प्रकार की जाती है। यहाँ आप देखिए, यदि 360 अपॉन थीटा एक सम संख्या आए तो प्रतिबिंबों की संख्या वस्तु की सभी स्थितियों के लिए n बराबर 360 बटे में थीटा माइनस वन होगी। जैसे 90 डिग्री पर जो कि दो समतल दर्पणों के बीच की दूरी अगर आप बीच देखें तो 360 अपॉन नब्बे डिग्री और माइनस एक, इस तरह से आप देखेंगे चार माइनस एक बराबर तीन प्रतिबिंब बनेंगे। इस तरह से निकाल सकते हैं। जो physics के ज्ञानी होंगे वो जरूर जानते होंगे। आप में से अगर कोई ज्ञानी है तो बताइएगा, मुझे भी कुछ बताइएगा। यदि 360 अपॉन थीटा एक विषम संख्या हो तो प्रतिबिंबों की संख्या n बराबर 360 अपॉन थीटा होगी। यदि वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कोण बीच के कोण के समद्विभाजक पर नहीं हो, जैसे 40 कोण पर झुके हों, झुके दो समतल दर्पण के बीच 360 अपॉन 40 बराबर 9 प्रतिबिंब बनेंगे। यदि 360 अपॉन थीटा एक विषम संख्या हो व वस्तु दोनों दर्पण के बीच के कोण के समद्विभाजक पर रखी हो तो प्रतिबिंबों की संख्या n बराबर 360 अपॉन थीटा माइनस वन होगा। कोई वस्तु रखी है तो प्रतिबिंब की संख्या आप देखेंगे इस तरह से तो 8 होगी। यदि 360 अपॉन थीटा एक भिन्न संख्या हो तो प्रतिबिंबों की संख्या उनके पूर्णांक के बराबर होगी। ठीक है। गोलीय दर्पण से परावर्तन। गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं, एक तो अवतल दर्पण, एक उत्तल दर्पण। और आपने देखा होगा इनसे भी क्वेश्चंस आते हैं आपकी परीक्षाओं में, उपयोग से जरूर क्वेश्चंस आते हैं। तो अवतल दर्पण का उपयोग बड़ी फोकस दूरी वाला अवतल दर्पण दाढ़ी बनाने में काम आता है। आंख या कान या नाक और दांत के डॉक्टर के द्वारा उपयोग में लाया जाने वाला दर्पण अवतल दर्पण होता है। गाड़ी के हेडलाइट और सर्च लाइट में होता है। सोलर कुकर में भी आप देखेंगे दर्प अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। अवतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की स्थिति और प्रकृति अगर हम लोग देखें तो वस्तु की स्थिति हो गई, प्रतिबिंब की स्थिति हो गई, वस्तु की तुलना में प्रतिबिंब का आकार, प्रतिबिंब की प्रकृति। जैसे अनंत पर तो ये प्रतिबिंब की स्थिति फोकस पर बहुत छोटा होगा बिंदु मात्र का, उल्टा व वास्तविक होगा। वक्ता केंद्र व अनंत के बीच तो फोकस व वक्ता केंद्र के बीच होगा, ये छोटा होगा, उल्टा व वास्तविक होगा। वक्ता केंद्र पर, वक्ता केंद्र पर समान आकार का, उल्टा वास्तविक होगा। ठीक है। फोकस तथा वक्ता केंद्र के बीच तो आप देखेंगे वक्ता केंद्र एवं अनंत के बीच होगा, बड़ा होगा, उल्टा वास्तविक होगा। फोकस पर अनंत पर बहुत बड़ा होगा, उल्टा व वास्तविक होगा। फोकस तथा ध्रुव के बीच दर्पण के पीछे प्रतिबिंब की स्थिति रहेगी, बड़ा रहेगा ये, सीधा व आभासी रहेगा। उत्तल दर्पण से बने प्रतिबिंब की बात करें तो उत्तल दर्पण में उत्तल दर्पण में प्रत्येक दशा में प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उसके ध्रुव और फोकस के बीच वस्तु से छोटा, सीधा और आभासी बनता है। उत्तल दर्पण के उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग गाड़ी गाड़ी में चालक की सीट के पास पीछे के दृश्य को देखने में किया जाता है। जो आप देखते हैं ना कि आप लोग बगल में जो बैक पीछे के पीछे के जो आप देखिए वाहन देखने के लिए आप देख सकते हैं पीछे साइड का, वो एक कांच लगा रहता है आपकी सीट के बगल में ड्राइवर की, उसे ही की बात करें। सोडियम परावर्तक लैंप में भी उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। प्रकाश अपवर्तन की बात करें जब प्रकाश की किरणें एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करती हैं तो दोनों माध्यमों को अलग-अलग अलग करने वाले तल पर अभिलंबवत आपाती होने पर बिना मुड़े सीधे निकल जाती हैं, परंतु तिरछी आपाती होने पर भी अपनी मूल दिशा में विचलित हो जाती हैं। तो इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। जब प्रकाश की कोई किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम जैसे हवा से पानी में प्रवेश करती है तो वह दोनों माध्यमों के पृष्ठ पर खींचे गए अभिलंब की ओर झुक जाती है, और जब किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। लेकिन जो किरण किरण अभिलंब के समांतर प्रवेश करती है तो उनके पथ में कोई परिवर्तन नहीं होता है। क्या होता है? उनके पथ में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अपवर्तन के नियम देख लीजिए। आपतित किरण अभिलंब तथा अपवर्तित किरण तीनों एक ही समतल में स्थित होती हैं। किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण के ज्या तथा अपवर्तन कोण के ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है। यहाँ आप लोग साइन आई और साइन आर बराबर आप देख रहे होंगे नियतांक, ठीक है। नियतांक को पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। इस नियम को स्नेल का नियम भी कहते हैं। किसी माध्यम का अपवर्तनांक भिन्न भिन्न रंग के विकास के लिए भिन्न भिन्न होता है। तरंग दैर्घ्य बढ़ने के साथ अपवर्तनांक का मान कम होता है और लाल रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है और बैंगनी रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। ये भी पूछता रहता है कि किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, सबसे कम किसका होता है, तो लाल का सबसे कम होता है और बैंगनी का सबसे अधिक होता है। ताप बढ़ने पर सामान्यतः अपवर्तनांक घटता है, लेकिन यह परिवर्तन बहुत ही कम होता है। किसी माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक निर्वात में प्रकाश डाल प्रकाश की चाल तथा उस माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात के बराबर होता है। जैसे निरपेक्ष अपवर्तनांक बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल अपॉन माध्यम में प्रकाश की चाल। प्रकाश के अपवर्तन के कारण घटने वाली घटनाओं को देख लीजिए। द्रव में अंशतः डूबी हुई छड़ी सीधी छड़ टेढ़ी दिखाई पड़ती है, ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही दिखाई देती है। तारे के टिमटिमाते हुए दिखाई देना एक इसके उदाहरण है एक तरह से प्रकाश के अपवर्तन के। सूर्योदय के पहले और सूर्यास्त के बाद भी सूर्य दिखाई देता है। पानी से भरे किसी बर्तन की तली में पड़ा हुआ सिक्का ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, ये भी प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही दिखाई देता है। जल के अंदर पड़ी हुई मछली वास्तविक गहराई से कुछ ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, ये भी आप देखिए प्रकाश के अपवर्तन का ही एक तरह से उदाहरण है। प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, क्रांतिक कोण। क्रांतिक कोण सघन माध्यम से में बना वह आपतन कोण होता है जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है। आप आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से थोड़ा सा अधिक कर दें तो प्रकाश विरल माध्यम में बिल्कुल ही नहीं जाता है, बल्कि संपूर्ण प्रकाश परावर्तित होकर सघन माध्यम में ही लौट जाता है और इस घटना को लौट आता है और इस घटना को प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। इसमें इसमें प्रकाश का अपवर्तन बिल्कुल नहीं होता है, संपूर्ण आपतित प्रकाश परावर्तित हो जाता है और किसी पृष्ठ के जिस भाग से पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है वह चमकने लगता है। प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए निम्न दो शर्तों का पूरा होना आवश्यक होता है। प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है और आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा होता है। आपतन कोण क्रांतिक कोण से भरा होता है। और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उदाहरण, हीरा का चमकना, रेगिस्तान में मरीचिका का बनना, जल में पड़ी परकनली का चमकना, कांच में आई दरार का चमकना। एक आप देखिए प्रकाशिक तंतु, प्रकाश तरल सरल रेखा में गमन करता है, लेकिन पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उपयोग करके प्रकाश को एक वक्रीय मार्ग में चलाना, चलाया जा सकता है। और प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित एक ऐसी युक्ति है जिसके द्वारा प्रकाश सिग्नल को इसकी तीव्रता में बिना क्षय के एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित किया जा सकता है, चाहे मार्ग कितना भी टेढ़ा मेढ़ा हो, टेढ़ा मेढ़ा हो। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रकाश तंतु के उपयोग की हो तो प्रकाश सिग्नलों के दूर संचार में, विद्युत सिग्नल को प्रकाश सिग्नल में बदलकर प्रेषित करने में और अभिग्रह ग्रहण करने में, मनुष्य के शरीर के आंतरिक भागों का परीक्षण करने में, शरीर के अंदर लेजर किरणों को भेजने में। लेंस द्वारा प्रकाश का अपवर्तन, सामान्यतः दो गोलीय पृष्ठों से घिरे हुए किसी अपवर्तक माध्यम को आप लोग लेंस कहा जाता है। फिर यहाँ लेंस दो तरह के होते हैं, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। वहां दर्पण पड़े थे, याद रखिएगा। लेंस से संबंधित कुछ परिभाषिक शब्द हैं। यहाँ आप देखिए, ओ प्रकाशिक केंद्र ए, ठीक है, उत्तल लेंस का, ये अवतल लेंस का है। एफ यहाँ प्रथम फोकस और सी वन सी टू लेंस का मुख्य अक्ष और एफ टू द्वितीय फोकस मुख्य फोकस, ठीक है। तो यहाँ आप देखेंगे उत्तल लेंस द्वारा वस्तु की विभिन्न स्थितियों के लिए बने प्रतिबिंब हो गए। ये वस्तु की स्थिति हो गई, प्रतिबिंब की स्थिति हो गई, प्रतिबिंब की प्रकृति एवं वस्तु की तुलना में बड़ा है यह आकार, ठीक है। अनंत पर एफ टू पर, इस पर वास्तविक वस्तु वास्तविक बहुत छोटा एवं उल्टा, ठीक है। और सी वन सी वन से परे एफ टू एवं सी टू के बीच, एफ टू सी टू के बीच वास्तविक छोटा तथा उल्टा। सी वन पर सी टू पर यहाँ देखेंगे वास्तव बराबर उल्टा। सी वन और एफ वन के बीच तो सी टू से परे वास्तविक बड़ा उल्टा, एफ वन पर अनंत पर रहेगा वास्तविक बहुत बड़ा उल्टा। ओ एवं एफ वन के बीच लेंस की उसी ओर जिस ओर वस्तु है आभासी सीधा और आवर्धित रहेगा ये। अवतल लेंस में प्रतिबिंब एफ टू और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच बनता है। यह प्रतिबिंब सीधा तथा आभासी एवं वस्तु से छोटा होता है, चाहे वस्तु कहीं भी रखी हो। लेंस की क्षमता की बात करें तो लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को लेंस की क्षमता कहते हैं। और यदि किसी लेंस की फोकस दूरी एफ मीटर में हो तो उसकी क्षमता पी बराबर आप देखें वन अपॉन एफ डायोप्टर होती है। और आप सभी जानते हैं कि डायोप्टर एस आई का मात्रक है जिसे डी द्वारा सूचित किया जाता है। और ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है, लेंस की क्षमता काहे से मापते हैं? डायोप्टर से। उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक धनात्मक होती है और अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है। ये भी आप लोग नोट कर लीजिए, उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक और अवतल लेंस की ऋणात्मक। यदि दोनों लेंसों को परस्पर हटाकर रख दें तो उनकी क्षमताएं जुड़ जाती हैं और संयुक्त लेंस की क्षमता दोनों लेंसों की क्षमताओं के योग के बराबर हो जाती है।
लेंस की लेंस की क्षमता में परिवर्तन, लेंस को किसी द्रव में डुबाने पर उसकी फोकस दूरी व क्षमता दोनों बदल जाती है। यह लेंस और द्रव के अपवर्तनांक पर निर्भर करती है। मान लें कि आप देखिए म्यूटा अपवर्तनांक वाले लेंस को म्यूटा डैश अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाया जाता है तो निम्न स्थितियां होती हैं। जब लेंस दो द्रव में डुबाया जाता है जिसका अपवर्तनांक लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक से कम हो तो ऐसी स्थिति में लेंस की क्षमता घट जाती है, अर्थात उसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है। लेंस की प्रकृति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ सकता है। जब लेंस को समान अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाते हैं तो ऐसी स्थिति में लेंस की फोकस दूरी अनंत हो जाती है, जिसकी उसकी क्षमता समाप्त हो जाती है। वह एक समतल प्लेट की भांति व्यवहार करता है। ऐसे द्रव में लेंस को डुबाने पर लेंस दिखाई नहीं देता है, लेंस दिखाई ही नहीं देता है। और जब आप देखिए ऐसी स्थिति हो तो जब लेंस को ऐसे द्रव में डुबाया जाता है जिसका अपवर्तनांक लेंस के अपवर्तनांक से अधिक होता है, ऐसी स्थिति में फोकस दूरी बढ़ जाती है, जिसकी उसकी क्षमता घट जाती है। इसके साथ साथ लेंस की प्रकृति भी बदल जाती है, अर्थात उत्तल लेंस अवतल लेंस की भांति और अवतल लेंस उत्तल लेंस की भांति भी व्यवहार करता है। उदाहरण के लिए पानी के अंदर हवा का बुलबुला उत्तल लेंस के समान दिखाई देता है, परंतु व्यवहार अवतल लेंस के समान करता है। कांच के लेंस को कार्बन डाई सल्फाइड में डुबोने पर भी उत्तल अवतल लेंस के समान और अवतल लेंस उत्तल लेंस के समान व्यवहार करता है। फिर आप देखिए प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। जब सूर्य का प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह अपवर्तन के पश्चात प्रिज्म के आधार की ओर झुकने के साथ विभिन्न साथ साथ विभिन्न रंगों के प्रकाश में बढ़ जाता है। इस प्रकार के से प्राप्त रंगों के समूह को वर्णक्रम कहते हैं तथा श्वेत प्रकाश को अपने अवयवी रंगों में विभक्त होने की क्रिया को वर्ण विक्षेपण कहते हैं। प्रकाश के वर्ण विक्षेपण की घटना को के कारण कोची ने एक मूल्यानुपाती सूत्र बनाया हुआ है, प्राप्त किया हुआ है। तो इसे भी आप लोग याद रखना चाहिए मुझे लगता है। और इसमें आप देखेंगे तो प्रकाश के वर्ण विक्षेपण वर्ण विक्षेपण की घटना के कारण कोची ने एक मूल अनुपाती सूत्र, इसमें आप देखें तो आपका ये म्यू बराबर A plus B upon A plus B upon lambda square प्राप्त किया, जो कोची का समीकरण कहलाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इस समीकरण से स्पष्ट है कि किसी माध्यम के पदार्थ का अपवर्तनांक अपवर्तित प्रकाश की किरण के तरंगदैर्ध्य रंग पर निर्भर करता है। म्यू अनुक्रमानुपाती आप देखिए वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर होता है। प्रकाश के विभिन्न रंगों की तरंगदैर्ध्य भिन्न भिन्न होती है और प्रकाश के लाल रंग की तरंगदैर्ध्य अधिकतम और बैंगनी रंग की तरंगदैर्ध्य न्यूनतम होती है। इस तरह से आप देखिए प्रकाश के लाल रंग का अपवर्तनांक बैंगनी रंग के अपवर्तनांक से कम होता है और अर्थात इस तरह से म्यू म्यू आर से आप देखिए म्यू भी। और ये सूर्य के प्रकाश से प्राप्त रंगों में बैंगनी का रंग विक्षेपण सबसे अधिक और लाल रंग का विक्षेपण सबसे कम होता है। तो इन्हें भी आप लोग याद रख सकते हैं, क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं और रखना भी चाहिए मुझे लगता है। ये आपका म्यू आर देखिए, इससे म्यू भी से छोटा है, ठीक है। और यहाँ आप देखिए लैम्डा आर आपका कैसे छोटा है, लैम्डा आर से बड़ा आप देखेंगे लैम्डा भी है, ठीक है। फिर आप देखेंगे न्यूटन ने सोलह सौ छियासठ में पाया कि भिन्न भिन्न रंग भिन्न भिन्न कोणों से विक्षेपित होते हैं और वर्ण विक्षेपण किसी पारदर्शी पदार्थ में भिन्न भिन्न रंग के प्रकाश के भिन्न भिन्न वेग होने के कारण होता है और अतः किसी पदार्थ का अपवर्तनांक भिन्न भिन्न रंगों के प्रकाश के लिए भिन्न भिन्न होता है। और पारदर्शी पदार्थ में जैसे जैसे प्रकाश के रंगों का अपवर्तनांक बढ़ता है वैसे वैसे उस पदार्थ में उसकी चाल कम होती जाती है। जैसे कांच में बैंगनी रंग, कैसा, कांच में बैंगनी रंग के प्रकाश का वेग सबसे कम और अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। लाल रंग का वेग सबसे अधिक और अपवर्तनांक सबसे कम होता है। इंद्रधनुष आप लोगों ने देखा होगा, परावर्तन पूर्ण आंतरिक परावर्तन और अपवर्तन द्वारा वर्ण विक्षेपण का सबसे अच्छा उदाहरण इंद्रधनुष ही माना जाता है। इंद्रधनुष दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्राथमिक इंद्रधनुष, एक द्वितीयक इंद्रधनुष। और प्राथमिक इंद्रधनुष देखेंगे तो जब वर्षा की बूंदों पर आपतित होने वाली सूर्य की किरणों का दो बार अपवर्तन व एक बार परावर्तन होता है तो प्राथमिक इंद्रधनुष का निर्माण होता है। और प्राथमिक इंद्रधनुष में लाल रंग बाहर की ओर और बैंगनी रंग अंदर की ओर होता है और इसमें अंदर वाली बैंगनी किरण आंख पर 40 डिग्री 8 मिनट तथा बाहरी वाली लाल किरणें आंख पर 42 डिग्री 8 मिनट का कोण बनाती हैं। इन्हें भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है कि physics मतलब समझ रहे हैं। द्वितीय इंद्रधनुष में देखिए, जब वर्षा की बूंदों पर आपतित होने वाली के सूर्य की किरणों का दो बार परावर्तन और दो बार प-, दो बार अपवर्तन और दो बार परावर्तन होता है तो द्वितीय इंद्रधनुष का निर्माण होता है। इसमें बाहर की ओर बैंगनी रंग होता है और अंदर की ओर लाल रंग होता है। बाहर वाली बैंगनी किरण आंख पर चौवन डिग्री बावन मिनट का कोण और अंदर वाली लाल किरण पचास डिग्री आठ मिनट का कोण बनाती है। और द्वितीय, द्वितीयक इंद्रधनुष प्राथमिक इंद्रधनुष की अपेक्षा कुछ धुंधला दिखाई देता है आपको। प्राथमिक द्वितीयक और पूरक, लाल हला, हरा और नीला रंग को प्राथमिक रंग कहते हैं। ये भी आपका कई बार पूछ लेता है कि कौन कौन से रंग इसमें प्राथमिक रंग है, तो लाल, हरा और नीला रंग प्राथमिक रंग होता है। और पीला, मेजेंटा, पीकॉक नीला को द्वितीयक रंग कहते हैं। और यह दो प्राथमिक रंगों को मिलाने से प्राप्त होता है। जैसे लाल और नीले को मिलाएंगे तो मेजेंटा बनता है, हरा नीला को बनाएंगे तो पीकॉक नीला और लाल प्लस हरा को बनाएंगे तो पीला हो जाएगा, ठीक है।
जब दो रंग परस्पर मिलने से श्वेत प्रकाश उत्पन्न करते हैं तो उन्हें पूरक रंग कहते हैं। लाल प्लस पीकॉक नीला ये सफेद, हरा मेजेंटा ये सफेद, नीला पीला ये सफेद, हाल हर लाल हरा नीला ये सफेद। दैनिक जीवन में प्रयोग किए जाने वाले रंगों को मिलाने से इस प्रकार के रंग प्राप्त नहीं होते हैं, क्योंकि प्रयोग में लाए जाने वाले रंगों में अशुद्धियां होती हैं। फिर आप लोग क्या करेंगे, आप लोग ये प्रैक्टिकल घर में ही करने बैठ जाए और फिर आप कहें कि हमें तो कुछ प्राप्त ही नहीं हो रहा है। रंगीन टेलीविजन में प्राथमिक रंग लाल, हरा और नीला का उपयोग किया जाता है। वस्तुओं के रंग की बात करें तो वस्तु जिस रंग का दिखाई देता है वह वास्तव में उसी रंग को परावर्तित करती है, शेष सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है। जो वस्तु सभी रंगों को परावर्तित कर देती है वह श्वेत दिखाई पड़ती है, क्योंकि सभी रंगों को मिश्रित प्रभाव श्वेत ही रहता है, सफेद ही। जो वस्तु सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है और किसी भी रंग को परावर्तित नहीं करती वह काली दिखाई देती है। इसलिए जब लाल गुलाब को हरा शीशा के माध्यम से देखा जाता है तो वह काला दिखाई देता है, क्योंकि उसे परावर्तित करने के लिए लाल रंग नहीं मिलता और हरे रंग को वह अवशोषित कर लेता है। विभिन्न वस्तुओं पर भिन्न विभिन्न रंग की किरणें डालने पर वे किस तरह दिखाई देती हैं, इन्हें निम्नलिखित तालिका में दिखाया जा रहा है। ये वस्तुओं के नाम हो गए सफेद किरणों में, लाल किरणों में, हरी किरणों में, पीली किरणों में और नीली किरणों में। जैसे सफेद कागज को, तो इसमें सफेद, लाल में आप देखेंगे लाल, हरे में हरे और पीले में पीला और नीले में नीला। लाल में आप देखिए लाल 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 लाल, और हरे में कागज में देखिए हरा हरा, माफ करिए हरा सफेद में। लाल में आप देखेंगे एक काला, हरी में हरा और पीली में काला और नीली में काला। पीले कागज को पीला काला, इसमें लाल सब, सफेद में आप देखेंगे पीला और लाल किरणों में आप देखेंगे काला और हरी किरणों में देखेंगे काला और पीली किरणों में देखेंगे पीला और नीली किरणों में देखेंगे काला। नीला कागज, इसमें सफेद में नीला, लाल में किरण में काला, हरी किरणों में लाल काला और पीली किरणों में काला और नीली किरणों में नीला। ठीक है। प्रकाश तरंगों का व्यतिकरण। प्रकाश तरंगों के व्यतिकरण का सिद्धांत प्रकाश की तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है। थॉमस थॉमस यंग ने सर्वप्रथम 1802 में प्रकाश के व्यतिकरण को प्रयोगात्मक रूप से दर्शाया था। जब समान आवृत्ति व समान आयाम की दो प्रकाश तरंगों तरंगें जो मूलतः एक ही प्रकाश स्रोत से किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करती हैं तो उनके अध्यारोपण के फलस्वरूप प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो जाता है और इस घटना को प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। और व्यतिकरण में आप देखें दो प्रकार के होते हैं, संपोषी व्यतिकरण और एक होता है आपका विनाशी व्यतिकरण। और संपोषी व्यतिकरण की बात करें तो माध्यम के जिस बिंदु पर दोनों तरंगें समान कला में मिलती हैं वहां प्रकाश की परिणामी तीव्रता अधिकतम होती है और इसे आप देखिए संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। विनाशी व्यतिकरण, माध्यम में जिस बिंदु पर दोनों तरंगें विपरीत कला में मिलती हैं वहां प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम या शून्य होती है और इस प्रकार के व्यतिकरण को विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। वो दो स्वतंत्र प्रकाश स्रोतों से निकलने वाली निकली प्रकाश तरंगों में व्यतिकरण की घटना नहीं पाई जाती है।
प्रकाश तरंगों का ध्रुवण, तो ध्रुवण प्रकाश संबंधी ऐसी घटना है जो अनुदैर्ध्य तरंग और अनुप्रस्थ तरंग में अंतर स्पष्ट करती है। अनुदैर्ध्य तरंगों में ध्रुवण की घटना नहीं होती है और जबकि अनुप्रस्थ तरंगों में ध्रुवण की घटना होती है। यदि प्रकाश तरंग के कंपन प्रकाश संचरण की दिशा की लंबवत तल में एक ही दिशा में हो तो प्रत्येक दिशा में सम सम्मित न हो तो इस प्रकाश को समतल ध्रुवी ध्रुवित प्रकाश कहते हैं। प्रकाश संबंधी यह घटना ध्रुवण कहलाती है। और साधारण प्रकाश में विद्युत वेक्टर के कंपन प्रकाश संचरण की दिशा के लंबवत तल में प्रत्येक दिशा में समान रूप से अथवा सम्मित रूप से होते हैं और ऐसे प्रकाश की अध्रुवित अध्रुवित प्रकाश कहते हैं। और प्रकाश स्रोत में जैसे विद्युत बल्ब, मोमबत्ती, ट्यूबलाइट आदि उत्सर्जित प्रकाश अध्रुवित प्रकाश होते हैं। प्रकाश तरंगों का प्रकाशीय प्रभाव केवल विद्युत वेक्टरों, विद्युत क्षेत्र के कारण होता है। मानव नेत्र, तो आप देखेंगे मानव नेत्र तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। और निकट दृष्टि दोष की अगर आप देखें तो इस रोग से ग्रसित व्यक्ति नजदीक की वस्तु देख को देख लेता है परंतु दूर स्थित वस्तुओं को नहीं देख पाता है। इसके कारण है लेंस की गोलार्ध बढ़ जाती है और लेंस की फोकस दूरी घट जाती है, लेंस की क्षमता बढ़ जाती है और इस कारण वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर न बनकर रेटिना के आगे बनता है। इसका रोग का निवारण कैसे किया जा सकता है? तो निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए उपयुक्त फोकस दूरी की अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो निकट दूरी, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। फिर आपका आता है दूर दृष्टि दोष। तो इसी रोग से ग्रसित व्यक्ति को दूर की वस्तुएं तो दिखलाई देती हैं, निकट की वस्तु नहीं दिखाई देती हैं। लेंस की इसके कारण यह है कि लेंस की गोलाई कम हो जाती है, लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाती है, लेंस की क्षमता घट जाती है। और इस रोग में निकट की वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनने लगता है। रोग कैसे खत्म किया जा सकता है? इस दोष के निवारण के लिए उपयुक्त फोकस दूरी का उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। फिर है आपका जरा दृष्टि दोष। वृद्धा वृद्धावस्था के कारण आंख की सामंजस्य क्षमता घट जाती है या समाप्त हो जाती है, जिसके कारण व्यक्ति ना तो दूर की वस्तु देख पाता है ना ही निकट की वस्तुएं। और इसका रोग निवारण है, इस रोग के निवारण के लिए द्विफोकसी लेंस, उभयातल लेंस या बाईफोकल लेंस का उपयोग किया जाता है। दृष्टि विषम या फिर आबिंदुकता, इसमें नेत्र क्षेत्र क्षेत्रित दिशा में तो ठीक देखता है परंतु ऊर्ध्व दिशा में नहीं देख पाता है। इस निवारण हेतु बेलनाकार लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो इन सभी लेंसों को याद रखिएगा, कैसे दोष को दूर करने के लिए कौन से लेंस का उपयोग करते हैं, ठीक है, ये जरूर आपसे पूछेगा, ना पूछे तो फिर भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है। रेटिना की शंकु कोशिका के रंग का एक रंग का एवं छड़ कोशिका से विकास की तीव्रता का आभास होता है। जब आंख में धूल जाती है तो उसका नेत्र सेल श्लेष्मता अंग सूज जाता है और लाल हो जाता है। आंख के रंग से मतलब आइरिस के रंग से होता है। ये आप देखेंगे पचपन सौ एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य तरंग दैर्ध्य वाली दृश्य प्रकाश के प्रति मनुष्य की आंख में सबसे अधिक संवेदनशील होता है। सूक्ष्मदर्शी व दूरदर्शी, सरल सूक्ष्मदर्शी, यह कम फोकस दूरी का उत्तल लेंस होता है। इसमें वस्तु का आकार वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाए गए दर्शन कोण पर निर्भर करता है और दर्पण दर्शन कोण जितना छोटा होता है उतनी ही वस्तु छोटी दिखाई देती है। सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता एम बराबर आप देखिए one plus D upon F, D बराबर पच्चीस सेंटीमीटर, एफ लेंस की फोकस दूरी होगी। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, इसमें एक ही अक्ष पर दो उत्तल लेंस लगे होते हैं। जो लेंस वस्तु की ओर होता है उसे अभिदर्शक लेंस और जो आंख के समीप होता है उसे अभिनेत्र लेंस भी कहते हैं। अभिदर्शक लेंस का द्वारक मुख्य व्यास अभिनेत्र लेंस की अपेक्षा छोटा होता है। नेतिका तथा अभिदर्शक में जितनी ही कम फोकस दूरी के लेंसों का उपयोग होता है उसकी आवर्धन क्षमता उतनी ही अधिक होती है। दूरदर्शी टेलीस्कोप, इसमें दो उत्तल लेंस होते हैं। अभिदर्शक लेंस की फोकस दूरी नेतिका लेंस से अधिक होती है। अभिदर्शक लेंस अधिक द्वारक का होता है और जिससे यह दूर से आने वाले प्रकाश की अधिक मात्रा को एकत्रित करता है। तो इन्हें भी आप लोगों को याद रखना होगा। अब हम लोग बात करते हैं स्थिर विद्युत के बारे में। पदार्थों को परस्पर रगड़ने से उस पर जो आवेश की मात्रा संचित रहती है उसे हम लोग स्थिर विद्युत विद्युत कहते हैं। और स्थिर विद्युत में आवेश स्थिर रहता है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दो दो प्रकार के आवेशों को धनात्मक आवेश और ऋणात्मक आवेश नाम दिया। समान प्रकार के अर्थात धन धन या फिर ऋण ऋण आवेश परस्पर प्रतिकर्षित करते हैं तथा विपरीत प्रकार के आवेश परस्पर आकर्षित करते हैं। वस्तुओं का आवेशन इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है। यहाँ नीचे सारणी में कुछ आप देख रहे हैं कि वस्तुएं इस ढंग से सजाई गई हैं कि यदि वस्त यदि किसी वस्तु को किसी दूसरी वस्तु से रगड़कर विद्युत उत्पन्न की जाए तो सारणी में जो ऊपर है उसमें धन आवेश तथा जो नीचे है उसमें ऋण आवेश उत्पन्न होता है। और जैसे कांच को कागज के साथ रगड़ने पर कांच में धन आवेश और कागज में आप देखिए ऋण आवेश उत्पन्न होता है। जैसे रुआ, फलानेन, नेल, चप, चपड़ा, मोम, कांच, कागज, रेशम, मानव शरीर, लकड़ी, धातु, रबर, रेजिन, अंबर, गंधक, एबोनाइट, गाटा पार्चा। आवेश का पृष्ठ घनत्व देखें तो चालक चालक के इकाई क्षेत्रफल पर स्थित आवेश की मात्रा को उस आवेश का पृष्ठ तनाव कहते हैं। चालक का पृष्ठ पृष्ठ घनत्व चालक के आकार और चालक के समीप स्थित अन्य चालक या फिर विद्युत रोधी पदार्थों पर निर्भर करता है। और पृष्ठ घनत्व सबसे अधिक अगर आप देखें तो चालक के नुकीले भाग पर होता है, क्योंकि नुकीले भाग का क्षेत्रफल सबसे कम रहता है।
चालक जिन पदार्थों से होकर विद्युत आवेश सफलता से प्रभावित प्रवाहित होता है उस उन्हें हम लोग चालक कहते हैं, जैसे चांदी, तांबा, एल्यूमिनियम। और आप सभी जानते हैं कि चांदी सबसे अच्छा चालक है, दूसरे स्थान पर तांबा आता है। लेकिन आप देखते होंगे, आपके मन में ये सवाल भी आता होगा, क्यों नहीं हम लोग विद्युत जो आपके यहाँ वायर बिछे रहते हैं उसमें चांदी का उपयोग कर सकते हैं। आप सभी जानते हैं चांदी थोड़ी महंगी है, ठीक है। तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था, यह तांबा का बना होता है। अचालक, जिन पदार्थों से होकर आवेश का प्रवाह नहीं होता उसे उन्हें अचालक कहते हैं, जैसे लकड़ी, रबर, कागज हो गया। कूलॉम का नियम, दो स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण तथा प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों की मात्रा के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती एवं उनके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है तथा यह बल दोनों आवेशों से को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश कार्य करता है। विद्युत क्षेत्र की बात करें, किसी आवेश या आवेशित वस्तु के चारों ओर का स्थान जहां तक उसके प्रभाव का अनुभव किया जा सकता है विद्युत क्षेत्र कहलाता है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करें तो विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर स्थिर एकांक धन आवेश पर क्रियाशील बल को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। खोखले चालक चालक के विद्युत क्षेत्र, किसी भी खोखले चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है। यदि ऐसे चालक को आवेशित किया जाए तो संपूर्ण आवेश उसके बाहरी पृष्ठ पर ही रहता है और अतः खोखला गोला एक विद्युत परिरक्षक का कार्य करता है। यही कारण है कि यदि किसी कार पर तड़ित विद्युत गिर जाए तो कार के अंदर बैठे व्यक्ति पूर्ण सुरक्षित रहता है और तड़ित से प्राप्त विद्युत आवेश कार के बाहरी सतह पर ही रहता है। किस पर? बाहरी सतह पर ही रहता है। विद्युत विभव, किसी धनात्मक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य W और आवेश के मान के अनुपात को उस बिंदु का विद्युत वैभव कहा जाता है। विद्युत वैभव का ऐसा ही मात्रक आप देखेंगे वोल्ट होता है, यह भी एक अदिश राशि है, ठीक है। फिर आप देखते हैं विभवांतर, एक कूलाम घना धनात्मक आवेश को विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को उन बिंदुओं के मध्य विभवांतर कहते हैं। इसका मात्रक भी वोल्ट है और यह एक अदिश राशि है। विद्युत धारिता, तो किसी चालक की धारिता चालक को दिए गए आवेश तथा उसके चा, उसके कारण चालक के वैभव में होने वाले परिवर्तन के अनुपात को कहते हैं। विद्युत धारिता का ऐसा ही मात्रक फैराड होता है, एफ से जिसे आप लोग व्यक्त करते हैं। विद्युत सेल, विद्युत सेल आप देखेंगे तो दो तरह के हम होते हैं, प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल। प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल। प्राथमिक सेलों में रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है और एक बार प्रयोग कर लेने के बाद यह बेकार हो जाते हैं। वोल्टीय cell, Leclanche cell, Daniell cell, शुष्क सेल प्राथमिक सेल के उदाहरण है। द्वितीयक सेल में पहले विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, फिर रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। आवेशन कर इसे बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है। वोल्टीय सेल का आविष्कार आप देखेंगे सत्रह सौ निन्यानवे में प्रोफेसर एलिजांडो वोल्टा ने किया था।
लेक्लांसे सेल का प्रयोग वहाँ किया जाता है जहाँ रुक रुक कर थोड़े समय के लिए विद्युत धारा की आवश्यकता होती है, जैसे विद्युत घंटी, टेलीफोन हो गया, ठीक है। कुछ सेलों का संक्षेप विवरण दिया गया, इन्हें भी याद रखिए। जैसे ये सेल का नाम हो गया, धनोद हो गया, ऋणोद हो गया, विद्युत अपघट हो गया, विद्युत विध्रुवक हो गया, विद्युत वाहक बल वोल्ट और आंतरिक प्रतिरोध। वोल्टीय सेल तांबा और जस्ता धनु तनुगंध काल कम्ल, ये आप देखेंगे विद्युत वाहक बल इसमें एक दशमलव जीरो आठ और आंतरिक प्रतिरोध दो से चार। लेक्लांसे सेल कार्बन जस्ता नौदार नौ सादर का घोल M N O two one upon one point four six यानी कि एक दशमलव छियालीस दो से चार। शुष्क सेल कार्बन जस्ता नौ सादर का paste M N O two एक दशमलव छियालीस से दो से पाँच। डेनियल सेल तांबा और जस्ता इसमें तनु H two S O four C U S O four एक दशमलव जीरो आठ इसमें दो से तीन। बाइक्रो बाइक्रोमेट सेल कार्बन जस्ता तनु S O H two S O four K two C R O two O seven two point zero बहुत कम। वेस्टर्न कैडमियम सेल पारा कैडमियम अमलगम C D S O four का घोल H G two S O four एक दशमलव जीरो एक आठ और इसमें दो लाख। सीसा संचालक संचायक सेल लेड परऑक्साइड स्पंजी लेड तनु H two S O four दो दशमलव दो जीरो से जीरो दशमलव दो इसकी आंतरिक प्रतिरोध। फिर आप देखें क्षारीय संचारक संचारक सेल या जिसे N E N I F E cell कहते हैं, ये निकल और हाइड्रोक्साइड लोहा के ओ एच का सांद्र घोल एक दशमलव पैंतीस इसका विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध जीरो दशमलव जीरो एक। फिर आपकी विद्युत धारा की बात कर लेते हैं। विद्युत धारा अगर इस पर हम लोग बात करें तो विद्युत किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। विद्युत धारा की दिशा धन आवेश की गति की दिशा की ओर मानी जाती है। इसका मात्रक एसआई मात्रक एम्पियर है, यही आपकी एक अदिश राशि है। एक एम्पियर विद्युत धारा यदि किसी चालक तार में एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो इसका मतलब है कि उस तार में प्रति सेकंड छह दशमलव पच्चीस गुणे दस की पावर अठारह इलेक्ट्रॉन एक सिरे से प्रविष्ट होते हैं और इतने ही इलेक्ट्रॉन दूसरे सिरे से बाहर निकल जाते हैं। प्रतिरोध क्या होता है? तो किसी चालक में विद्युत धारा के प्रभावित प्रवाहित होने वाले चालक के परमाणुओं तथा अन्य कारकों द्वारा उत्पन्न किए गए व्यवधान को ही चालक का प्रतिरोध कहते हैं। इसका एसआई मात्रक ओम होता है। मानव शरीर शुष्क के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम की कोटि दस, आप देखेंगे दस की पावर छह ओम होता है। ओम का नियम भी आप लोगों ने सुना होगा।
यदि चालक की भौतिक अवस्था है जैसे ताप या ताप आदि में कोई परिवर्तन ना हो तो चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है। यदि किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच के बीच बीच विभवांतर भी वोल्ट हो, उसमें प्रवाहित धारा आई एम्पियर हो तो ओम के नियम अनुसार भी अनुक्रमानुपाती आई या भी बराबर I R I. इसमें आर आप देखेंगे एक नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध भी कहते हैं, तो ये भी आप लोग याद रख लीजिएगा। फिर आप देखेंगे ओमीय ओ, ओमीय प्रतिरोध, जो चालक ओम को नियम का पालन, ओम के नियम का पालन करता है उसके प्रतिरोध को ओमीय प्रतिरोध कहते हैं, जैसे मैग्नीज का मैग्नीज का तार। फिर आप देखेंगे अब ओमीय प्रतिरोध, तो आप देखिए कि अनओमीय प्रतिरोध, जो चालक ओम के नियम का पालन नहीं करता है उसके प्रतिरोध को अनोमीय प्रतिरोध कहते हैं, जैसे डायोड बल्ब का प्रतिरोध, ट्रायोड बल्ब का प्रतिरोध, ठीक है। फिर आप देखेंगे चालकता, किसी चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालक की चालकता, चालक की चालकता कहते हैं, इसे जी से सूचित करते हैं। इसका एसआई मात्रक अगर आप देखें तो सीमेन भी होता है। विशिष्ट प्रतिरोध, किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती उसके अनुप्रस्थ के क्षेत्र काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यदि चालक की लंबाई एल और उसकी अनुप्रस्थ काट की क्षेत्रफल ए हो तो आप देखेंगे आर अनुक्रमानुपाती वन अपॉन ए बराबर आर बराबर आप देखिए वन अपॉन जहाँ ए जिसके चालक विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है। अतः एक ही पदार्थ के बने हुए मोटे तार का प्रतिरोध कम और पतले तार का प्रतिरोध अधिक होता है। विशिष्ट चालकता, किसी चालक की विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालक का विशिष्ट चालकता कहते हैं, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। इसका ऐसा ही मात्रक आप देखेंगे ओम, ओम की पावर माइनस वन मीटर की पावर माइनस वन होता है। प्रतिरोधों का संयोजन, सामान्यतः प्रतिरोधों का संयोजन दो प्रकार से होता है, श्रेणी के क्रम में और समानांतर के क्रम में। श्रेणी क्रम में संयोजित प्रतिरोधों का समतुल्य प्रतिरोध समस्त प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधों के समतुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम उनके प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के बराबर होता है। ओम मीटर विद्युत प्रतिरोध को मापता है। फ्लोरोसेंट लैंप में चौक का प्रयोग प्रतिरोधकता को कम करने के लिए करते हैं। विद्युत शक्ति, विद्युत परिपथ में ऊर्जा के क्षय होने की दर को आप लोग शक्ति कहते हैं। इसका ऐसा ही मात्रक वाट है। किलोवाट घंटा मात्रक अथवा यूनिट, एक किलोवाट घंटा मात्रक अथवा एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का वह मात्रा है जो किसी परिपथ में एक घंटा में व्यय होती है, जबकि परिपथ में एक किलोवाट की शक्ति, किलोवाट घंटा बराबर आप देखेंगे घंटा मात्रक बराबर वोल्ट इंटू एम्पियर इंटू घंटा एक हजार बराबर वाट इंटू घंटा बटे एक हजार। अमीटर भी सुना होगा।
विद्युत धारा को एम्पियर में मापने के लिए अमीटर नामक यंत्र का प्रयोग करते हैं। इसे परिपथ में सदैव श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। वोल्ट मीटर भी सुना होगा। वोल्ट मीटर का प्रयोग परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने में किया जाता है और इसे परिपथ में सदैव समानांतर क्रम में लगाया जाता है। एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है। विद्युत फ्यूज, ये तो आप लोगों के घर में भी होगा। विद्युत फ्यूज का प्रयोग परिपथ में लगे उपकरणों की सुरक्षा के लिए करते हैं। यह टिन, इसमें आप देखेंगे तिरसठ परसेंट और सीसा सैंतीस परसेंट की मिश्र धातु का बना होता है। यह सदैव परिपथ के श्रेणी क्रम में होता है। इसका गलनांक कम होता है। अगर आप देखिए बिजली खराब आती है तो गल के नष्ट हो जाता है और आपकी जो भी मशीनें रहती है उनकी सुरक्षा प्रदान करता है। फिर आप देखें गैल्वेनोमीटर, विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति बताने वाला एक यंत्र है। इसकी सहायता 10 की पावर सहायता से 10 की पावर माइनस सिक्स एम्पियर तक की विद्युत धारा को मापा जाता है। संट का प्रयोग, संट एक अत्यंत कम प्रतिरोध वाला तार होता है जिसे गैल्वेनोमीटर के समांतर क्रम में लगाकर अमीटर बनाया जाता है। गैल्वेनोमीटर की श्रेणी क्रम में एक उच्च प्रतिरोध लगाकर वोल्ट मीटर बनाया जाता है। ट्रांसफार्मर भी आप लोगों ने सुना होगा। विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करने वाला यह एक ऐसा यंत्र है जो उच्च एसी को आप वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में और निम्न एसी वोल्टेज को आप देखिए एसी उच्च एलसी वोल्टेज में बदल देता है। यह केवल प्रत्यावर्ती धारा के लिए प्रयुक्त किया जाता है। ट्रांसफार्मर के क्रोड़ बनाने के लिए नरम लोहे का प्रयोग करते हैं। एसी डायनेमो की बात करें या जनरेटर, यह आंतरिक यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यह विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। विद्युत मोटर, यह एक ऐसा यंत्र है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। यह विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम नहीं करता है। दृष्टिकारी, प्रत्यावर्ती धारा को दृष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को दृष्टकारी कहते हैं। माइक्रोफोन, यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। माइक्रोफोन विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज डेनमार्क के वैज्ञानिक थे और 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 स्टर्ड ने की थी। और प्राथमिक शक्ति स्टेशनों पर जो विद्युत धारा उत्पन्न होती है ना, वह प्रत्यावर्ती धारा होती है और उसकी वोल्टता देखेंगे बाईस हज़ार होती है या इससे अधिक होती है। Grey grid of station transformer की सहायता से वोल्टता बढ़ा देता है। ये एक लाख बत्तीस हज़ार तक भी हो सकता है, हो सकती है, ताकि विद्युत संचरण में विद्युत ऊर्जा का क्षय बहुत कम हो। अब बात करते हैं चुंबकत्व। प्राकृतिक चुंबक लोहे का ऑक्साइड, इसका कोई हो, होता है और इसका निश्चित आकार नहीं होता है। इसका सूत्र आप देखें F E three O four. कृत्रिम विधियों द्वारा बनाए गए चुंबक को कृत्रिम चुंबक कहते हैं। यह लोहा, इस्पात, कोबाल्ट आदि से बनाया जाता है। यह विभिन्न आकृति की हो सकती है, छड़ चुंबक, घोड़ा नाल चुंबक, चुंबकीय सुई।
चुंबक लोहे को अपनी ओर आकर्षित करता है, इस गुण को चुंबकत्व कहते हैं। आप लोगों ने बड़ा बचपन में खेला होगा इससे। चुंबक के सिरों के समीप चुंबकत्व सबसे अधिक होता है और वे क्षेत्र चुंबक के ध्रुव कहलाते हैं। चुंबक के ठीक मध्य में चुंबकत्व नहीं होता है। चुंबक को क्षैतिज तल में स्वतंत्रतापूर्वक लटकाने पर उसका एक ध्रुव सदैव उत्तर की ओर और दूसरा ध्रुव आप देखेंगे दक्षिण की ओर ठहरता है। उत्तर की ओर ठहरने वाले ध्रुव को उत्तरी ध्रुव कहते हैं और दक्षिण की ओर ध्रुव ठहरने वाले ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। चुंबक के दो ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा को चुंबकीय अक्ष कहते हैं। समान ध्रुव में प्रतिकर्षण और असमान ध्रुव में आकर्षण होता है। ये भी आप लोगों ने बड़ा मजा लिया होगा इस चुंबक इस तरह करके। यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव परिणामी ध्रुव कहलाता है। चुंबक चुंबकीय पदार्थ में प्रेरण द्वारा चुंबकत्व उत्पन्न करता है। चुंबकीय क्षेत्र, चुंबक के चारों ओर वह क्षेत्र जिसमें चुंबक के प्रभाव का अनुभव किया जाता है चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की बात करें तो चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत एकांक लंबाई का ऐसा चालक तार रखा जाए जिसमें एकांक प्रबलता की धारा प्रभावित प्रवाहित हो रही है तो चालक पर लगने वाला बल चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की माप करता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक अदिश सदिश राशि है। कैसी सदिश? मात्रक न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर अथवा वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या टेस्ला होता है। चुंबकीय बल रेखाएं की बात करें तो चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं वैकल्पिक रेखाएं हैं जो उस स्थान में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को अविरत प्रदर्शन करती हैं। चुंबकीय बल रेखा के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करती है। चुंबकीय सुई उत्तर की तरह तरफ संकेत करती है। मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ 18 डिग्री का कोण बनाती है। कितना? 18। चुंबकीय बल रेखाओं के गुण अगर आप देखना है तो देखिए, चुंबकीय बल रेखाएं सदैव चुंबक के उत्तरी ध्रुव से निकलती हैं तथा वक्र बनाते हुए दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश कर जाती हैं और चुंबक के अंदर से होते हुए पुनः उत्तरी ध्रुव पर वापस आती हैं। दो बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं। चुंबकीय क्षेत्र जहां प्रबल होता है वहां बल रेखाएं आपस में पास पास होती हैं। एक बार चुंबकीय क्षेत्र को बल रेखाएं परस्पर समानांतर एवं बराबर बराबर दूरियों पर होती हैं। चुंबकीय पदार्थ की बात करें तो प्रति चुंबकीय पदार्थ, प्रति चुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्षेत्र की विपरीत दिशा में चुंब चुंबकित हो जाते हैं। जस्ता, बिस्मथ, तांबा, चांदी, सोना, हीरा, नमक, जल आदि प्रति चुंबकीय पदार्थों के उदाहरण हैं। अनुचुंबकीय पदार्थ, अनुचुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर रखने पर क्षेत्र की दिशा में थोड़ी सी एक से कम चुंबकीय हो जाते हैं। Platinum, chromium, sodium, aluminium, oxygen आदि। लोहे चुंबकीय, ये आप देखेंगे कि लोहे चुंबकीय पदार्थ वे होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर रखने पर क्षेत्र की दिशा में प्रबल रूप से चुंबकित हो जाते हैं। लोहा, निकल, कोबाल्ट, इस्पात। डोमेन, लोहे चुंबकीय पदार्थ में प्रत्येक परमाणु की एक चुम्बक चुंबक होता है, उसकी असंख्य परमाणुओं के समूह होते हैं जिन्हें डोमेन कहते हैं। एक डोमेन में आप देखें 10 की पावर 18 से लेकर 10 की पावर 21 तक परमाणु होते हैं। लोहे चुंबकीय पदार्थों का तीव्र चुंबकत्व इन डोमेनों के कारण ही होता है। डोमेन एक जगह और शब्द का आप लोग उल्लेख होता है, वो कौन सा जगह है? आप लोगों ने बना सुना होगा ऐसे तो मुझे लगता है डोमेन के बारे में। क्यूरी ताप, और क्यूरी ताप वह ताप होता है जिसके ऊपर पदार्थ अनुचुंबकीय व जिसके नीचे पदार्थ लोहे चुंबकीय होता है। लोहा एवं निकल के लिए क्यूरी ताप के मान को क्रमशः 770 डिग्री सेल्सियस और तथा तीन सौ अंठावन डिग्री सेल्सियस होता है। अस्थायी चुंबक बनाने के लिए नरम लोहे का प्रयोग होता है। स्थायी चुंबक बनाने के लिए इस्पात का प्रयोग होता है। भूचुंबकत्व, किसी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र को तीन तत्वों द्वारा व्यक्त किया जाता है: दिक्पात कोण, नमन कोण, चुंबकीय क्षेत्र की क्षैतिज घटक। तो ये भी आप लोग छोटे छोटे पॉइंट हैं ना, याद रखिएगा। दिक्पात कोण की बात करें तो किसी स्थान पर भौगोलिक यामोत्तर तथा चुंबकीय यामोत्तर के बीच के कोण को दिक्पात कोण कहते हैं। नमन कोण, किसी स्थान पर पृथ्वी का संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र क्षैतिज तल के साथ जितना कोण बनाता है उसे उस स्थान का नमन कोण कहते हैं। पृथ्वी के ध्रुव पर नमन कोण का मान 90 डिग्री और विषुवत रेखा पर जीरो होता है। चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक, पृथ्वी के संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक एच अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होता है, परंतु इसका मान आप देखेंगे जीरो दशमलव चार गॉस या जीरो दशमलव चार इंटू दस की पावर माइनस चार टेस्ला होता है। पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र दक्षिण से उत्तर दिशा में विस्तृत होता है। फिर आप परमाणु भौतिकी के बारे में पढ़ लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। परमाणु परमाणु वे सूक्ष्मतम कण हैं जो रासायनिक क्रिया में भाग ले सकते हैं, परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहते हैं। परमाणु मुख्यतः तीन मूल कणों, इसमें इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेगा, प्रोटॉन देखने को मिलेगा, न्यूट्रॉन देखने को मिलेगा, इनके मिलकर बने होते हैं। परमाणु के केंद्र में एक नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन न्यूट्रॉन रहते हैं और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है। बीच में आप देखेंगे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर रहता है। परमाणु में प्रोटॉन एवं इलेक्ट्रॉन की संख्या समान और आदेश आदेश विपरीत होता है, जिसके कारण यह उदासीन होता है। यहाँ देख लीजिए आप लोग मूल कणों की विशेषता है। एक प्रोटॉन है क्या, द्रव्यमान किलोग्राम में, आवेश कूलाम में, और एक खोजकर्ता हो गए। इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, इसका खोजकर्ता कौन था, न्यूट्रॉन का खोजकर्ता कौन था, इलेक्ट्रॉन का खोजकर्ता कौन था। ठीक है, प्रोटॉन की बात करें तो इसका द्रव्यमान आप देखेंगे एक दशमलव छह सौ बहत्तर गुणे दस की पावर माइनस सत्ताईस। आवेश की बात करें तो प्लस में एक दशमलव छः इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस, एक गोल्ड स्टीन ने इसकी खोज की थी। न्यूट्रॉन की बात करें तो एक दशमलव छः सौ पचहत्तर गुणे दस की पावर माइनस सत्ताईस, इसका आवेश जीरो होता है। चैडविक ने इसकी खोज की थी। इलेक्ट्रॉन की नौ दशमलव एक सौ आठ इंटू दस की पावर माइनस इकतीस, और इसका आवेश देखें तो माइनस ऋण में है, ऋणात्मक है, minus one point six into दस की पावर माइनस उन्नीस, जे जे थॉम्सन ने इसकी खोज की थी।
प्रोटॉन की गोल्डस्टीन ने, न्यूट्रॉन की चेडविक ने, इलेक्ट्रॉन की जे जे थॉम्सन ने। आज मूल कणों की संख्या तीस से ऊपर पहुंच चुकी है। कुछ मूल कण इस तरह ही हैं, एक कण हो गया, द्रव्यमान हो गया, आवेश हो गया, खोजकर्ता हो गया, विशेष किसके बारे में। पोजिट्रॉन, इसका द्रव्यमान नौ दशमलव एक सौ आठ इंटू दस की पावर माइनस इकतीस। आवेश की बात करें तो प्लस में एक दशमलव छः इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस। एंडरसन ने इसकी खोज की थी। इलेक्ट्रॉन का एंटीकण है। न्यूट्रिनो, इसका द्रव्यमान जीरो और इसका आवेश जीरो। पाउली ने इसकी खोज की थी। फाइव मेसॉन, इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन दो सौ चौहत्तर गुना, इलेक्ट्रॉन का दो सौ चौहत्तर गुना, धनात्मक एवं ऋणात्मक दोनों हो सकता है। युकावा ने इसकी खोज की थी। अस्थायी जीवन काल इसका दस माइन दस की पावर माइनस आठ सेकंड होता है। फोटोन जीरो जीरो, आइंस्टीन ने इसकी खोज की थी। इसका वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है। ठीक है। कैथोड किरणें, किरणों के बारे में सुने हैं तो जब विसर्जन नलिका के सिरों पर 10-20 किलो वोल्ट का विभवांतर लगाया जाता है तो उसका दाब जीरो दशमलव एक मिलीमीटर पारद के स्तर के बराबर होता है, तो उसके कैथोड से एक इलेक्ट्रॉन पुंज निकलने लगता है और इसे ही कैथोड किरण कहते हैं। कैथोड किरण केवल उच्च ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉनों का पुंज है। और इसके गुण की बात करें तो आप देखेंगे कैथोड किरण को केवल गैस का प्रयोग करके पैदा किया जा सकता है। कैथोड किरण के उत्पादन में वैभव का स्रोत प्रेरण कुंडली होता है, जो कम वैभव के सेल में बहुत उच्च वैभव प्रदान करता है। यह पारस्परिक प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। कैथोड किरण आदर्श होती है और सीधी रेखाओं में चलती है। कैथोड किरण ऋणात्मक होती है, इसलिए ये कैथोड से एनोड की तरफ गमन करती है। ये इलेक्ट्रॉन की बनी होती है और अपनी सतह के लंबवत निकलती है। कैथोड किरण का वेग प्रकाश के वेग का एक दसवां गुना होता है। वह किरण विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित होती है। वह गैसों को आयनीकृत कर देती है और धातु पर उसमें प्रभाव दिखलाती है। वह फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती है। इसकी वेधन क्षमता कम होती है, यह पतली धातु की चादर से पार कर जाती है। और कैथोड किरण तत् जब विद्युत क्षेत्र से होकर लंबवत गुजरती है तो इसका रास्ता परवलयाकार होता है। जब कैथोड किरणें किसी किसी उच्च परमाणु क्रमांक वाली धातु जैसे टंगस्टन में गिरती है तो ए एक्स किरणें उत्पन्न होती हैं। धनात्मक किरणें विसर्जन नलिका में यदि छिद्र युक्त कैथोड प्रयुक्त किए जाते हैं तो इनसे निकलने वाली किरणें कैथोड किरणों की ठीक विपरीत दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं और एनोड की ओर कुछ किरणें निकलती हैं और अतः ही एनोड से निकलने वाली धनावेशित किरणें होती हैं। इसका पता अठारह सौ छियासी में गोल्डस्टीन ने लगाया था। इनके अगर गुण देखें तो आप देखेंगे ये किरणें धनावेशित होती हैं, ये प्रतिदिन या स्फुरदीप्त उत्पन्न होती हैं, ये विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित हो जाती हैं। अर्धचालक, इसकी प्रतिरोधकता या चालकता धातुओं तथा विद्युत रोधी पदार्थों के बीच की होती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है।
तात्विक तात्विक अर्धचालक एसआई और जीई है। यौगिक अर्धचालक अकार्बनिक C D S, G A, A S, C D S E और I N P, carb कार्बनिक एंथ्रासीन मादित थैलोसिया सियानीस, कार्बनिक बहुलक पॉलीपायरोल, पॉलीएनिलीन, पॉलीथाइमोन। फिर आप देखेंगे नैज अर्धचालक। तो जिन अर्धचालकों में मुक्त इलेक्ट्रॉन या कोटर ऊष्मीय प्रभाव होता है उन उत्पन्न किए जाते हैं उन्हें नैज अर्धचालक कहा जाता है। नैज अर्धचालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन ई, हॉलों की संख्या आप देखिए एन एच के बराबर होती है, एन ई बराबर एन एच बराबर एन एल। यहाँ एन आई ई को नैज वाहक कहते हैं, वाहक सांद्रता कहते हैं। अर्धचालक में यह अद्वितीय गुण है, उनमें इलेक्ट्रॉनों के साथ साथ हॉल भी गति करते हैं। हॉल प्रभावी धनात्मक आवेश वाले एक आभासी युक्त मुक्त कण की तरह व्यवहार करता है, यह ऋणात्मक विभव की ओर गति करते हैं। ऐसे अर्धचालकों में धारा आई, इलेक्ट्रॉन धारा आई ई और हॉल धारा आई एच के युक्त के बराबर होता है। नैन नैज अर्धचालकों की चालकता उसके ताप पर निर्भर करती है, परंतु कक्ष ताप पर इसकी चालकता बहुत कम ही रहती है। अवद्रवी अपद्रवी अर्धचालक, जब किसी शुद्ध अर्धचालक में कोई उपयुक्त अशुद्धि अल्प अत्यल्प मात्रा में मिलाई जाती है तो उसकी चालकता में कई गुना वृद्धि होती है और इस प्रकार के पदार्थों में अपद्रवी अर्धचालक कहते हैं। और वांछित अशुद्धि को, वांछित अशुद्धि को अगर हम बात करें, अशुद्धि को सावधानी पूर्वक मिश्रित करना मादन या फिर आप देखिए अपमिश्रण कहलाता है वह अशुद्धि परमाणु परमाणु आमिश्रक कहलाते हैं। इस प्रकार के पदार्थ को मादित और अर्धचालक भी कहते हैं। अपमिश्रक ऐसा होना चाहिए जो मूल अर्धचालक पदार्थ के जालक को विकृत ना करे। अपमिश्रक के अणुओं तथा अर्धचालक के पदार्थों के अणुओं के आकार लगभग समान रहते हैं। धातु आप देखिए संयोजक एसआई और जीआई के मादान के दो प्रकार के मिश्रक का उपयोग किए जाते हैं। पंच संयोजक जैसे आर्सेनिक, एंटीमनी, फास्फोरस, ठीक है। त्रिसंयोजक जैसे इंडियम, बोरोन, एल्यूमिनियम। दाता पंच संयोजी अपद्रव्य दाता कहलाते हैं। ग्राही त्रिसंयोजी अपद्रव्य परमाणु ग्राही कहलाते हैं। डोपिंग अपद्रव्य मिलाए जाने की प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं। एन प्रकार के अर्धचालक ऐसे बाह्य अर्धचालक जिनमें विद्युत का प्रवाह मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाने के कारण होता है, एन प्रकार के अर्धचालक कहलाते हैं। जब शुद्ध अर्धचालक में पंच संयोजी अपद्रव्य मिला दिया जाता है तो इस प्रकार के अर्धचालक को प्रा-, अर्धचालक प्राप्त होते हैं। पंच संयोजक अपमिश्रक विद्युत चालन के लिए एक अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन प्रदान करते हैं और इसलिए ऐसे दाता शुद्धि कहते हैं। अतः पंच संयोजक अपमिश्रक के साथ अपमिश्रण होने पर नैज अर्धचालक में इलेक्ट्रॉन बहुसंख्यक आवेश वाहक तथा हॉल अल्पांश आवेश वाहक बन जाते हैं एन प्रकार के अर्धचालक के लिए।
ठीक है, तो इस तरह आप देख सकते हैं। पी के अर्धचालक, जिन अर्धचालकों में विद्युत का प्रवाह कोटरों की गति के कारण होता है इन्हें पी प्रकार के अर्धचालक कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में त्रिसंयोजी अवद्रव्य अपद्रव्य मिलाने से ऐसे अर्धचालक प्राप्त होते हैं। ऐसे अर्धचालक के लिए हॉल बहुसंख्यक वाहक तथा इलेक्ट्रॉन अल्पसंख्यक वाहक होते हैं। पी प्रकार के अर्धचालकों के लिए एन एच, इससे आप देखिए एन ई, ताप बढ़ाने पर अर्धचालक की चालकता बढ़ती है परंतु चालकता इसकी चालक की चालकता घटती है। पीएन संधि, पीएन संधि बहुत ही अर्धचालक युक्तियों जैसे डायोड, ट्रांजिस्टर आदि की मूल इकाई है। अर्धचालक डायोड यह मूल रूप से पीएन संधि होती है जिनके सिरों पर धात्विक संपर्क हो, जुड़े होते हैं ताकि इन संधि पर कोई बाह्य वोल्टता अनुप्रयुक्त की जा सके। अग्रदिशिक बायस में पीएन संधि डायोड, जब किसी अर्धचालक डायोड के दो सिरों के बीच कोई बाह्य वोल्टता भी इस प्रकार अनुप्रयुक्त की जाती है कि बैटरी का धन टर्मिनल पी फलक और ऋण टर्मिनल एन फलक से संयोजित करते हैं तो इसे अग्रदिशिक बायोसिस कहते हैं। फिर आप देखेंगे पश्च दिशिक बाय बायस पीएन संधि डायोड, जब किसी अर्धचालक डायोड के दो सिरों के बीच कोई बाह्य वोल्टता इस प्रकार अनुप्रयुक्त करते हैं कि बैटरी के धन टर्मिनल को एन फलक से तथा ऋण टर्मिनल को एफ पी फलक से जोड़ते हैं तो डायोड को पश्च दिशिक बायसित कहते हैं। डायोड बल्ब वैज्ञानिक फ्लेमिंग द्वारा सन 1904 में निर्मित एक ऐसी निर्वात नलिका जिसके केवल दो ही इलेक्ट्रॉन तंतु व प्लेट होते हैं और तंतु टंग, टंगस्टन का एक पतला तार होता है जिस पर बेरियम ऑक्साइड का लेप होता है और इसे इसे बैटरी से गर्म करने पर इलेक्ट्रॉन निकलते हैं जो धनावेशित प्लेट की ओर चलते हैं। इसके डायोड परिपथ में प्लेट धारा का प्रवाह होने लगता है। प्लेट धारा ओम के नियम का पालन करके चाइल्ड लेमुनर नियम का पालन करती है। कैथोड के आसपास एकत्रित इलेक्ट्रॉन समूह को अंतराल आवेश कहा जाता है। उपयोग की बात करें तो डायोड बल्ब त्रुजुकारी के रूप में प्रयोग होता है, अर्थात इसका द्वारा प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलते हैं। ट्रायोड बल्ब यह तीन इलेक्ट्रोड प्लेट ग्रिड व तंतु वाली एक निर्वात नलिका होती है। इसका निर्माण 1907 में लीडी फॉरेस्ट अमेरिका ने किया था। उपयोग इसका ट्रायोड बल्ब का प्रवर्तक दौलित प्रेसी और संसूचक की तरह होता है। जेनर डायोड, इसमें आप देखें तो इसका आविष्कार सी जेनर ने किया था। इसे भंजन क्षेत्र में पश्च दिशिक बायस में पिछले प्रचालित करने के लिए डिजाइन किया गया। इसका उपयोग वोल्टता नियंत्रक के रूप में करते हैं। फोटोडायोड, इसका उपयोग प्रकाशित संकेतों के संसूचन में होता है। प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी, इसका आविष्कार निक होलो न्याक ने किया। यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में रूपांतरित करता है। जिन अर्धचालकों का उपयोग दृश्य एलईडी के निर्माण में होता है उनका बैंड अंतराल कम से कम एक दशमलव आठ ईवी होता है। दृश्य विकास का स्पेक्ट्रम परस्पर म्यू आप देखें जीरो दशमलव चार म्यू एम से आप देखें जीरो दशमलव सात म्यू एम होता है, अर्थात इस तरह से आप देखिए। यौगिक यौगिक अर्धचालक गैलियम आर्सेनिक फॉस्फाइड का उपयोग विभिन्न वर्णों के एलईडी के निर्माण में होता है। जैसे आप देखिए कि गैस जी ए एस ए एस जीरो दशमलव सिक्स पी जीरो दशमलव फोर का उपयोग लाल एलईडी के बनाने में, जी ए ए एस का उपयोग अवरुक्त एलईडी बनाने में, इन एलईडी का उपयोग सुदूर नियंत्रण, चोर घंटी संयंत्र, प्रकाशिक संचार आदि में किया जाता है। सौर सेल भी आप लोगों ने सुना होगा। सौर सेल, सौर सेल मूल रूप से एक ऐसी पीएन संधि होता है जो जो आप देखेंगे सौर विकिरण के आपतित होने पर ईएमएफ उत्पन्न करती है। यह फोटो डायोड के सिद्धांत पर काम करता है। सौर सेल के निर्माण के लिए आदर्श पदार्थ के रूप में उन अर्धचालकों को लेते हैं जिनका बैंड अंतराल एक दशमलव पाँच ई वी के निकट होता है। और सौर सेलों के निर्माण के लिए उपयुक्त होने वाले अर्धचालक पदार्थ S I, G A S, C D T, C U I N S E two आदि। सौर सेलों के निर्माण के लिए पदार्थों के चयन के लिए मुख्य कसौटियाँ बैंड अंतराल, अधिक प्रकाश अवशोषण क्षमता, विद्युत चालकता, कच्चे पदार्थ की उपलब्धता और लागत। ठीक है। संधि ट्रांजिस्टर उन्नीस सौ सैंतालीस में ट्रांजिस्टर के आविष्कार का श्रेय बेल टेलीफोन प्रयोगशाला यूएसए के जे बार्डीन और डब्ल्यू एच बेटन को जाता है। यह ट्रांजिस्टर एक बिंदु संपर्क ट्रांजिस्टर था। पहले संधि ट्रांजिस्टर का आविष्कार उन्नीस सौ इक्यावन में विलियम साकल ने दो पीएन संधियों को एक दूसरे के पश्चिम फलकों को जोड़कर किया था। जब एक केवल संधि ट्रांजिस्टर ज्ञात था तो इसे केवल ट्रांजिस्टर कहा जाता था, परंतु समय के साथ नए नए ट्रांजिस्टरों का आविष्कार हुआ और नए ट्रांजिस्टर को पुराने से भेद करने के लिए इन्हें द्विध्रुवीय संधि ट्रांजिस्टर कहते हैं। तो ये भी आप लोगों को याद रखिएगा। कहिए क्या क्या याद रखें। Physics है देखिए भाई, मैं तो ज्ञाता नहीं हूँ Physics का, साफ साफ है। किसी ट्रांजिस्टर में तीन अपमिश्रित क्षेत्र होते हैं जो मिलकर आप देखेंगे आपसी में बीच में दो पी एन संधि बनाते हैं। N P N P P N N N P N transistor. इसमें एन प्रकार के अर्धचालक के दो खंड, उत्सर्जक और संग्राहक, पी प्रकार के अर्धचालक के एक खंड आधार द्वारा पृथक किए जाते हैं। पी एन पी ट्रांजिस्टर, इसमें आप देखें तो पी प्रकार के अर्धचालक के दो खंड, उत्सर्जक और संग्राहक, एन प्रकार के अर्धचालक के एक खंड आधार द्वारा पृथक किए जाते हैं। उत्सर्जक या ट्रांजिस्टर में प्रवाहित प्रवाहित धारा के लिए बहुसंख्यक आवेश वाहक की अत्यधिक मात्रा में आपूर्ति करता है। आधार यह केंद्रीय खंड होता है, यह अत्यंत पतला और कम अपमिश्रित होता है। संग्राहक यह खंड उत्सर्जक उत्सर्जक द्वारा प्रदान किए गए बहुसंख्यक आवेश वाहकों के अधिकांश भाग का संग्रहण करता है और संग्राहक फलक साधारण अपमिश्रित होता है, परंतु साइज में यह उत्सर्जक से बड़ा होता है। ट्रांजिस्टर का उपयोग मूल रूप से इसका उपयोग आप देखिए प्रवर्तक की भांति करने के लिए किया गया था, जो किसी सिग्नल को आवर्धित प्रति उत्पन्न करना, ठीक है। और वर्तमान में ट्रांजिस्टर का उपयोग उन अनेक प्रकार से होता है। इसे प्रवर्धक, एम्पलीफायर, स्विच, वोल्टेज नियामक, रेगुलेटर, सिग्नल मॉड्यूलेटर, ऑसिलेटर आदि के रूप में होता है। पहले जो कार्य ट्रायोड के लिए से लिए किए जाते थे।
और वे अधिकांश सब ट्रांजिस्टर के द्वारा हो रहे हैं। अतिचालकता के बारे में सुनेंगे, इसकी खोज 1911 में की गई थी केमर लिंद ओन्स ने। और अत्यंत निम्न ताप पर कुछ पदार्थों का विद्युत प्रतिरोध शून्य हो, हो जाता है और इन्हें ही अतिचालक कहते हैं और इस गुण को अतिचालकता कहते हैं। 4.2 के पर पारा अधिक अतिचालक बन जाता है और दो दशमलव दो सौ अड़सठ दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पर। इसे आप लोग नियोबेस्टीन काफ़ी ऊंचे ताप पर अतिचालकता प्राप्त करते हैं 100 केल्विन के ऊपर। अतिचालकता पूर्ण प्रति चुंबकीय होता है, अर्थात वह पूर्ण चुंबकीय कवच होता है जिसे कोई चुंबकीय बल रेखा भेद कर उसके अंदर नहीं जा सकती है। अतिचालकता के महत्व को देखते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में एक राष्ट्रीय अतिचालकता विज्ञान और तकनीकी बोर्ड भी स्थापना की थी। घड़ी में क्वार्ट्ज क्रिस्टल का दाब काम दाब पाइजो विद्युत प्रभाव पर आधारित होता है, तो इसे भी याद रखिएगा। अब लोग हम लोग बात करते हैं रेडियो सक्रियता के बारे में। आखिर रेडियो सक्रियता इसकी खोज किसने की थी, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। रेडियो सक्रियता की खोज फ्रेंच फ्रेंच वैज्ञानिक थे हेनरी बेकरल और पी क्यूरी और एम क्यूरी ने किया था। इस खोज के लिए तीनों को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। नोबेल पुरस्कार देखते हैं ना, वही भी मिला था इन्हें। और जिन नाभिकों में प्रोटॉनों की संख्या तिरासी या उससे अधिक होती है वे अस्थायी होते हैं और स्थायित्व प्राप्त करने के लिए ये नाभिक स्वतः ही अल्फा बीटा गामा किरणें उत्सर्जित करने लगते हैं। और ऐसे नाभिक जिन तत्वों के परमाणुओं में होते हैं उन्हें रेडियो एक्टिव तत्व भी कहते हैं तथा किरणों की उत्सर्जन की क्षमता को रेडियो सक्रियता कहते हैं। और गामा किरणें आप देखेंगे, गामा किरणें अल्फा बीटा किरणों के बाद ही उत्सर्जित होती हैं। और रॉबर्ट पेरे और उनकी पत्नी मैडम क्यूरी ने नई रेडियो एक्टिव तत्व रेडियम की खोज की थी। किसने? रॉबर्ट रॉबर्ट पेरे और उनकी पत्नी का नाम था मै, मैडम क्यूरी। रेडियो सक्रियता के दौरान निकलने वाले किरणों की पहचान सर्वप्रथम 1902 में रदरफोर्ड नामक वैज्ञानिक ने की थी। और सभी सभी प्राकृतिक रेडियो सक्रिय तत्व अल्फा बीटा गामा किरणों के उत्सर्जन के बाद अंततः सीसा में बदल जाते हैं। और यहाँ आप देखिए अल्फा गामा किरणों के गुण, जैसे उत्पत्ति नाभिक से होती है, किसकी? अल्फा की, बीटा की नाभिक से और गामा की भी नाभिक से। प्रकृति धनात्मक अल्फा, बीटा ऋणात्मक और गामा उदासीन। रचना two H E four, one E उदासीन और ये आप देखेंगे फोटान। द्रव्यमान इसका अगर देखें तो छः दशमलव छः इंटू दस की पावर माइनस सत्ताईस के जी में, और ना अगर बीटा का देखें तो नौ दशमलव एक दस गुणे दस की पावर माइनस इकतीस के जी में, और शून्य इसका आवेश प्लस टू ई, और इसका बीटा का अगर आप देखें तो minus one point six into दस की पावर माइनस उन्नीस सी, शून्य इसका गामा का शून्य। फोटो फोटोग्राफिक प्लेट पर प्रभाव अंडरवुड में, ये अंडरवुड में है, और विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में प्रभाव आप देखेंगे। सबसे अधिक वेधन क्षमता किसकी होती है? एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है। सबसे अधिक वेधन क्षमता किसकी होती है? गामा किरणों की। और सबसे अधिक आयनन क्षमता अल्फा किरणों की। एक अल्फा किरण से के निकलने से परमाणु संख्या में दो इकाई और द्रव्यमान संख्या में चार इकाई की कमी होती है। बीटा किरणों के निकल एक बीटा किरण के निकलने से परमाणु संख्या में एक इकाई की वृद्धि होती है और द्रव्यमान संख्या में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अल्फा बीटा किरणों के निकलने से परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या पर पड़ने वाले प्रभाव को वर्ग विस्थापन नियम या इसे सोडी फ्रोजन नियम भी कहते हैं। रेडियो सक्रियता की माप जी एम काउंटर से की जाती है और जितने समय जितने समय में किसी रेडियो सक्रिय तत्व के परमाणुओं की संख्या आधी हो जाए तो वह समय उस तत्व का अर्ध जीवन काल कहलाता है। इसे प्राय एच एल या फिर T up one upon T one upon two से सूचित किया जाता है, एक तरह से संकेत। अभ्र कोष्ठ क्लाउड चैम्बर, इसका उपयोग रेडियो एक्टिव कणों की उपस्थिति का पता लगाने के लिए, उनकी ऊर्जा को मापने आदि के लिए किया जाता है। इसका आविष्कार सी आर टी विल्सन ने किया था। जीवाश्म मृत पेड़ पौधों आदि के आयु का अंकन कार्बन चौदह के द्वारा लगाया जाता है। इतिहास में आप भी आप लोगों ने इसे पढ़ा होगा। इस विधि में जीवाश्म या मृत पेड़ पौधों से प्राप्त कार्बन के दो समस्थानिक, एक तो आप देखेंगे सिक्स सी ट्वेल्व और सिक्स सी फोर्टीन का अनुपात ज्ञात करके आयु का निर्धारण किया जाता है। द्रव्यमान ऊर्जा संबंध, 1905 में आइंस्टीन ने द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच एक संबंध स्थापित किया जिसे आपेक्षिक आपेक्षिकता का सिद्धांत कहते हैं। और इसके अनुसार द्रव्यमान एवं ऊर्जा एक दूसरे से स्वतंत्र स्वतंत्र नहीं है, बल्कि दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं और प्रत्येक पदार्थ में उनके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है। यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान एम और प्रकाश का वेग सी है तो इसका द्रव्यमान, इसके इस द्रव्यमान से संबद्ध ऊर्जा ई बराबर एम सी स्क्वायर होगा। आइंस्टीन जर्मनी में जन्मे अमेरिकी वैज्ञानिक थे जिन्हें 1921 में आप देखेंगे भौतिकी का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। किसका? Physics के क्षेत्र में। सूर्य से पृथ्वी को लगातार ऊर्जा ऊष्मा के रूप में प्राप्त हो रही है, जिसके फलस्वरूप सूर्य का द्रव्यमान लगातार घटता जा रहा है। आंकड़ों के अनुसार अगर हम लोग बात माने तो सूर्य से पृथ्वी के प्रति को प्रति सेकंड चार चार गुणे दस की पावर छब्बीस जूल ऊर्जा प्राप्त हो रही है, जिसके फलस्वरूप इसका द्रव्यमान लगभग चार दशमलव चार इंटू दस की पावर नौ किलो प्रति सेकंड की दर से घट रहा है। परंतु सूर्य का द्रव्यमान इतना अधिक है कि वह लगातार एक हजार करोड़ वर्षों तक इस दर से ऊर्जा देता रहेगा। तो बहुत है, कई आपकी पीढ़ियां रह लेंगी सूर्य के उजियाले को, एक तरह से प्रकाश को देख लेंगी। नाभिकीय विखंडन तथा संलयन। नाभिकीय विखंडन वह नाभिकीय प्रतिक्रिया जिसमें कोई एक भारी नाभिक दो भागों में टूटता है, नाभिकीय विखंडन कहलाता है। विखंडन के दौरान उत्पन्न ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। क्या कहते हैं? नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं।
सबसे पहले नाभिकीय विखंडन अमेरिकी वैज्ञानिक स्ट्रासमैन और हॉर्न के द्वारा दिखाया गया था। इन्होंने जब यूरेनियम 235 पर न्यूट्रॉनों की बमबारी की तो वह पाया कि न्यू यूरेनिक यूरेनियम के नाभिक नाभिक दो खंडों में विभाजित हो गए। श्रृंखला अभिक्रिया, जब यूरेनियम पर न्यूट्रॉनों की बमबारी की जाती है तो एक यूरेनियम नाभिक के विखंडन पर बहुत अधिक ऊर्जा व तीन नए न्यूट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। ये उत्सर्जित न्यूट्रॉन यूरेनियम के अन्य नाभिकों को विखंडित करते हैं और इस प्रकार यूरेनियम नाभिकों नाभिकों के विखंडन की एक श्रृंखला बन जाती है और इसे ही आप लोग श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं। श्रृंखला अभिक्रिया दो तरह की होती है, अनियंत्रित श्रृंखला और आपकी नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया की बात करें तो इस अभिक्रिया में तीन नए निकलने निकलने वाले न्यूट्रॉन पर नियंत्रण नहीं होता है, जिसके कारण नाभिकों के विखंडन की दर एक, तीन, नौ, सत्ताईस इस तरह से अनु, अनुसार होती है। फलस्वरूप ऊर्जा अत्यंत तीव्र गति से उत्पन्न होती है और बहुत कम समय में बहुत अधिक विनाश कर सकती है। इस अभिक्रिया में प्रचंड विस्फोट होता है। परमाणु बम में यही अभिक्रिया होती है, तो याद रखिएगा। नाभिकीय जो क्या है, आप लोग जो नाभिकीय विखंडन देखते हैं ना, ये परमाणु बम इसी से के द्वारा काम करता है। अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया का उदाहरण है आपका दे परमाणु बम। परमाणु बम परमाणु बम का विकास जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर के निर्देश निर्देशन में अमेरिका के द मैनहट्टन प्रोजेक्ट के तहत द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुआ था। परमाणु बम को बनाने के लिए यूरेनियम यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम 200 आप देखिए उनतालीस का प्रयोग किया जाता है। यह नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित होता है। परमाणु बम का सर्वप्रथम प्रयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा जापान के विरुद्ध किया गया था। ये 6 अगस्त 1945 को और दूसरा 9 अगस्त 1945 को। आपने देखा होगा 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर परमाणु बम गिराए गए थे। देखा क्या होगा आप लोगों ने, इतिहास में पढ़ा होगा, इतिहास पढ़ते रहते हैं। इसी के साथ आप देखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध भी खत्म हो गया था। फिर आपकी दूसरी नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया है। यह अभिक्रिया धीरे धीरे होती है और इससे इससे प्राप्त ऊर्जा का उपयोग लाभदायक कार्यों के लिए होता है। परमाणु भट्टी या नाभिकीय रिएक्टर में यही अभिक्रिया अपनाई जाती है। परमाणु भट्टी या नाभिकीय रिएक्टर सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर प्रोफेसर फर्मी के निर्देशन पर शिकागो विश्वविद्यालय में बनाया गया था। कहाँ? शिकागो में। नाभिकीय नाभिकीय रिएक्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ बलियाँ हैं। रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम 235, प्लूटोनियम दो या प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस का प्रयोग होता है। रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग होता है। मंदक रिएक्टर में न्यूट्रॉन की गति को धीमा करता है और रिएक्टर में नियंत्रण नियंत्रक छड़ के रूप में कैडमियम या ब्रॉन बोरॉन छड़ का उपयोग किया जाता है। इसकी सहायता से नाभिक के विखंडन के दौरान निकलने वाले तीन नए न्यूट्रॉन में से दो को अवशोषित कर लिया जाता है।
नाभिकीय रिएक्टर के उपयोग की बात करें तो इससे प्राप्त नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है, की जा सकती है। और रिएक्टर में अनेक प्रकार के समस्थानिक उत्पन्न किए जा सकते हैं, जिसका उपयोग चिकित्सा विज्ञान, कृषि आदि में किया जा सकता है। नाभिकीय संलयन, ये नाभिकीय विखंडन हो गया, और परमाणु बम आप देखते हैं कि इसी का उदाहरण है एक तरह से। जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं वह अत्यंत अत्यधिक ऊर्जा विमुक्त करते हैं, तो इस अभिक्रिया को नाभिकीय संलयन करते हैं। एक नाभिकीय संलयन अभिक्रिया का उदाहरण one H two, one H three, आप देखेंगे टू एच ई फोर, और फिर आप देखेंगे जीरो एन की पावर वन प्लस सत्रह दशमलव छः एम ई वी। सौर एवं तारों से प्राप्त ऊर्जा एवं प्रकाश का स्रोत नाभिकीय संलयन है। नाभिकों को सल, संलयित करने के लिए करीब दस की पावर आठ केल्विन के उच्च ताप और अत्यंत उच्च दाब की आवश्यकता होती है। हाइड्रोजन बम, हाइड्रोजन बम का विकास एडवर्ड टेलर ने उन्नीस सौ बावन में किया था। यह नाभिकीय संलयन पर आधारित है। यह बम परमाणु बम की अपेक्षा सौ गुना अत्यधिक शक्तिशाली है। आप समझ रहे हैं कितना नुकसान पहुंचा सकता है। अब बात कर लेते हैं ब्रह्मांड की। चलें करें बात, जरूरी भी है। पिंड को घेरने वाले अपार अपार आकाश तथा उसमें उपस्थित सभी खगोलीय पिंड, जिसमें मंदाकिनी, तारे, ग्रह, उपग्रह एवं संपूर्ण ऊर्जा ऊर्जा को समग्र रूप से ब्रह्मांड कहते हैं, यूनिवर्स कहते हैं। और ब्रह्मांड से संबंधित अध्ययन को ब्रह्मांड विज्ञान कहते हैं, कॉस्मोलॉजी। और ब्रह्मांड इतना विशाल है जितना कि हम कल्पना भी नहीं कर सकते। इसके आकार की विशालता, इसके तारों की संख्या, अपार दूरी और द्रव्यमान का अनुमान लगाना कठिन है। फिर भी बड़े परि-, परिमाण की संख्याओं के सहारे इनका अनुमान लगाने की कोशिश की जाती है। खगोल वैज्ञानिक के वैज्ञानिकों के अनुसार ब्रह्मांड में सैकड़ों अरब मंदाकिनी तथा प्रत्येक मंदाकिनी में लगभग आप देखें एक सौ अरब तारे हैं और इस प्रकार तारों की संख्या, कुल संख्या दस की पावर ग्यारह इंटू दस की पावर ग्यारह बराबर दस की पावर बाईस कोटि होगी। ब्रह्मांड की उत्पत्ति की अगर बात करें तो इसमें आप देखेंगे ब्रह्मांड के प्रारंभ तथा उसके भविष्य के प्रश्न को लेकर अनेक सिद्धांत व्यक्त किए गए हैं। उन सभी सिद्धांतों में बिग बैंग सिद्धांत, बिग, बिग बैंग थ्योरी को सर्वाधिक मान्यता मिली हुई है। और यह सिद्धांत उस समय प्रतिपादित किया गया जब खगोल वैज्ञानिकों ने विकसित टेलीस्कोप तथा अन्य वैज्ञानिक साधनों द्वारा प्रेक्षणों के आधार पर यह बतलाया कि हमारा ब्रह्मांड लगातार फैलता जा रहा है। और ब्रह्मांड के प्रसार का सिद्धांत डॉपलर प्रभाव पर प्राप्त प्रेक्षण जैसे अवरक्त विस्थापन कहा जाता है और पर आधारित है। अवरक्त विस्थापन, यदि हम प्रकाश स्रोत की ओर चलें तो प्रकाश तरंग की आवृत्ति में आभासी वृद्धि होगी, अर्थात यह दृश्य प्रकाश के स्पेक्ट्रम के नीले वर्ण की ओर विस्थापित होगी। और इसके विपरीत यदि प्रकाश स्रोत की दूरी हमसे बढ़ती जा जाए तो प्राप्त प्रकाश की आवृत्ति में आभासी ह्रास होगा और यह आवृत्ति दृश्य स्पेक्ट्रम के लाल वर्ण की ओर विस्थापित होगी और इस प्रकार के विस्थापन को अवरक्त विस्थापन कहते हैं। अवरक्त विस्थापन के आधार पर ही उन्नीस सौ उनतीस में अब कैलिफोर्निया स्थित माउंट विल्सन वेधशाला में कार्य करते हुए एडविन हब्बल ने ब्रह्मांड में होने वाले प्रसार की पुष्टि की थी और अपने प्रेक्षणों के दौरान हब्बल ने पाया कि कुछ निकटतम मंदाकिनियों के वर्णक्रम की अवशोषण रेखाएं वर्णक्रम के लाल छोरे की छोर की ओर खिसक रही हैं। अतः अपने प्रेक्षणों के क्रम में निम्नलिखित दो निष्कर्षों पर पहुंचे। सभी मंदाकिनियां हमसे दूर जा रहे हैं। कोई मंदाकिनी हमसे जितनी दूर पर है वह उतनी ही तेजी से हमसे दूर जा रहा है। इस प्रकार मंदाकिनी का वेग भी और दूरी डी के समानुपाती होगा। ठीक है, सूत्र को, इस सूत्र को हब्बल का नियम कहते हैं, हब्बल का। और यहाँ एच एक नियतांक है जिसे हब्बल नियतांक या हब्बल पैरामीटर भी कहते हैं। नियतांक एच बराबर मात्रक आप देखें किलोमीटर में प्रति सेकंड एमपीसी, इसका मान आप इस तरह से देखिए मेगा पारसेक। हब्बल पैरामीटर का मात्रक समय का व्युत्क्रम व्युत्क्रम होता है, अतः अवश्य ही समय का मात्रक होगा। इस प्रकार हम यदि समय को पीछे ले जाएं तो ब्रह्मांड की आयु का आकलन आकलन से पंद्रह इंटू दस की पावर नौ वर्ष नौ वर्ष आता है और प्राप्त प्रेक्षणों के आधार प्रेक्षणों के आधार पर ब्रह्मांड की आयु दस इंटू दस की पावर नौ वर्ष से लेकर उन्नीस इंटू दस की पावर नौ यानी कि उन्नीस गुणे दस की पावर नौ वर्ष के बीच मानी जाती है। हब्बल के मंदाकिनियों के प्रतिसरण के नियम पर आइजैक इस एसिमोव का कहना है कि हब्बल के निरूपण के अनुसार यदि दूरी के साथ प्रतिसरण की गति बढ़ती जाए तो 135 करोड़ प्रकाश वर्ष की दूरी पर मंदाकिनियां इस तेजी से प्रतिसरण करेंगी कि उन्हें देख पाना हमारे लिए संभव नहीं होगा। मंदाकिनी आखिर क्या होती है? मंदाकिनी अरबों तारों का एक विशाल निकाय है। तारे मंदाकिनी के साथ बंधे रहते हैं और इसके लिए चारों मौलिक बंधों गुरुत्वाकर्षण बल, विद्युत चुम्बकीय बल, प्रबल या दृढ़ बल और कमजोर बल में गुरुत्वाकर्षण बल जिम्मेदार होता है। ब्रह्मांड में लगभग 100 अरब मंदाकिनियां यानी कि 10 की पावर ग्यारह मंदाकिनियां हैं और प्रत्येक मंदाकिनी में औसतन 100 अरब तारे हैं, 10 की पावर ग्यारह तारे हैं। यानी ब्रह्मांड में तारों की कुल संख्या लगभग आप देखेंगे 10 की पावर बाईस है। प्रत्येक मंदाकिनी में तारों की अतिरिक्त गैसें और धूल भी होती हैं। मंदाकिनी का नब अंठानवे परसेंट भाग तारों से और दो परसेंट भाग गैस और धूलों से बना होता है। मंदाकिनी की विशालता के कारण इसे प्रायद्वीप ब्रह्मांड भी कहते हैं। मंदाकिनी का वर्गीकरण अगर आप देखें तो मंदाकिनी को प्राय उनकी आकृति के आधार पर तीन भागों में बांटते हैं, सर्पिल, दीर्घवृत्तीय और अनियमित।
और यह एक ज्ञात मंदाकिनियों में 80 परसेंट आप सर्पिल देखेंगे, 17 परसेंट दीर्घवृत्तीय और 3 परसेंट अनियमित आकार वाली। हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला या आकाशगंगा और इसमें सबसे नज़दीक मंदाकिनी देवयानी है, सर्पिल आकार वाली मंदाकिनी है। सर्पिल मंदाकिनी दूरी दूसरी मंदाकिनियों से प्रायः काफ़ी बड़ी होती है। दुग्ध मेखला, हमारा सौरमंडल दुग्ध मेखला या आकाशगंगा नामक मंदाकिनी का सदस्य है। इसका व्यास लगभग दस की पावर पाँच प्रकाश वर्ष और यह मन, मंथर गति से मंथर गति से अब चक्कर काट रही है। दुग्ध मेखला मंदाकिनी अपने केंद्र के चारों ओर धीरे धीरे घूमती है और तारे इसके केंद्र के चारों ओर धीरे धीरे घूमते हैं। सूर्य भी सौरमंडल सहित इसके केंद्र के चारों ओर घूर्णन करता है और इसे एक परिक्रमा पूरी करने में लगभग 250 मिलियन यानी कि 25 करोड़ वर्ष लगते हैं। और पृथ्वी पर लोग दुग्ध मेखला मंदाकिनी का अभिमुख दृश्य देख पाते हैं क्योंकि पृथ्वी स्वयं इस मंदाकिनी का हिस्सा है। हमारी मंदाकिनी के तारे चपटी चक्रिकानुमा संरचना में अंतर्विष्ट होते हैं जो अंतरिक्ष के अंदर दस की पावर पर पाँच प्रकाश वर्ष तक फैली होती है। तारों की चक्किका केंद्र पर काफ़ी मोटी होती है जो मंदाकिनी के केंद्र पर तारों के अपेक्षाकृत उच्च सांद्रण को दर्शाता है। हमारा सूर्य और उसके ग्रह मंदाकिनी के केंद्रीय भाग से लगभग तीन इंटू दस की पावर चार प्रकाश वर्ष की दूरी पर चक्रीय नुमा संरचना के एक पास पर स्थित है। अतः सूर्य दुग्ध मेखला मंदाकिनी के केंद्र से काफ़ी दूर है। यदि आकाश स्वच्छ है तो दुग्ध मेखला मंदाकिनी अंधेरी रात में उत्तर से दक्षिण आकाश में हल्के सफ़ेद तारों की चौड़ी पट्टी के रूप में प्रतीत होता है जो करोड़ों टिमटिमाते तारों से मिलकर बनी है। अंधेरी रात में पृथ्वी से देखने पर यह प्रकाश की बहती हुई नदी की तरह प्रतीत होती है। यह आकाशगंगा कहलाती है। ठीक है, तारामंडल। तारामंडल पृथ्वी से देखने पर देखने पर तारों का कोई समूह किसी विशेष आकृति के रूप में प्रतीत होता है। हमारे पूर्वजों ने इन्हें ऐसे कई तारा तारा समूहों के कुछ आकृतियां की कल्पना की और उनका विशेष नाम भी दिया। तारों के किसी इस किसी ऐसे समूह को तारामंडल कहते हैं और इन तारामंडलों का नामकरण नामकरण उनकी आकृति के आधार पर की गई है। और प्रमुख तारामंडल बृहत सप्तऋषि मंडल, लघु सप्तऋषि मंडल, मृग, सग्नस, हाइड्रा। आकाश में कुल नवासी तारामंडल देखने को मिलेंगे। इससे इसमें सबसे बड़ा तारामंडल सेंटरस है जिसमें चौरानवे तारे हैं। हाइड्रा में कम से कम आप देखें अड़सठ तारे हैं। कितने? अड़सठ तारे हैं। बृहत सप्तऋषि नामक तारामंडल में बहुत से तारे हैं जिसमें सात सर्वाधिक चमकदार तारे हैं जो आसानी से दिखाई देते हैं। इन तारों से बना तारामंडल सामान्यतः बृहत सप्त सप्तर्षि या बिग डिपर कहलाता है। लघु सप्तर्षि में अधिक चमक चमक वाले सात प्रमुख तारे हैं। उत्तरी गोलार्ध में बृहत सप्तर्षि एवं लघु सप्तर्षि तारामंडल को प्रायः बसंत ऋतु में देखा जा सकता है।
मृग तारामंडल को शीत ऋतु में देखा जा सकता है इसे, और मेघ सर्वाधिक भव्य तारामंडलों में से एक है। इसमें सात चमकीले तारे हैं, जिनमें से चार किसी चतुर्भुज की आकृति बनाते प्रतीत होते हैं और इस चतुर्भुज के एक कोने पर सबसे विशाल तारों में एक बीटल गीज नाम का तारा स्थित है, जबकि दूसरे विपरीत कोने पर रिगेल नामक अन्य चमकदार तारा स्थित है। मृग के अन्य तीन प्रमुख तारे तारामंडल के मध्य में एक सरल रेखा में अवस्थित हैं। फिर आप देखें कि तारे स्टार स्टार्स ऐसे खगोलीय पिंड हैं जो लगातार प्रकाश एवं ऊष्मा उत्सर्जित करते रहते हैं और यह सूर्य भी सूर्य भी एक तारा है। भार के अनुपात में तारा में आप देखें तो तारों में सत्तर परसेंट हाइड्रोजन, अट्ठाईस परसेंट हीलियम, एक दशमलव पाँच परसेंट कार्बन, हाइड्रोजन और नियॉन तथा जीरो दशमलव पाँच परसेंट में लोहे और अन्य भारी तत्व होते हैं। तारों को उनके भौतिक अभिलक्षणों जैसे आकार, रंग, चमक और ताप के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है। तारे तीन रंग के होते हैं, लाल, सफ़ेद और नीला। तारे का रंग पृष्ठ ताप द्वारा निर्धारित होता है। तारे जिनका पृष्ठ ताप अपेक्षाकृत निम्न होता है लाल रंग के होते हैं। उच्च पृष्ठ ताप वाले तारे सफ़ेद होते हैं, जबकि वे तारे जिनका पृष्ठ तनाव ताप अत्यधिक उच्च होता है रंग में नीले होते हैं। फिर आप देखेंगे प्रोक्सिमा सेंटोरी, यह सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा है। पृथ्वी से इसकी दूरी चार दशमलव बाईस प्रकाश वर्ष है। अल्फा सेंचुरी पृथ्वी से आप देखेंगे चार दशमलव तीन प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। सभी तारे ध्रुव तारे को छोड़कर रात्रि में आकाश में पूर्व से पश्चिम की ओर चलते प्रतीत होते होंगे, क्योंकि पृथ्वी स्वयं अपने धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है। तारे विपरीत दिशा में पूर्व से पश्चिम की ओर चलते हुए प्रतीत होते हैं। अतः आकाश में तारों की आभासी गति पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूर्णन के कारण होती है। ध्रुव तारा उत्तरी ध्रुव के ठीक ऊपर स्थित प्रतीत होता है और समय के साथ अपनी स्थिति नहीं बदलता है, क्योंकि यह पृथ्वी के घूर्णन की धुरी अक्ष पर स्थित होता है। ध्रुव तारा इस उर्सा माइनर या लिटिल बियर द्वारा तारा समूह का सदस्य है। तारों का जन्म और विकास की बात करें तो तारों के विकास निर्माण का कच्चा माल मुख्यतः हाइड्रोजन व हीलियम है और तारों का जीवन चक्र मंदाकिनियों में उपस्थित हाइड्रोजन व हीलियम गैसों के घने बादलों के रूप में एकत्रित होने के साथ आरंभ होता है। आदि तारा का निर्माण, तारे का जीवन चक्र आकाशगंगा में हाइड्रोजन तथा हीलियम गैस के संघनन से प्रारंभ होता है, जो अंततः घने बादलों का रूप धारण कर लेते हैं और इन बादलों को ऊंट बादल भी कहते हैं। इन बादलों का तापमान देखें तो माइनस तिहत्तर, एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। जैसे जैसे इन बादलों का आकार बढ़ता है तो गैसों के अणुओं के बीच गुरुत्वाकर्षण बल बढ़ जाता है और जब बादलों का आकार काफ़ी बड़ा होता है तो तब यह स्वयं के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण सिकुड़ना चला जाता है, सिकुड़ता। यह सिकुड़ता हुआ घना गैस पिंड आदि तारा कहलाता है। आदि तारा प्रकाश उत्सर्जित नहीं करता है।
प्रकाश उत्सर्जित नहीं करता है आदि तारा। ठीक है, आदि तारे से तारे का निर्माण। आदि तारा अत्यधिक सघन गैसीय द्रव्यमान है जो विशाल गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आगे भी संकुचित होता रहता है। ज्यों ही आदि तारा आगे संकुचित होना आरंभ करता है तो गैसों के बादलों में उपस्थित हाइड्रोजन परमाणु अधिक जल्दी जल्दी परस्पर टकराने लगते हैं और हाइड्रोजन परमाणु की एक टक्कर आदि तारे के ताप को अधिकाधिक बढ़ा देते हैं। आदि तारे के संकुचन की प्रक्रिया लाखों वर्षों तक चलती रहती है, जिसके दौरान आदि तारा में आंतरिक ताप आरंभ में मात्र एक सौ माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक बढ़ता है और इससे अत्यधिक उच्च ताप पर हाइड्रोजन की नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होने लगती है और इस अभिक्रिया प्रक्रिया में चार छोटे हाइड्रोजन नाभिक संलयित होकर बड़े हीलियम नाभिक बनाते हैं। ऊष्मा तथा प्रकाश की ऊर्जा में के रूप में ऊर्जा की विशाल मात्रा उत्पन्न करते हैं। हाइड्रोजन के संलयन से हीलियम बनने के दौरान उत्पन्न ऊर्जा आदि तारा को चमक प्रदान करता है, वह तारा बन जाता है। और तारे के अगर अंतिम जीवन के अंतिम चरण की बात करें तो अपने जीवन के अंतिम चरण के पहले भाग में तारा लाल दानव प्रवस्था में प्रवेश करता है। इसके बाद उसका भविष्य उसके प्रारंभिक द्रव्यमान पर निर्भर करता है। यहाँ दो स्थितियां उत्पन्न होती हैं। यदि तारे का प्रारंभिक द्रव्यमान शून्य सूर्य के द्रव्यमान के तुल्य होता है तो रक्त दानव तारा अपने प्रसारित बाह्य आवरण को खो देता है और उसका कोण सिकुड़ करके श्वेत वामन ता, तारा बनाता है, जो अंत गंतव्य अंतरिक्ष में पदार्थों के सघन पिंड के रूप में नष्ट हो जाता है। दूसरी इसमें यदि तारा का प्रारंभिक द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से काफी अधिक होता है तो उसके बना रक्त दानव तारा अधिनव तारा तारे के रूप में विस्फोट करता है और इस विस्फोट अधिनव तारे का कोण संकुचित होकर न्यूट्रॉन तारा अथवा कृष्ण छिद्र बन जाता है। ठीक है, यहाँ भी कुछ दिया गया है, इन्हें भी देख लीजिए। महान भारतीय वैज्ञानिक चंद्रशेखर ने उन तारों का विस्तृत अध्ययन किया जो श्वेत वामन तारों में परिवर्तित होकर अपना जीवन समाप्त करते हैं। चंद्रशेखर ने निष्कर्ष निकाला कि सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चवालीस गुना से कम द्रव्यमान वाले तारे श्वेत वामन तारे के रूप में समाप्त होते हैं और सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चवालीस गुना से अधिक द्रव्यमान के तारे अधिनव तारे के रूप में विस्फोट करते हैं, जो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन तारों या कृष्ण छिद्र में परिवर्तित होकर अपना जीवन समाप्त करते हैं। और सौर द्रव्यमान या सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चवालीस गुना की अधिकतम सीमा तारे के लिए श्वेत वामन के रूप में अपना जीवन समाप्त करने के लिए कुछ चंद्रशेखर सीमा के नाम से जाना जाता है। और चंद्रसीमा सीमा कहते हैं। इसी सिद्धांत के लिए डॉक्टर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इन्हें भी याद रखिएगा, इन्हें नोबेल पुरस्कार काहे के लिए मिला था? चंद्रशेखर सीमा के लिए। फिर आप देख लीजिए रक्त दानव व्यवस्था। आरंभ में तारों में मुख्यतः हाइड्रोजन होती है। समय बीतने के साथ हाइड्रोजन केंद्र से बाहर की ओर और हीलियम में परिवर्तित हो जाती है। और अब जब तारे के कोर में उपस्थित संपूर्ण हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित हो जाएगी तो कोर में संलयन अभिक्रिया बंद हो जाएगी और संलयन अभिक्रिया के बंद हो जाने के कारण तारे के कोण के भीतर दाब कम हो जाएगा और कोण अपने निजी गुरुत्व के तहत संकुचित होने लग, लगेगा। लेकिन तारे के बाहरी आवरण में कुछ हाइड्रोजन बची रहती है जो संलयन अभिक्रिया पर ऊष्मा विमुक्त करती है, परंतु तीव्रता बहुत कम होती होगी इसकी। इन सभी परिवर्तनों के कारण तारे में समग्र संतुलन गड़बड़ हो गड़बड़ हो जाता है और उसे पुनः व्यवस्थित करने के उद्देश्य से तारों को उसके बाहरी क्षेत्र में प्रसार करना पड़ता है, जबकि गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव के कारण उसके कोण में संकुचन होता है और अतः सामान्य तारे से रक्त दानव तारे में परिवर्तन हो में तारे का कोण सिकुड़ना सिकुड़ता है, जबकि बाहरी आवरण में अत्यधिक प्रसार होता है और यह रक्त दानव तारा कहलाता है, क्योंकि यह रंग में लाल और आकार में दानव आकार का होता है। हमारा अपना तारा सूर्य अब से लगभग 5000 मिलियन वर्षों के बाद रक्त दानव तारे में बदल जाएगा। सूर्य का प्रसारित बाहरी आवरण तब इतना बड़ा हो जाएगा कि यह अंतर्ग्रहों जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी को भी निकल जाएगा और तारा रक्त दानव प्रावस्था में अवस्थित थोड़े समय ही रहता है, क्योंकि इस अवस्था में यह नितांत अस्थायी रहता है। श्वेत बावन तारा, तारे का निर्माण। जैसा कि ऊपर बताया गया है कि तारे, तारा जब रक्त दानव अवस्था में पहुंचता है तो उसका भविष्य उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। जब रक्त दानव तारा और द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान के तुल्य होगा तो वह अपना प्रसारित ब्रह्म बाह्य आवरण खो देगा, केवल उसका कोड़ क्रोड़ बचा रहेगा। यह हीलियम क्रोड़ गुरुत्वाकर्षण के कारण धीरे धीरे द्रव के अत्यधिक सघन पिंड में संकुचित होगा और हीलियम कोड़ के इस अत्यधिक संकुचन के कारण कारण कोड़ का ताप अत्यधिक बढ़ जाएगा व नाभिकीय संलयन अभिक्रिया का एक अन्य सेट प्रारंभ हो जाएगा और जिससे हीलियम भारी तत्वों जैसे कार्बन में परिवर्तित होगा और ऊर्जा की अत्यधिक विशाल मात्रा निर्मुक्त हो जाएगी। इस प्रकार के कोड़ के संपूर्ण हीलियम थोड़े ही समय में कार्बन में परिवर्तित हो जाएंगे और तब पुनः संलयन अभिक्रिया पूर्णता रुक जाएगी। अब ज्यों ही तारे के भीतर उत्पन्न हो रही ऊर्जा बंद हो जाएगी तो तारे का कोण उसके अपने भार के कारण सिकुड़ने लगेगा, वह श्वेत बावन तारा बन जाएगा। श्वेत श्वेत बावन एक मृत तारा है क्योंकि यह संलयन की प्रक्रिया द्वारा कोई नवीन ऊर्जा नहीं उत्पन्न करता है। श्वेत बावन तारा जब अपनी संचित संपूर्ण ऊर्जा खो देता है तो वह चमकना बंद कर देता है। इसके बाद श्वेत बावन तारा कृष्ण कृष्ण वामन हो जाएगा और अंतरिक्ष में पदार्थ के सघन पिंड के रूप में विलीन हो जाएगा। श्वेत बावन तारे का घनत्व लगभग आप देखें कितना, दस हजार किलो किलोग्राम घन में होता है। ठीक है, एक धुंधले श्वेत बावन तारे सीरियस नामक चमकीले तारे के निकट देखा गया है। अधिनव तारे या न्यूट्रॉन तारे का निर्माण। यदि किसी तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से बहुत अधिक हो तो रक्त दानव प्रवस्था के क्रम में इसके हीलियम कोर के संकुचन से मुक्त नाभिकीय ऊर्जा बाहरी आवरण में तेज दमक के साथ विस्फोट उत्पन्न कर देती है। यह विस्फोट आकाश को कई दिनों तक प्रकाशित करता है। ऐसा विस्फोट तारा अधिनव तारा कहलाता है। सुपरनोवा विस्फोट के बाद भी इसके कोर का संकुचन होते रहता है, वह न्यूट्रॉन तारा कहलाता है।
न्यूट्रॉन तारा बनाता है। और हमारी मंदाकिनी ने दुग्ध मेखला में न्यूट्रॉन तारों की संख्या का अनुपात लगभग दस की पावर आठ लगाया गया और जिनमें से लगभग एक हज़ार से ऐसे तारों को देखा गया। न्यूट्रॉन तारे का घनत्व नाभिकीय घनत्व की कोटि का दस की पावर सत्रह किलो प्रति एम घन होता है। और न्यूट्रॉन तारों की द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान का लगभग दो गुना और त्रिज्या लगभग दस गुना दस किलोमीटर की होती है। यह अदीप्त होता है और सीधे तौर पर नहीं देखा जा सकता है। कृष्ण कृष्ण छिद्र न्यूट्रॉन तारे का भविष्य भी उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। अनुमान के अनुसार भारी न्यूट्रॉन तारों का संकोचन अनिश्चित काल तक हो सकता है और इसी क्रम में एम द्रव्यमान का एक न्यूट्रॉन तारा संकुचित होकर त्रिज्या आर बराबर टू जी एम प्रति सी स्क्वायर, जहां सी विकास की चाल और जी गुरुत्वाकर्षण नियतांक है, प्राप्त कर ले तब वह कृष्ण छिद्र बन जा, जाता है। सर्वप्रथम मिचेल ने छिद्र कृष्ण छिद्र के अस्तित्व की कल्पना की थी। कृष्ण छिद्र अपने पेस्ट से किसी चीज़ का यहाँ तक कि विका, विकास का भी पलायन नहीं होने देता है और यही कारण है कि कृष्ण छिद्रों में अत्यधिक आकर्षण बल होता है। कृष्ण छिद्रों में से प्रकाश भी पलायन नहीं कर सकता है, इसलिए कृष्ण छिद्र अदृश्य होते हैं और वे देखे नहीं जा सकते हैं। इसकी उपस्थिति को आकाश में उसके पड़ोसी पिंडों पर उसके गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के प्रभाव केवल द्वारा केवल महसूस किया जाता है। आप सोचिए कि अपने ऊपर से प्रकाश भी यहाँ से नहीं गुजर सकता है और आपने सुना होगा कि कभी यहाँ से अगर कोई चीज़ जाती है तो वो उसे अंदर ले लेगा। ठीक है, ये जो आपके वैज्ञानिक उपकरण होते हैं ना, इनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इनमें भी इन्हें भी आप लोगों को देखना चाहिए। जैसे एक आपका आक्यू आक्यूमुलेटर, इस उपकरण के द्वारा विद्युत ऊर्जा का संग्रह किया जाता है और इस विद्युत को आवश्यकता पड़ने पर काम में लिया जाता है। ठीक है, फिर आप लोगों ने एरोमीटर सुना होगा। इस उपकरण का प्रयोग वायु एवं गैस का भार तथा घनत्व ज्ञात करने में होता है। अल्टीमीटर, इसका उपयोग उड़ते हुए विमान की ऊंचाई नापने के लिए प्रयोग में लाते हैं। अमीटर, इसका प्रयोग विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है। और याद रखिए, इनसे पूछ लेगा आपसे कि विद्युत धारा को मापने के लिए किसका उपयोग करते हैं, अमीटर का। या आपसे पूछे कि अमीटर का उपयोग किस लिए होता है, तो ये भी आप लोग। अनीमोमीटर, यह उपकरण हवा की शक्ति और तथा गति को मापता है। ऑडियोमीटर, यह उपकरण ध्वनि की तीव्रता तीव्रता मापने का काम करता है। ऑडियोफोन, इसका उपयोग लोग सुनने के सहाय सुनने में सहायता के लिए कान में लगाने के लिए उपयोग करते हैं। आप देखें फिर बैलिस्टिक गैल गैल्वानोमीटर, इसका उपयोग लघु धारा माइक्रो एम्पियर को नापने में करते हैं। बैरोग्राफ, इसके द्वारा वायुमंडल के दाब में होने वाले परिवर्तन को मापा जाता है। बैरोमीटर, यह उपकरण वायु दाब मापने के काम आता है। बाइनोक्यूलर, यह उपकरण दूर की वस्तुएं देखने के काम में आता है। कैलिपर्स, इसके द्वारा बेलनाकार वस्तुओं के अंदर तथा बाहर के व्यास मापे जाते हैं और इससे वस्तु की मोटाई भी मापी जाती है। कैलोरोमीटर कैलोरीमीटर, यह उपकरण तांबे का बना होता है और ऊष्मा की मात्रा ज्ञात करने के काम में आता है।
कार्बो कार्बोबूटर, ये आप देखिए कि इसका उपयोग उपयोग इसका उपकरण का उपयोग अंतर्दहन पेट्रोल इंजन में होता है। इस यंत्र में से पेट्रोल तथा हवा का मिश्रण बनाया जाता है। कार्डियोग्राम, इसके द्वारा हृदय गति की जांच की जाती है और इसको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम भी कहते हैं। ठीक है, फिर आप देखें कि आपके पास क्रोनोमीटर, इसका उप, इस उपकरण का उपयोग जलयानों पर जलयानों पर एक तरह से लगा होता है और इससे सही समय का पता लगता है। सेने सेनेमाटोग्राफोग्राफ सेनेमाटोग्राफ, इसमें आप देखेंगे इस उपकरण को छोटी छोटी फिल्मों को बड़ा करके पर्दे पर लगाकर क्रम में प्रक्षेपण के लिए प्रयोग किया जाता है। कंपास बॉक्स, इस उपकरण के द्वारा किसी स्थान पर उत्तर दक्षिण दिशा का ज्ञान होता है। कंप्यूटर, यह एक प्रकार की गणितीय यांत्रिक व्यवस्था है। इसका उपयोग गणितीय समस्याओं एवं गणनाओं को हल करने में होता है। चलिए आप लोगों से एक क्वेश्चन है मेरी तरफ से, कंप्यूटर को हिंदी में क्या क्या कहते हैं? कई बार इस पर बात किए हुए हैं। साइक्लोट्रॉन, ये आप देखिए कि इस उपकरण की सहायता से आवेशित कणों जैसे नाभिकीय नाभिक कण, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन आदि को त्वरित त्वरित किया जाता है। फिर आप देखेंगे डेंसिटी, क्या आपका है डेंसिटी मीटर, इस उपकरण का प्रयोग आप देखें तो घनत्व ज्ञात करने में किया जाता है। किसमें? घनत्व ज्ञात में। फिर आपका क्या है डेक्टा, आपका है डेक्टाफोन, डिक्टाफोन, इसका उपयोग अपनी बात तथा आदेश दूर दूसरे व्यक्ति को सुनाने के लिए रिकॉर्ड किया जाता है। यह या ऑफिस में प्रयोग किए जाते हैं। नमन मापी, यह उपकरण किसी स्थान पर नमन कोण मापने के लिए उपयोग होता है। डायनामोमीटर, यह इस यंत्र का प्रयोग कर प्रयोग इंजन द्वारा उत्पन्न की गई शक्ति को मापने में होता है। एपिडास्कोप, इसका उपयोग प्रयोग चित्रों को पर्दे पर प्रक्षेपण के लिए किया जाता है। फैदोमीटर, यह संयंत्र समुद्र की गहराई नापने के काम आता है। गैल्वेनोमीटर, इस यंत्र का उपयोग छोटे विद्युत परिपथों में विश्वत विश्व विद्युत धारा की दिशा और मात्रा ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है। Geiger Muller counter, Geiger Muller counter, इस उपकरण की सहायता से रेडियो एक्टिव स्रोत के विकिरण की गणना की जाती है। ग्रेविमीटर, इस यंत्र द्वारा पानी की सतह पर तेल की उपस्थिति ज्ञात होती है। गायरोस्कोप, इस यंत्र को यंत्र से घूमती हुई वस्तुओं की गति ज्ञात करते हैं। हाइड्रोमीटर, इस उपकरण के द्वारा द्रवों का अपेक्षित घनत्व ज्ञात करते हैं। हाइड्रोफोन, यह पानी के अंदर ध्वनि तरंगों की गणना करने में काम आने वाला उपकरण है। हाइग्रोमीटर, इसकी सहायता से वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता नापी जाती है। स्कूप गेज, इसका प्रयोग बारीक तारों के व्यास नापने के काम आता है। फिर आप देखिए किलोस्कोप, किलोस्कोप टेलीविजन द्वारा प्राप्त चित्रों को इस उपकरण के ऊपर के ऊपर देखा जाता है।
कैलिडोस्कोप, इसके द्वारा रेखा गणितीय आकृति भिन्न भिन्न प्रकार की देती है, दिखाई देती है। लाइटिंग कंडक्टर, यह उपकरण ऊंची इमारतों के ऊपर उनके ऊंचे भाग पर लगा दिया जाता है, जिससे बिजली का कोई प्रभाव नहीं पड़ता और इमारतें सुरक्षित रहती हैं। आप लोग सुनते भी तय रहते होंगे कि इस मल-, इस बिल्डिंग पर या मल्टी पर आप देखिए साइटिंग लाइटिंग कंडक्टर लगा हुआ है। मेगाफोन वह उपकरण जिसके द्वारा ध्वनि को दूर स्थान पर ले जाया जाता है। मैनोमीटर गैस का दाब ज्ञात करने में इसकी मदद ली जाती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि आपके सामने है क्या, माइक्रोमीटर। यह एक प्रकार का पैमाना है जिसकी सहायता से मिलीमीटर के हजारवें भाग को ज्ञात कर सकते हैं। माइक्रोस्कोप यह छोटी वस्तुओं को आवर्धित करके बड़ा कर देता है और अतः जिन वस्तुओं को हम लोग आंखों से नहीं देखा जा सकता है उन्हें इस उपकरण से देखते हैं। माइक्रोटोम किसी वस्तु को बहुत छोटे टुकड़ों में काटने में काम आता है जिसका जिनका की सूक्ष्म अध्ययन करना होता है। ऑडोमीटर पहिए वाली गाड़ी द्वारा चली हुई दूरी नापने के लिए ऑडोमीटर का उपयोग करते हैं। ऑसिलोग्राफ विद्युत विद्युतीय तथा तांत्रिक यांत्रिक यांत्रिक कंपनों को ग्राफ पर चित्रित करने वाला उपकरण है। पेरिस्कोप पेरिस्कोप पनडुब्बियों में उपयोग होने वाला ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से पानी में डूबे हुए को पानी के ऊपर का दृश्य दिखाई पड़ सकता है। फिर आप देखेंगे पोटेंशियोमीटर या विद्युत वाहक वाहक बलों की तुलना तुलना करने में लघु प्रतिरोधों के मापन में तथा वोल्टमीटर व आमीटर के कैलिब्रेशन में काम कर आता है। फिर आप देखेंगे पायरोमीटर दूर स्थित वस्तुओं के ताप को ज्ञात करने हेतु इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। फोनोग्राफ ध्वनि लेखन के काम आने वाला वाले उपकरण को फोनोग्राफ कहते हैं। फोटोमीटर यह दो स्रोतों की प्रदीपन तीव्रता की तुलना करने में काम आता है। फोटो टेलीग्राफ यह फोटोग्राफ एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने वाला उपकरण होता है। साइटोट्रॉन यह कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने के काम आने वाला उपकरण है। रडार यह अंतरिक्ष यंत्र अंतरिक्ष में आने जाने वाले वायुयानों के संसूचन और उनकी स्थिति ज्ञात करने के काम आता है। और रेन गेज यह वर्षा नापने के काम में आने वाला उपकरण है। रेडियोमीटर इस यंत्र का उपयोग विकिरण की माप करने के लिए किया जाता है। रेडियो टेलीस्कोप यह एक ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से दूर स्थान की घटनाओं को बेतार प्रणाली से दूसरे स्थान पर देखा जा सकता है। फिर आप देखेंगे रे रिफ्रैक्टोमीटर यह पारदर्शक माध्यमों का अपवर्तनांक ज्ञात करने वाला उपकरण होता है। सिस्मोग्राफ यह भूकंप का पता लगाने वाला उपकरण है। सेफ्टी लैंप यह विकास के लिए खानों में उपयोग होने वाला उपकरण है। इसकी सहायता से खानों में होने वाले विस्फोट को बचाया जा सकता है। सेक्सटेंट यह किसी ऊंचाई मीनार आदि को मापने में काम आने वाला उपकरण है। स्टो स्ट्रो स्ट्रोबोस्कोप आवर्तित आवर्तित गति से घूमने वाली वस्तुओं की चाल को इस उपकरण की सहायता से ज्ञात करते हैं। स्पीडोमीटर, यह गति को प्रदर्शन करने वाला उपकरण है और जो कि कार, ट्रक आदि वाहनों में लगा होता है। सबमरीन, यह पानी के अंदर चलने वाला छोटा जलयान है जिसकी सहायता से समुद्र की सतह पर होने वाली हलचल का भी ज्ञान ज्ञान होता रहता है। स्फेरोमीटर, यह गोलीय तल की वक्रता की त्रिज्या ज्ञात करने के काम आता है, तो इसे भी याद रखिएगा। फिर आप लोगों ने सुना होगा विस्कोमीटर, यह द्रवों की श्यानता ज्ञात करने के काम आने वाला उपकरण है। टेलीफोटोग्राफी, इस उपकरण की सहायता से गतिशील वस्तु का चित्र दूसरे स्थान पर प्रदर्शित किया जा सकता है। टेलीफेंटर, यह समाचार प्राप्त करने का उपकरण है, इसकी सहायता से स्वतः ही समाचार टाइप होते रहते हैं। टेलेक्स, इसके अंतर्गत दो स्थानों के मध्य समाचारों का सीधा आदान प्रदान होता है। टेलीस्कोप, इस उपकरण की सहायता से दूर दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देखा जा सकता है। टेलस्टार, यह अंतरिक्ष में स्थित ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से महाद्वीपों के आर पार टेलीविजन तथा बेतार प्रसारण भेजे जाते हैं और इस उपकरण को अमेरिका में ने अंतरिक्ष में स्थापित किया हुआ है। थर्मोस्टेट, इसके प्रयोग से किसी वस्तु का ताप एक निश्चित बिंदु तक बनाए रखने रखा जाता है। थियो थियोडोलाइट, यह अनुप्रस्थ तथा लंबवत कोणों की माप ज्ञात करने के काम आता है। और याद रखिए, फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप लोगों को देखना है कि इनसे क्वेश्चंस हकीकत में पूछे जाते हैं तो एक बार आप लोग अपने पुराने क्वेश्चंस पेपर जिस भी परीक्षा की तैयारी करें उसके जरूर देखिएगा, ठीक है। और फिर एक्टो एक्टोमीटर सूर्य किरणों की तीव्रता का निर्धारण करने वाला उपकरण है। होवरक्राफ्ट, एक वाहन एक वाहन जो वायु की मोटी गद्दी पर चलता है, यह साधारण भूमि, दलदली, बर्फीले मैदान, रेगिस्तानी पर तीव्र की गति से भाग सकता है। इस वाहन का भूमि से संपर्क नहीं रहता है। टैकोमीटर, यह वायुयानों तथा मोटर नाव की गति को मापने वाला यंत्र है। टेलीस्कोप, इस उपकरण की सहायता से दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देखा जा सकता है। इन सबको याद रखना चाहिए। टेलीस्टार, यह अंतरिक्ष में स्थित ऐसा उपकरण है जिसकी सहायता से महाद्वीपों के आर पार टेलीविजन तथा बेतार प्रसारण भेजे जाते हैं और इस उपकरण को अमेरिका ने अंतरिक्ष में स्थापित किया हुआ है। इन सभी से आप लोगों को मुझे लगता है कि एक दो बार पढ़ लीजिएगा, आराम से हो जाएंगे। ये आपके भौतिक संबंधी महत्वपूर्ण खोजें हो गई, एक खोज हो गई, एक वैज्ञानिक का नाम हो गया, जिस सन में खोज की गई थी वो हो गया। परमाणु, जॉन डाल्टन ने इसकी खोज की थी 1808 में। परमाणु संरचना नील बोर व रदरफोर्ड ने इसकी खोज की थी 1913 में। गति विषयक नियम न्यूटन ने खोजे थे सोलह सौ सतासी में। रेडियो एक्टिविटा हेनरी बेकरल ने खोज की थी इसकी अठारह सौ छियानवे में। रेडियम मैडम क्यूरी ने अठारह सौ अंठानवे में। सापेक्षता का सिद्धांत अल्बर्ट आइंस्टीन ने 1905 में। विद्युत चुंबकीय प्रेरण माइकल फैराडे ने अठारह सौ इक्कीस में। रमन प्रभाव सीवी रमन ने 1928 में। एक्स किरणें वेलहम रॉन्टन ने अठारह सौ पंचानवे में, क्वांटम सिद्धांत मैक्स प्लांक ने 1900 में, प्रकाश विद्युत प्रभाव अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1905 में, विद्युत आकर्षण के नियम कूलम्ब ने सत्रह सौ उन्यासी में, फोटोग्राफी धातु में जे नीपसे 1826 में, फोटोग्राफी कागज में डब्ल्यू फॉक्स टालबोट ने 1835 में, फोटोग्राफी फिल्म में जॉन कार्वर्ट ये 1888 में, आवर्त सारणी मेंडलीफ ने ये आप देखेंगे अठारह सौ उनहत्तर में। फिर आप देखेंगे विद्युत विद्युत प्रतिरोध के नियम जे एस ओम ने जी एस ओम ने 1827 में, तैरने के नियम आर्किमिडीज ने, तपायनिक उत्सर्जन एडिसन ने, diode bulb sir J S Fleming ने 1904 में, ट्रायोड बल्ब ये आप देखिए डॉक्टर ली डी फॉरेस्ट ने 1907 में, नाभिकीय रिएक्टर एनरिको रिको फर्मी ने 1942 में, विद्युत अपघटन के नियम फेराडे ने, बेतार तार मार्कोनी ने 1901 में, किस कब? 1901 में। तो इन्हें भी याद रखिएगा। मात्रकों का एक पद्धति से दूसरी पद्धति में परिवर्तन है। इंच, एक इंच आप देखेंगे 2.54 यानी कि दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर, एक फुट जीरो दशमलव तीन मीटर, एक गज जीरो दशमलव इक्यानवे मीटर, एक मील एक दशमलव साठ किलोमीटर, एक फैदम एक दशमलव आठ मीटर, एक चैन बीस दशमलव ग्यारह मीटर, एक नॉटिकल समुद्री मील एक दशमलव आठ दो चार किलोमीटर, एक भौमिक मानक मील एक दशमलव पाँच आठ चार किलोमीटर, एक एंगस्ट्रॉम दस की पावर माइनस दस मीटर, वर्ग इंच छः दशमलव छः दशमलव पैंतालीस वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग फुट जीरो दशमलव जीरो नौ वर्ग मीटर। इन्हें आप लोगों को मालूम होना चाहिए एक सामान्य जानकारी के लिए भी। कई बार पूछ लेता है कि एक इंच में कितने सेंटीमीटर होता है, तो ये सभी आप लोग याद रखें। वर्ग गज जीरो दशमलव तिरासी वर्ग मीटर, एक एकड़ दस की पावर दो वर्ग मीटर, एक हेक्टोमीटर दस की पावर चार वर्ग मीटर, वर्ग मील दो दशमलव अंठावन वर्ग किलोमीटर, घन इंच सोलह दशमलव अड़तीस घन सेंटीमीटर, घन फुट जीरो दशमलव जीरो दो आठ घन मीटर, घन यार्ड जीरो दशमलव छिहत्तर घन मीटर, एक लीटर सौ घन सेंटीमीटर, माफ करिए एक हज़ार घन सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये भी आप लोग, एक पेंट जीरो दशमलव छप्पन लीटर, एक ग्रेन चौंसठ दशमलव आठ मिलीग्राम, एक ड्रम एक दशमलव सतहत्तर ग्राम, एक औंस अट्ठाईस दशमलव पैंतीस ग्राम, एक पाउंड चार सौ तिरपन ग्राम, एक डाइन दस की पावर माइनस पाँच न्यूटन, फाउंडल जीरो दशमलव तेरह सता तेरह तिरासी न्यूटन, अर्ग बराबर दस की पावर माइनस सात जूल, अश्व शक्ति सात सौ छियालीस वाट, एक नॉटिकल मील छः हज़ार अस्सी फीट, एक फैदल फैदम छः फीट, एक मील आठ फलांग, एक मील पाँच हज़ार दो सौ अस्सी फीट, एक फुट बारह इंच, एक गज तीन फीट, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड अंठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट, पचास डिग्री सेंटीग्रेड एक सौ बाईस डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है, चालीस फ़ारेनहाइट ए माइनस चालीस तो माइनस चालीस सेंटीग्रेड, बत्तीस फ़ारेनहाइट जीरो आप देखेंगे सेंटीग्रेड, ठीक है। एक भौमिक मील की दूरी एक समुद्र मील से कम होती है, ये भी याद रखिएगा। या माप तौल के विभिन्न मात्रक हो गए, जैसे राशि हो गई, मात्रक हो गए प्रतीक, लंबाई का मीटर आप सभी जानते हैं एम ए से प्रतीक है, द्रव्यमान का किलोग्राम के जी इसका प्रतीक है, समय का सेकंड एस इसका प्रतीक है, कार्य तथा ऊर्जा का जूल जे इसका प्रतीक है, विद्युत धारा के एम्पियर ए इसका प्रतीक चिन्ह है, ऊष्मागतिकी ताप केल्विन इसका मात्रक है के, ज्योति तीव्रता कैंडेला सी डी इसका मात का है प्रतीक है, कोण रेडियम आर ए डी इसका मात एक तरह से प्रतीक है, ठोस खो ठोस कोण स्टेरेडियम एस आर, बल न्यूटन एन, क्षेत्रफल वर्ग किलो वर्ग मीटर एम स्क्वायर, आयतन घन मीटर एम क्यूब, बल ये आप देखेंगे क्या है चाल। एक बार आप लोग क्लियर करवा दें और आप लोगों को परेशानी नहीं होनी चाहिए, समझ रहे हो। फिर आप कहे कि गलत बताया गया, क्या बताया गया, गलत बताया गया, गलत ना बताऊं मेरी तो चाल, ठीक है। इसका मीटर प्रति सेकंड है, कौन मीटर प्रति सेकंड, और इसका प्रतीक एम एस की पावर माइनस वन, ठीक है। कोणीय वेग रेडियम प्रति सेकंड, इसका एसआई मात्रक हो गया रेड एस की पावर माइनस वन, ठीक है। आवृत्ति हर्ट्ज में इसका मात्रक है एच जेड, इसका प्रतीक चिन्ह है। जड़त्व आघूर्ण किलोग्राम वर्ग मीटर के जी एम स्क्वायर। फिर संवेग हो गया आपका किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड एक के जी एम एस आप देखें माइनस वन। आवेश न्यूटन सेकंड और एन एस इसका प्रतीक। कोणीय संवेग किलोग्राम पर मीटर प्रति सेकंड के G M square S minus one power. दाब पास्कल पी ए, शक्ति वाट डब्ल्यू, पृष्ठ तनाव न्यूटन प्रति मीटर एन एम आपका माइनस वन। श्यानता न्यूटन न्यूटन सेकंड प्रति वर्ग मीटर, ए अब एन एस एम की पावर माइनस टू। ऊष्मा चालकता वाट प्रति मीटर प्रति डिग्री सेंटीग्रेड, तो डब्ल्यू एम माइनस वन और सी माइनस वन ऊपर। विशिष्ट ऊष्मा जूल प्रति किलोग्राम प्रति केल्विन, जे के जी की पावर माइनस वन, के की पावर माइनस वन। विद्युत आवेश कूलाम, सी इसका प्रतीक चिन्ह। विभवांतर वोल्ट इसका एसआई मात्रक हो गया और भी इसका प्रतीक चिन्ह। विद्युत प्रतिरोध ओम और ओम इसका क्या हो गया प्रतीक चिन्ह। विद्युत धारिता फैराडे, फैराड इसका एसआई मात्रक एफ। प्रेरक हेनरी एच। चुंबकीय फ्लक्स वेबर डब्ल्यू बी। ज्योति फ्लक्स ल्यूमेन I am. प्रदीप्त घनत्व लक्स एल एक्स। और फिर आप देखेंगे ए एल था, ठीक है। तरंगदैर्ध्य एंगस्ट्रॉम ए इस तरह का प्रतीक है इसका। विभिन्न यंत्रों और उनके उपकरणों के आविष्कारक, देखिए आपके बैरोमीटर, इसकी खोज हुई, ये अवतरण हो गया, आविष्कारक हो गया, देश जिस देश में हुई थी वो किस सन में हुई थी। बैरोमीटर ई टोरसेली और इटली में अठारह सौ चौंसठ चवालीस में। विद्युत बैटरी अलेसांड्रो वोल्टरा और आप देखें इटली में अठारह सौ में। बाईसाइकिल के मैकमिलन स्कॉटलैंड अठारह सौ उनतालीस में। बाईसाइकिल टायर जॉन डनलप ब्रिटेन में अठारह सौ अठासी में। Bifocal lens Benjamin Franklin USA में सत्रह सौ अस्सी में। Bunsen burner Robert Bunsen Germany में अठारह सौ पचपन में। कंप्यूटर चार्ल्स बेबेज ब्रिटेन में अठारह सौ चौंतीस में। कैस्कोग्राफ जीबी जीसी बॉस भारत में ये उन्नीस सौ अट्ठाईस में। कॉस्मिक किरणें वेक्टर हैस ऑस्ट्रिया में उन्नीस सौ बारह में। Carbon paper Ralph Wedgwood England में अठारह सौ छह में। कार वाष्प निकोलस कुगनाट फ्रांस में सत्रह सौ उन्यासी उनहत्तर में। कार आंतरिक दहन सैमुअल ब्राउन ब्रिटेन में अठारह सौ छब्बीस में। कार पेट्रोल कार्ल बेंज ने जर्मनी में अठारह सौ पचपन में। मकरी पचासी में अठारह सौ पचासी। कार कार्बोरेटर जे डेमलर जर्मनी में अठारह सौ छिहत्तर में। क्या हुआ? अठारह सौ छिहत्तर में। कताई मशीन सैमुअल कॉम्पटन ब्रिटेन में सत्रह सौ उन्यासी में। कारपेट स्वीपर मेलविल वेसेल ने ये यूएसए में अठारह सौ छिहत्तर में। कोनोमीटर क्या है?
ये है आपका क्या क्रोनोमीटर और जॉन हैरिसन जर्मनी में 1735 में। फिर आप देखेंगे घड़ी यांत्रिक आइसिंग व लियांग सेन ने चीन में 1725 में। घड़ी पेंडुलम क्रिश्चियन हाइगेंस नीदरलैंड में इन्होंने 1656 में। फिर आप देखेंगे डीजल इंजन रोडोल्फ डीजल और जर्मनी में अठारह सौ पंचानवे। डायनेमो ये आप देखेंगे माइकल फेराडे इंग्लैंड में 1831 में। फिर आप देखेंगे डेंटल प्लेट एंथोनी प्लेटसन ने यूएसए में 1817 में। फिर आप देखेंगे डिस्क ब्रेक एल एफ ले लिचेस्टर ब्रिटेन में 1902 में इसकी खोज हुई थी। डीसी डीसी मोटर जिनोवे ग्रामी ने बेल्जियम में 1873 में। AC motor Nikola Tesla USA में 1888 में। इलेक्ट्रोमैग्नेट विलियम स्टार्जन ब्रिटेन में 1824 में। फिल्म मूक चलचित्र लुई ली फ्रेंस ने यूएसए में 1855 में। कब? 1855 में। ये भी याद रखिएगा। यहाँ भी है कुछ फिल्म वाक चलचित्र, फिल्म वाक चलचित्र ये आप देखेंगे जे मोसोली व हैंस वागट जर्मनी में 1922 में। फिल्म संगीत युक्त ली डी फॉरेस्ट फॉरेस्ट्रे यूएसए में 1923 की बात है। Fountain fountain pen Lewis Waterson Waterman USA में अठारह सौ चौरासी में। Galvanometer Andre Marie Ampere France में ये 1834 में। Gas lighting William Murdoch Britain में और सत्रह सौ बानवे में। एक ग्लाइडर इसकी खोज जॉर्ज केली ने ब्रिटेन में और अठारह सौ तिरपन में। ग्रामोफोन थॉमस अल्वा एडिसन ने यूएसए में 1878 में। Gyro compass sir Alfred Alfred Sperry USA में 1911 में। गीगर काउंटर हैंस गीगर ने जर्मनी में 1913 में। गैस फायर फिलिप लेवन ने फ्रांस में 1799। लाउड स्पीकर हैरिस साल्ट ब्रिटेन में 1900 में। लॉगरिथम जॉन नेपियर स्कॉटलैंड में और 1614 में। लियो लैंप जॉर्ज क्लार्ड ने फ्रांस में 1910 में। लाइनॉन लाइलॉन डॉक्टर वालिस कैरायर्स अमेरिका में 1937 में। सेफ्टी पिन वाल्टर हंट ने यूएसए में अठारह सौ उनचास में। स्कॉच टेप रिचर्ड यूएसए में 1930 में। सुता चालक चार्ल्स कैटरिंग यूएसए में 1911 की बात है। कब की बात है? 1911 की। फिर आप देखेंगे स्लाइड परमाना विलियम ऑफ ट्रेड ट्रेड ने ब्रिटेन में सोलह सौ इक्कीस की बात है। Sky sky scraper William Jenney USA में अठारह सौ बयासी में। स्टील हेनरी वेसेमर ने ब्रिटेन में अठारह सौ पचपन में। सुपर कंडक्टिविटी एच के ओनेस लिंद ने नीदरलैंड में उन्नीस सौ ग्यारह में। Steam engine condensation James Watt ने स्कॉटलैंड में सत्रह सौ उन्यासी उन्यासी में, उनहत्तर में, सत्रह सौ उनहत्तर में। स्टीम इंजन पिस्टन ये धाम न्यूकोमेन ब्रिटेन में सत्रह सौ बारह में। Celluloid light a Alexander Park Britain में अठारह सौ इकसठ में। सेफ्टी मैच जॉन वाकर ए ब्रिटेन में और अठारह सौ छब्बीस की बात है। Safety lamp Humphry Davy Britain में अठारह सौ सोलह की बात है। Cement Portland Joseph Joseph Argandin Britain में अठारह सौ चौबीस में। सिनेमा लाउस निकोलस व लाउस लुमियारी फ्रांस में अठारह सौ पंचानवे में। ट्रैक्टर रॉबर्ट फॉर्मिच यूएसए में अठारह सौ बानवे की बात है। हॉर्पिडो रॉबर्ट हेलर हेल हेल ईट हेट ये ब्रिटेन में अठारह सौ छियासठ अड़सठ में। टैंक आप देखेंगे टैंक की बात करें तो सर अर्नेस्ट सुई स्वीटन ने ब्रिटेन में उन्नीस सौ चौदह की बात है। टेलीग्राफ यांत्रिक एम लेमांड ये फ्रांस में सत्रह सौ सतासी की बात है। Telegraph code Samuel Morse USA अठारह सौ सैंतीस में। टेलीफोन ग्राहम बेल यूएसए में अठारह सौ छिहत्तर में। टेलीविजन यांत्रिक जे एल वेयर्ड ने ब्रिटेन और उन्नीस सौ छब्बीस में। Television electronic Taylor Farnsworth USA में उन्नीस सौ सत्ताईस में। टेरीलीन विनफील्ड व डिक्सन ब्रिटेन में उन्नीस सौ इकतालीस में। Transistor John Bardeen Walter Brattain व विलियम शाकले यूएसए में उन्नीस सौ अड़तालीस में। टाइपराइटर पेली पेलीग्रीन टेरी इटली और अठारह सौ आठ में। थर्मोस्कोप गैलीलियो गैलीली इटली पंद्रह सौ तिरानवे में। Thermometer Daniel Gabriel Fahrenheit Germany में सत्रह सौ चौदह की बात है। ट्रांसफार्मर ए माइकल फराडे ब्रिटेन में अठारह सौ इकतीस की बात है। Washing machine Harley Mason company USA में उन्नीस सौ सात में। वेल्डिंग मशीन विद्युत एलिसा थॉम्सन यूएसए में अठारह सौ सतहत्तर। पनडुब्बी डेविड बुशनेल यूएसए में अठारह सत्रह सौ छिहत्तर में। विद्युत पंखा हीलर यूएसए में सत्रह सौ छिहत्तर में। Hovercraft sir Christopher Cockerell Britain में उन्नीस सौ पचपन में। Machine gun sir James Puckle Britain में सत्रह सौ अठारह में। मानचित्र सुमेरियनों द्वारा आप देखेंगे ये बाईस सौ पचास ईसा पूर्व की बात है, ठीक है, ईसा के जन्म के पहले की।
फिर आप देखेंगे माइक्रो ये उपकरण हो गए, इनके आविष्कारक हो गए, जो आविष्कार जिसने किया था देश हो गए वर्ष। Micro processor M E Hopf USA में हुआ था, उन्नीस सौ इकहत्तर की बात है। माइक्रोस्कोप जेड जॉनसन नीदरलैंड में पंद्रह सौ नब्बे में। मोटरसाइकिल जी डेमलर जर्मनी में अठारह सौ पचासी में। माइक्रोफोन ग्राहम बेल यूएसए में अठारह सौ छिहत्तर में। पेनिसिलिन अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इंग्लैंड में उन्नीस सौ अट्ठाईस में। विकास का वेग रोमर डेनमार्क में सोलह सौ छिहत्तर में। प्रेशर कुकर डेनिस पेपिन इंग्लैंड में और सोलह सौ उन्यासी में। पेपर मूल मुलबेरी फाइबर इस चीन में और एक सौ पाँच, ठीक है। पैरासूट जीन ये पेरे क्लाइचार्ड फ्रांस में सत्रह सौ पंचानवे में। प्लास्टिक अलेक्जेंडर पार्कस ब्रिटेन में अठारह सौ बासठ में। प्रोपेलर जलयान फ्रांसिस स्मिथ ने ब्रिटेन में अठारह सौ सैंतीस में। Painting paste John Gutenberg Germany में अठारह सौ चौदह सौ पचपन में। पाकिक मीटर कार्लटन मैगी यूएसए में उन्नीस सौ पैंतीस में। पाश्चुरीकरण लुई पाश्चर ने फ्रांस में अठारह सौ सड़सठ में। Radar Robert Watson Watt Scotland उन्नीस सौ सैंतीस में। Painting painting telegraph David Edward Hughes Britain में अठारह सौ पचपन की बात है, क्योंकि अठारह सौ पचपन की बात है। फिर आप देखेंगे रेडियो टेलीग्राफ जी मार्कोनी इटली में उन्नीस सौ एक की बात है। रेजर विद्युत जेकेब सिक यूएसए की उन्नीस सौ इकतीस में। Razor safety King Gillette USA में उन्नीस सौ एक में। रेफ्रिजरेटर हैरिसन बट्टेनिंग ने यूएसए में अठारह सौ पचास। फिर आप देखेंगे कुछ यहाँ भी रबर पौधों का दूध फॉर्म डनलप रबर कंपनी ने ब्रिटेन में उन्नीस सौ अट्ठाईस में। रबर टायर थॉमस हॉनकॉक ने ब्रिटेन में अठारह सौ छियालीस में। रबर जलरोधी चार्ल्स मैकिंटोश ब्रिटेन में अठारह सौ तेईस में। रबर वल वल वल्कनीकृत चार्ल्स गुडईयर ने यूएसए में अठारह सौ इकतालीस में। रिवॉल्वर सैमुअल कोल्ट ने यूएसए में उन्नीस सौ पैंतीस में। Record long flying doctor Peter Goldmark USA में उन्नीस सौ अड़तालीस में। लेजर थियोडर मेमोयन यूएसए में उन्नीस सौ साठ में। लिफ्ट यांत्रिक एलिसा ओटिस यूएसए में अठारह सौ बावन में। Lighting conductor Benjamin Franklin USA में सत्रह सौ सैंतीस में। लियो लिनोलियम ए फेडरिक वाल्टन ने ब्रिटेन में अठारह सौ साठ में। लोकोमोटिव रेल रिचर्ड ट्रेविथिक ए आप देखें ब्रिटेन में अठारह सौ चार की बात है। थर्मस फ्लास्क डेवार ये यूएसए में सत्रह सौ चौदह में। माइक्रोमीटर विलियम कोजिन ने ब्रिटेन में सोलह सौ छत्तीस में। साइक्लोट्रॉन लॉरेंस यूएसए में उन्नीस सौ इकतीस में। Jet engine Frank Heatley Britain में उन्नीस सौ सैंतीस।
सौरमंडल कॉपरनिकस पोलैंड में 1540 में, 1540 में। और ग्रहों की खोज केपलर ने जर्मनी में 1601 में। स्कूटर जी ब्राडसा ब्रिटेन में 1919 में। हेलीकॉप्टर पॉल कोर्नो ए फ्रांस में 1907 में। इंसाइक्लोपीडिया वेटिका के अनुसार ये आप लोगों ने देखा, ब्रिटेनिका के अनुसार देखा हुआ है सभी, ठीक है। चलिए खैर आपकी physics भी खत्म हो जाती है, ये आपकी मुझे लगता है इतना पढ़ लीजिए काफ़ी है आप लोगों के लिए, और physics के ज्ञाता के लिए तो कम रहेगा, वो विस्तार से पढ़ता है। चलिए आप लोग एंजॉय करते रहिए, हम लोग अगली क्लास में रसायन विज्ञान देखेंगे, ठीक है, उससे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं तो उसी पर हम लोग बात करेंगे।